ओम श्री पर्मात्मने नमा महर्शि पतंजली कृत योगदर्शन प्रत्यक्षान उभूत व्याख्या महर्शि पतंजली कृत योगदर्शन के चार पाद अर्थाद चार अध्याए हैं समाधिपाद, साधन पाद, विभूतिपाद और कईवल्यपाद समाधिपाद का पहले वरणन कर उन्होंने योग की विशेश्टाओं पर प्रकाश डाला जिससे रुचि जाग्रित हो, वहां तक पहुँचने की साधना बता दे साधना से इश्वरिय विभूतियों का प्राकट्य होगा और अंत में अविनाशी परंपद कैवल्यपद की प्राप्ति का विधान प्रस्तुत किया गया है प्रथम अध्याय समाधिपाद शास्त्र के आरंभ में ही प्रश्ण स्वाभाविक है कि योग मुलता है क्या अथ्योगा अनुसाशनम अब आरंभ करते हैं योग शास्त्र योग है क्या योग एक अनुशासन है अनुशासित किसे करें पासपडोस को एक दूसरे को एक देश दूसरे देश को एक आंत में चिंतन करने वाला किसे अनुशासित करें नियंत्रित किसे करना है इस पर कहते हैं योग श्चित्त वृत्ति निरोधा हां चित्त की वृत्तियों का निरोध अर्थात सर्वता रुक जाना योग है वृत्ति तो एक दरंग है मन में उठने वाली संकल्पों की लहर उसका सर्वता रुक जाना अचल स्थिर ठैर जाना योग है मान ले अथक परिश्रम कर किसी ने चित्त वृत्तियों का निरोध कर ही लिया तो उससे लाब उस समय द्रष्टा की अपने रूप में स्थित्पी हो जाती है द्रष्टा आत्मा जो चैतन्य है सर्वता निर्मल है अपने ही परमात्म स्वरूप में स्थित्प हो जाता है वृत्तियों के निरोध से यही लाब है यही प्राप्ति है नैश्ठिकीम सिद्धी या परमतत्व का विधित्थ होना प्रश्ण उठता है चित्त वृत्तियों का निरोध होने से पहले क्या द्रष्टा अपने स्वरूप में स्थित्प नहीं रहता उस समय द्रष्टा का क्या स्वरूप रहता है इस पर कहते हैं दूसरे समय में द्रष्टा का वृत्ति के सद्रिश स्वरूप होता है जैसी वृत्ति वैसा पुरुष वही है आप लोग कहते हैं मैं तो शुद्ध हूँ आत्मा हूँ किंतु ये महा पुरुष कहते हैं कि जैसा वृत्ति का प्रवा है वैसा ही पुरुष का स्वरूप है अर्जुन के प्रश्ण करने पर कि भगवन इस शास्त्र विधी को त्याग कर किंतु पूर्ण श्रद्धा से युक्त होकर जो भजते हैं उनकी क्या गती होती है भगवान ने कहा अर्जुन पूरुष श्रद्धा मय है एक भी पूरुष स्रिष्टि में ऐसा नहीं है जिसमें श्रद्धा न हो जो जैसी श्रद्धा वाला है स्वयम भी वही है यही महर्ष्टि पतंजली भी कहते हैं कि जैसी वृत्ति वैसा पुरुष, चित्वृत्ति निरोध और स्वरूप में स्थिति से पूर्व वृत्ति का जैसा प्रवा है, वैसा ही आपके लिए द्रश्टा है, वृत्ति से होकर परमात्मा का उतना ही प्रतिविंब होगा, प्रश्ण उठता है यह वृत्ति क्या है, वृत्तियों का स्वरूप क्या है, वृत्तियाह पंचतययाह क्लिष्ठा, क्लिष्ठा, पांच तरह से विभक्त ये वृत्तियां दो प्रकार की होती है, क्लिष्ठ और अक्लिष्ठ, एक क्लेशों को धारन करने वाली, दूसरी क्लेशों से मुझ के दिलाने वाली, पांच प्रकार की वृत्तियों के नाम इस प्रकार है, प्रमाण विपर्यय विकल्प निद्रा और स्मृति इनने से प्रमाण वृति को संचालित करता है स्मृति संसकारों को धारण करती है मूलता वृतियां दो है विपर्यय और विकल्प विपर्यय वृति मिथ्या ग्यान की संवाहिका है तो विकल्प वृति अपऊर शेय शब्द द्रश्टा द्रश्ट के सैयोग से मिलने वाले शब्द को समझ कर चलती है एक वृति निद्रा है यह संपूर्ण वृतियों की सुपतावस्था है इसमें न तो अज्ञान की जड़ता या व्यर्थ ग्यान की जक्रन है और न शब्द ग्यान से उत्पन वस्तू अर्था द्रश्टा का विकल्प ही है यह जड़ शरीर तक ही सीमित है जो है ही नहीं भूतादिकों के शरीर जिनका अस्तित्व नहीं है अभाव है वहीं तक सीमित है यह वृति की निद्रा अवस्ता है भगवान शरी कृष्ण गीता में कहते हैं कर्म में प्रवृत्व होना और अकर्तव्यकार्य से निवृत्व होना नहीं जानते हैं अर्थात कर्ने योग्य क्या है उसे न जानते हैं न प्रवृत्व होते हैं तथा न अकर्तव्यकर्म समझते हैं न उससे निवृत्व होना जानते हैं वृत्ति की ये सुप्त अवस्था निद्रा है, जिसे भगवान श्री कृष्ट ने आसुरी संपत के अंतरगत ही प्रस्तुत किया है। अब देखें प्रमाण वृत्ति का स्वरूप। प्रत्यक्ष अनुमान अगमाह प्रमाण तीन है, प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम। प्रत्यक्ष, अर्थात प्रति अक्ष का अर्थ है, आखों के समक्ष होना, किन्तु इतना ही प्रत्यक्ष नहीं है, पाँचों ग्यानेंद्रियों द्वारा शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंद की अनुभूति प्रत्यक्ष है। अनुसुया आश्रम में एक बार मध्य रात्री में हम चट्टान पर सोये थे। ठंडी ठंडी एक लकीर पेट के उपर चलती प्रतीत हुई। नीम खुल गई। हमने सोचा इतना ठंडा बर्फ जैसा वो भी चलती हुई लकीर ये सर्प हो सकता है। धीरे धीरे ठंडा लगना बंद हुआ। हमने टॉर्च जलाया तो सचमुच सर्प था। आँखों ने तो देखा नहीं था। किन्तु इस पर्ष से वैद देखने में आ गया। वन्य पशु एक किलोमीटर दूर से ही शेर की गंध पहचान जाते हैं। चिक पिक कर अपनी टोली को सतर्क करने लग जाते हैं। कोल भील भी आधा किलोमीटर दूर से ही सिंह की गंध पा जाते हैं। अपनी सुरक्षा का प्रबंध करने लग जाते हैं। नासिका में गंध प्रत्यक्ष होते ही अनुमान क्रियाशेल हो उठता है। तीसरा प्रमाण आगम है, परमात्म स्वरूप कैवल्य पद की और अग्रसर होने के लिए आप्त पुरुषों का दर्शन, उनकी वाणी, उनका सानिंध्य आगम कहलाता है, प्रमाण पाते ही वृत्या संचालित हो जाती है, यदिवे इश्वरोन मुखी हैं, वैराग्य, वि आव श्रद्धा जगाती हैं, तो अकलिष्ट तथा प्रवृत्य की और अग्रसर हैं, तो कलिष्ट कहलाती है, प्रमाण से वृत्य संचालित होती है, प्रथम वृत्य है विपर्ययम जो उस वस्तु के स्वरूप में प्रतिष्ठित नहीं है, ऐसा मिथ्याग्यान विपर्यय है, अस्तित्व ही नवस्तुओं में आसकती विपर्यय है भगवान शरी कृष्ण कहते हैं, अर्जुन आसुरी संपत को प्राप्त पुरुष सोचता है, कि मेरे पास इतना धन है, उतना होगा, मैं बड़े कुटुम्ब वाला हूँ, मेरे द्वारा यह शत्रु मारा गया, उसे मारूँगा, यग्य करूँगा, दान करूँगा, भगवान पूर्ण होने वाली अनंद इच्छाओं, वासनाओं का सदेव आश्रय लिए रहता है, ऐसे पुरुष शनाई शनाई घोर नरक में गिरते हैं, वे अंधकार की और उन्मुख हैं, यह वृत्ति संपूर्ण की संपूर्ण क्लिष्ट हैं, किन्तु इसे कहीं प्रम अंगली माल इत्यादी की वृत्ति में सत पुरुषों के दर्शन से परिवर्तन का सुत्रपात हो गया, पूज्य परम हंस्ची महराज के साहचर्य से सती अनुसुया क्षेत्र में दस्यों के एक गिरोह का हिर्दे परिवर्तन हो गया, उसका सरदार संथ हो गया, दूसरी व जो ग्यान शब्द जनित ग्यान के साथ साथ होने वाला है, जिसका विशय वस्त वास्तव में नहीं है, वह विकल्प है। से मिली हुई समाधी सवितर्क है, किन्तु किसी शब्द के सुनने या उसका आशय समझ लेने से समाधी तो नहीं लग जाती। विभीषण श्री राम की शरण में आया, निवेदन किया, किन्तु मंत्रियों ने संदेह ही व्यक्त किया, काम रूप कही कारण आया। शब्द भी मिला, आशय भी मिला, उसके अनुसार विभीषण को बांधनी की तैयारी भी हो गई। समाधी तो किसी की नहीं लगी। वास्तव में यह शब्द अनुभव है। जो सक्षम सद्गुरु द्वारा अधिकारी साधत में भजन की जागरती के रूप में प्रस्फुटित होता है। द्रश्टा और द्रिश्य के संयोग से जो प्रेरणा मिलती है वह शब्द है। जो द्रिश्य का प्रयोजन है पुरुष के लिए भोग और मुक्ति प्रदान करना यह प्रयोजन सिद्ध करके द्रश्टा और द्रिश्य का संयोग भी शांत हो जाता है। वह चेतन द्रश्टा जिस प्रकार मुक्ति प्रयोजक दृष्ष संचालित करते हैं, समझाते हैं, उसका नाम शब्द है। इस शब्द के आश्रित होकर चलने वाली चित्त की प्रवृत्ति विकल्प कहलाती है। यहां वस्तु परमात्मा तो नहीं है, लेकिन उसका विकल्प सुद्रण हो जाता है। सत्य वस्तु है आत्मा, मिथ्या, जगत, पसार। सत्य का तीनु कालों में अभहाव नहीं है। आत्मा ही सकती है, सनातन है, इस प्रकार वस्त परमात्मा तो नहीं है, किन्तु उसका विकल्प भली प्रकार पुष्ट हो जाता है, इसका नाम विकल्प वृत्ति है, ये संपूर्ण वृत्ति अकलिष्ट है, किन्तु संध दोश्ट से प्रमाण मिलते ही ये कलेशों की ओर उ दर्विदार पूज्य परमहंस महराज जी को अनुभाव में दिखाई पड़ा था कि वह पिछले कई जन्मों से साधु थे पिछले जन्म में आवागमन से निव्रित्ती होने ही वाली थी कि एक दो कौतूहल मन में होने लगे कि ये शादी विवाह होता क्या है कुछ एक महात्मा गांजा पीकर जूम क्यूं रहे है मन की इतनी सी फिसलन के कारण एक जन्मों और लेना पड़ा महराज जी सर्वता अक्लिष्ट वृत्ती में चल रहे थे मन में स्फुरन से क्लिष्ट वृत्ती में आ गए शब्द पर महापुर्षों ने बहुत बल दिया है शब्द बिना शुर्ति आंधरी कहो कहां लूंग जाए द्वार न पावे शब्द का फिर फिर भटका खाए शब्द के बिना चिंतन में जो सुरती लगाई जाती है अंधी है शब्द के बिना शुर्ति का अध्यायन बुद्धि स्तर के अनुसार अटकल लगाना मात्र है यदि शब्द का द्वार नहीं मिला भजन जाग्रित नहीं हुआ शब्द आर्थ और उसका ज्यान समझते हुए आचरण में ढालते नहीं बना तो बार बार भटकना पड़ता है अनुभव को भी पढ़ना पड़ता है भगवान लिंग अलिंग प्रतीक या बिना प्रतीक के ही जानकारी देते रहते हैं यह विद्ध्या पढ़ने पढ़ती है यही है शब्द ग्याना अनुपाती वस्त शून्यों विकल्प शब्द को समझें के इश्ट द्वारा कहा क्या गया उसका आशे क्या है उस शब्द से उत्पन ग्यान के साथ मन में उठने वाली वृत्ती जिसका विश्य वस्त इश्ट नहीं है किन्त उसका विकल्प अवश्य है यही विकल्प वृत्य है भगवान श्री राम ने अनुज लक्षमर से कहा माया के दो रूप है विद्या और अविद्या एक दुष्ट अतिसे दुख रूपा जाबस जीव पड़ा भवकूपा अविद्या दुष्ट है अत्यंत दुख रूप है उससे विवश्ट होकर यह जीव भवकूप में पड़ा है एक रचई जग गुन बस जाके प्रभु प्रेरित नहीं निजबलता के माया का दूसरा रूप विद्या है जो जगत के तीनों गुणों को नियंत्रित करने में समर्थ है गुन बस जाके सत रज और तम तीनों गुणों को बस में करने वाली है किन्त वह विद्या माया प्रभु प्रेरित है यदि भगवान प्रेरिणा न करें तो उसके पास कोई बल नहीं है वह विद्या है ही नहीं इस प्रकार द्रश्टा के सहारे चलने वाली वृत्ती विकल्प वृत्ती कहलाती है यह विकल्प वृत्ती जो सर्वता अकलिष्ट है विजाती यह द्रिश्य प्रत्यक्ष होते ही यह कलिष्ट की और परावर्त हो सकती है जैसे यह साधन पत दुर्गम है कुछ काल के लिए भोग उत्याज्यन नहीं है एक कुटिया बना लेना बहुत परिग्रह को नहीं है अब निद्रा वृत्ति के लक्षन बताते हैं अभहाव प्रत्यया लंबना वृत्तिर निद्रा अभहाव के ग्यान का अवलंबन करने वाली वृत्ति निद्रा है न तो ये संसार के मिठ्या ग्यान से बंधी है और न शब्द से उत्पन ग्यान ही है ये वृत्ति की सुप्तावस्था है जब व्यक्ति न प्रकृति की ओर गतिशील है और न स्वरूप की ही ओर गतिशील है इन महापुरुष्णे इसे भी वृत्ति की सुप्तवस्था माना है यह वृत्ति निद्रा है या निशा सर्व भूता नाम तस्याम जागर्ति सैयमी जगत रूपी रात्री में सभी अचेत पड़े हुए है यह निद्रा वृत्ति है जगत रूपी रात्री में प्राये लोग प्रकृति में आसकत रहते हैं किन्तु निद्रा वृत्ति वाला प्रकृति की जड़ता से भी नहीं बंधा है। मान लें दो मार्ग हैं। एक पर प्रकाश ही प्रकाश और दूसरा अंधकार से परिपूर्ण। दोनों के मध्ये एक पगडंडी पर कोई व्यक्ति चला जा रहा है। एक पाउं इस मार्ग पर दूसरा उस मार्ग पर कभी इधर देखता है कभी उधर। ये निद्रा की वृत्ति है। न संसार की और न स्वरूप की और। हम भी जम पूज्य महराज जी की शरण में आये। महराज श्री ने कहा कुछ छव नहीं जानत है। वास्तव में हमें कुछ भी जानकारी नहीं थी। एक दम निद्रा वृत्ति न तो संसार की जड़ता थी न भागवान की रह का ज्यान था। यह निद्रा वृत्ति भी सदैव नहीं रहेगी। ज्यों ही कुछ प्रत्यक्ष हुआ अनुमान लगा वृत्ति गतिशील हो उठेगी। शुब प्रत्यक्ष हुआ तो अक्लिष्ट वृत्ति अशुब पड़ा तो वृत्ति क्लिष्ट हो जाएगी। किसी वैभव संपन्य व्यक्ति को देखा, सांसारिक जीवन में सफलता की कामना करने लगा। जो है ही नहीं, मिध्या ज्यानम की ओर आक्रिष्ट हो क्लिष्ट वृत्ति का स्रिजन कर रैठा। कहीं आगम प्रमाण मिल गया महापुरुष का दर्शन तो वह परमात्मा की ओर उन्मुक हो जाएगा। अक्रिष्ट वृत्ति प्रवाहित हो जाएगी। यह संपूर्ण वृत्तियां जिस पर अंकुरित होती हैं वह धरातल है स्मृति। अनुभूत्य विसयासं प्रमोशह इस्मृति है। भूत्ति काल में जिनकारियों का अनुसरण होता चला है। उनका पुना प्रकट हो जाना न छिपना स्मृति वृत्ति है। कैवल्यपाद के सप्तम सूत्र में महर्षि पतंजली बताते हैं। कि योगी के कर्म अशुक्ल और अक्रिष्ण होते हैं। उनके कर्मों का न शुब संसकार पढ़ता है न अशुब क्योंकि वे स्वरूपस्त हैं। किन्तु अन्य लोगों के कर्म तीन प्रकार के होते हैं। भले, बुरे और मिश्वित। प्राणी और उसके संसकारों के बीच जाती, अर्थात, जन्म, देश और काल का व्यवधान बना रहता है। चित्वृत्ति का एक प्रकार से दूसरे में परिवर्थित हो जाना जाती अर्थात एक जन्म है। शरीर परिवर्थित हो गया यह भी जन्म है। इन जन्म परिवर्तनों देश और काल का व्यवधान होने पर भी संसकारों के प्रकट होने में कोई व्यवधान नहीं होता। ठीक समय पर वैसा ही प्रकट हो जाता है। क्योंकि स्मृति और संसकार दोनों का एक ही स्वरूप है। स्मृति वैधरातल है जहां संसकार प्रकट होते हैं, संसकार स्मृति पटल पर उभरते हैं, किन्तु एक स्तर ऐसा आता है जब चित्त का निरोध हो जाता है, ऐसी दशा में स्मृति परिशुद्धव स्वरूप शून्ये वार्थ मात्र निर्भासा निर्वितर का, स्मृति भाली प्रकार शुद्ध हो गई, चित्त का निज स्वरूप शून्ये हो गया, लक्ष मात्र का आभास रह गया, यह निर्वितर्क समाधी है, उस समय स्मृति भाली प्रकार शुद्ध हो जाती है, उसमें न कुछ भाला अंकुरित होता है न बुरा, क्योंकि चित्त क का स्वरूप ही शून्य हो गया अंतिम संस्कार भी उभर कर सामने आ चुका फल दे चुका और शांत हो चुका उस समय स्मृति पूरुणता शुद्ध है किन्तु जीवित है स्मृति कोई वृति नहीं है महर्ष ने वृतियों को समझाने के लिए पांच तरीके से माटा है उनमें से ये ऐसा धरातल है जिस पर शेश वृतियां उद्भूत होती है अंतिम संस्कार के निकलते ही चित्त का स्वरूप शून्य सा हो जाता है स्मृति परिशुद्ध हो जाती है केवल लक्ष मात्र का आभास रह जाता है उस समय निर्वितर्क समाध्य की अवस्था आ जाती है अतह स्मृति वैधरातल है जिस पर पूर्व में अनुसरल किये हुए अनंत काल के संसकार अंकुरित होते हैं ये क्लिष्ट भी हो सकते हैं अकलिष्ट भी श्रीमत भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं इस अविनाशी योग को मैंने कल्प के आदि में सूर्य से कहा था सूर्य ने अपने पुत्र आदि मनुसे इसी को कहा उन्होंने कुछ दिया नहीं केवल कहा मनुने उसे अपनी स्मृति में धार कर लिया यह आध्यात्निक प्रक्रिया आरम से ही चलिया रही है मानव के प्राद और भाव के साथ ही यह प्रसारित हुई और तब से लेकर अब तक वृत्ति के दो ही रूप हैं दैवी संपद और आसुरी संपद एक परम श्रेय प्रदान करती है अकलिष्ठ है तो दूसरी अधोगति की ओर ले चलती है, क्लिष्ट है, यही है शुभ अशुभ, प्रवृत्ति मार्ग, निवृत्ति मार्ग, सजातिय, विजातिय, विद्या, अविद्या, अर्थात, विद्या जो परमगति प्रदान करती है, अविद्या जो भवकूप में भरमाती है, यही है पुन् इनके संबोधन बदलते गए किन्तु वृत्तियां दो ही रही एक इश्वरोन मुखी वृत्ति और दूसरी अनंत यूनियू में बार बार भटकाने वाली वृत्ति किन्तु महाश्री पतंजली ने इन वृत्तियों की गति को समझने समझाने के लिए इने पांच दृष्टिय वृत्ति संचालित कैसे होती है प्रमाण से वृत्ति किस धरातल पर अंकुरित होती है स्मृति पटल पर यदा कदा ये सुशुप्त रहती है तो निद्रा ये चलती है किसकी प्रेणा से किस दिशा में विपरीत ज्यान की जड़ता का बंधन है तो विपरिय तथा आध्यूमिक्ट के संयोक से جो शब्द मिलता है उसको समझना और लगना यह विकल्प है। इस प्रकार वृत्यों को कई द् Grade्षटियों से रिखांकित किया गया है, जिससे साधक सरल्टा से वृत्यों की चाल को समझ सके और चल सके। वृत्यों शांत कैसे हो। वृतियों का निरोध कैसे हो इसके लिए आरंभिक उपाय बताते हैं अभ्यास वैराग्या अभ्याम तन निरोध है उन्चित वृतियों का निरोध अभ्यास और वैराग्य से होता है इन्ही से साधन का आरंभ है पूर्ति परियंत ये साथ चलते हैं। इन दोनों में से प्रथम अभ्यास का स्वरूप देखे। चित्त की इस्थिर्ता के लिए जो यत्न किया जाता है वैं अभ्यास कहलाता है। ये अभ्यास व्रित्तियों के अंतिम निरोध तक चलता है। इसलिए इसका भाली प्रकार पालन करना चाहिए। इस पर कहते हैं। सतु दीर्ग काल नैरंतर्य शतकारा सेवितो द्रणभूमि है। किन्तु वै अभ्यास दीर्ग काल तक निरंतर तथा श्रद्धा के साथ करते रहने से द्रण होता है। भागवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं। सा निश्च येन योक्तव्यो योगो निर्विन चेतसा। वह योग न उकताय हुए चित्त से निश्चे पूर्वक करना करतव्य है। धैर्य पूर्वक लगा रहने वाला ही योग में सफल होता है। अब वैराग्य का स्वरूब बतलाते हैं। द्रश्टा नुस्रविक विसय वित्रिश्णस्या वशीकार शंग्या वैराग्यम। लोक और परलोक के देखे सुने विश्यों में त्रश्णा रहित्चित्त की वशीकार नामक अवस्था वैराग्य है। अर्थात, संसार में जो कुछ देखा सुना गया है। यहां से लेके स्वर्ग तक के भोगों में राग का त्याग वैराग्य कहा गया थ। यहीं वैराग्य, अभ्यास संपन्न होने पर पुरुष्वित्ध हो जाता है। जिससे परवईराग्य की अवस्था आती है। पुरुष अर्थात परम तत्व परमात्मा के ज्ञान से द्रश्टा की स्वरूप में स्थिती हो जाती है। उस समय प्रकृति के गुणों में तृष्टा का सर्वता अभाव पर वैराग्य की पराकाष्ठा है। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं। रसवर्जम रसोप्यस्य परम द्रिश्टवा निवर्तति। इंद्रियों को विश्यों से समेटने वालों का राग भी परमतत्व परमात्मा का साक्षात कार करके निवर्त हो जाता है। जब श्रेश्टतर कुछ भी प्राप्तव्य नहीं है तो साधक तृष्णा भी करे तो किस में। जिस पुरुष के ज्यान से पर वैराग्य की उपलब्धी हुई है उसका स्वरूप क्या है। पूरुण ज्यान की पूर्व अवस्था का चित्रन करते हुए कहते हैं। वितर्क, विचार, आनंद, तथा अस्मिता के साथ जो समाधि होती है वह संप्रग्यात कहलाती है। योग में सुरत सम है, योग भाली प्रकार ग्यात है, किन्तु इस योग में वितर्क चलता रहता है। साधन पाद सूत्र 33 में कहते हैं, वितर्क बाधने प्रतिपक्ष भावनम। योग साधन में विरोधी भाव आने पर उनमें कमजोरी देखना, उनके द्वारा होने वाली अनिष्ट की भावना करके उनसे बचना प्रतिपक्ष भावना है। उनके निवारण के लिए विचार भी चलता रहता है। जो ही निवारण हुआ आनन्द भी है। और अस्मिता प्रकृति पुरुष का मिश्रुण। इनसे मिली जुली चित्त का जो समाधान है वह संप्रग्यात योग की अवस्था है। अब देखें प्राप्ति। अभ्यास पूर्वह संसकार शेशो न्याह। जब वितर्क, विचार, आनन्द और अस्मिता पर भी विराम लग जाए। अभ्यास करते करते इस पूर्व अवस्था पर जहां विराम लग गया। जिसमें चित्त का स्वरूप संसकार मात्र ही शेश रहता है। वह योग अन्य ही है। अर्थात असंप्रज्यात समादी है। अर्थात वह कैवल्य की अवस्था वाला है, सूक्ष्म है, अनिवर्चनिय है। जिसमें अनेक जन्म से चले हुए पतिक ही इस स्थिति तक पहुँच पाते हैं। जैसे अनेक जन्मों के पश्चात जब बुध्ध राजप्रासाद में जन्में, वह उनका प्राप्ति वाला अंतिम जन्म था। काग भुशुंडी का अंतिम जन्म, एक हजार जन्म पश्चात प्राप्ति वाला जन्म था। गुरु महराज जी का भी अंतिम जन्म प्राप्ति वाला था। जण भारत, शुकदेव, द्रुव, भागवान श्री कृष्ण इत्यादी ऐसे महापुरुष थे जिने पूर्णत्व की प्राप्ति जन्मना थी। ऐसे महापुरुषों का योग, शेद्र सिद्ध होता है। क्योंकि। भव प्रत्ययो विदे है प्रकिति लयाना। भजन करते करते जिनकी विदेहा वस्था आ गई प्रकिति लय हो चली है। ऐसे योगियों को इस योग की प्राप्ति में भाव प्रत्यय अर्थात जन्म ग्रहण करना ही माध्यम होता है। भजन का विशेश सयोग नहीं रहता। जैसे शुकदेव, श्रीकृष्ण, द्रुव इत्याद होते आए हैं। इन्होंने जन्म लिया। जन्मते ही इनके सामने सिध्धियां भली प्रकार कारे कर रही थी। इनका भजन पूर्ण हो चुका है। अब पूर्णत्व की प्राप्ति में इनका जन्म लेना ही माध्यम है। द्रुव ने पूछा। भगवन, सुना है साधक। करोड करोड वर्ष यत्म करते हैं। तब कहीं आप दर्शन देते हैं। हमें आप अत्यंत अल्पसाधन से ही मिल गए। ऐसी अनुकंपा क्यूं। भगवान ने कहा। वत्स, तुम कई जन्मों से भजन करते आये हो। इस पहाड को देखो, जो अस्ति पंजरों का ढेर है। यह सब तुम्हारी ही हड्डियां है। यहीं चट्टान पर तुमने भजन किया। इसी स्थल पर तुम्हारा शरीर पात हुआ। यह तुम्हारा प्राप्ति वाला जन्म है। प्राप्ति में छह माही शेष्ट थे। जिसे तुमने पूर्ण कर लिया। अब तुमने अचल पद प्राप्त कर लिया। महाभारत में कथा आती है। कि भगवान श्री कृष्ण पिछले दस जन्मों से लगातार चिंतन परायन थे। वे उन जन्मों में विष्णू, वामन, नारायन इत्यादी रूपों में अवतार भी कहलाए। किन्तु अपूर्ण थे। राजन, इस जन्म में यह परब्रम्ह परमात्मा के रूप में आपके साथ है। विजय आपकी होगी। ऐसा हमें देवर्शी नारद जी ने बताया है। युधिश्ठिर को सांध्वना प्रदान करते हुए अर्जुन ने ऐसा कहा। वस्तुता, भगवान के जन्म के साथ ही उनकी अलोकिक विभूतिया प्रदर्शित होने लगी थी। भजन स्वल्प ही शेश था। आप तीन दिन बद्रिका श्रम में ध्यानस्त हुए। ब्राम में वेला में दो बजे से ही उठकर आखों पर जल के छींटे देकर भजन में बैठ जाया करते थे। इस प्रकार श्री कृष्टर भाव प्रत्ययय योगी थे। भाव माने शरीर इनकी पूरणत्व प्राप्ति में जन्म लेना ही माध्यम था। साधन नहीं। बहिर कल्पिता वृत्तिर महा विदेहा ततह प्रकाशा वरनक्षयह। बाहर देखी सुनी वस्तु में कल्पना रहित वृत्ति का सीधा प्रवाह जब चलता हो। यह महा विदेहा वस्ता है। इसके जाग्रित होते ही ज्योतिर मैं द्रश्टा आत्मा और तुम्हारे बीच का आवरण शांत हो जाता है। इस स्थिति वाले साधक का शरीर यदि छूट जाता है तो जन्म लेना ही उसकी पूर्णता का माध्यम बन जाता है। उसकी प्राप्ति में भाव प्रत्ययय पुना जन्म लेना ही माध्यम है। न कि साधना। साधना तो उसकी पूरी हो चुकी। इसलिए इन महा पुर्षों का योग ततकाल सिद्ध होता है। किन्तु अन्य लोगों का योग कैसे सिद्ध होता है। इस पर कहते हैं स्रद्धा वेरे स्मृति समाधि प्रग्या पूर्वक इतरे शाम दूसरे साधकों का चित्वृत्ति निरोध और लक्ष प्राप्ति रूप योग श्रद्धा वीर्य समृति समाधि और प्रग्या पूर्वक क्रमशा सिद्ध होता है पहले तो ईश्वरपत में श्रद्धा आवश्यक है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि बिना श्रद्धा के होमा हुआ हवन दिया हुआ दान किया हुआ कर्म सब व्यर्थ चला जाता है इसलिए श्रद्धावान लभते ज्ञानं तत्पर संयतेंद्रियः ज्ञानं लभध्वा पराम शान्तिम् अचिरेनाधि गच्छती अर्जुन श्रद्धावान संयतेंद्रिये तथा तत्परायण पुरुष उस ज्ञान को प्राप्त होता है जिसे प्राप्त करने के पश्चाद कुछ भी पानाशेश नहीं रहता इश्वर पत में श्रद्धा भाव आनिवार है श्रद्धा के बिना भगवान से कुछ मिलता ही नहीं सब व्यर्थ चला जाता है इसलिए इस पत में श्रद्धा अनिवारे है वो भी केवल ईश्वर के प्रती ईश्वर के स्वरूप की चर्चा महर्ष इसी पाद के चौबीस्वे सूत्र में करेंगे इस पत में दूसरी आवशक्ता मन की दिढ़ता है साधक को शौर्य के साथ कमर कस कर साधना में लगना चाहिए ऐसा नहो कि थोड़ा कश्ट मिलते ही पीछे हट गए द्रोव, प्रहलाद या मीरा की तरह टेक के साथ लगने का विधान है साधक को लक्ष सदैव स्मृत रहना चाहिए सदैव सचेता वस्था अनिवार है खाते, पीते, उठते, बैठते, प्रत्येक क्रिया कलाप के साथ सुरत लक्ष पर टिकी रहे सुरत जिव्या के स्वाद या इंद्रिय भोगों में रस न लेने लगे इश्वरी ये संदेशों, निर्देशनों को पकड़ने वाली बुद्धी प्रग्या कहलाती है प्रग्या पूर्वक क्रम क्रम से यह योग सिद्ध होता है पूर्ण शद्धा, पूर्ण पराक्रम तथा पूर्ण स्मृति के साथ रहने वाले साधकों के कई इस्तर है जिनके साधन की गतितीव रहे, उनके लिए यह योग शिग्र सिद्ध होता है अभ्यास और वैराग्य की साधना में आने वाले विग्णों को टालते हुए अपने लक्षे पर अडिग रहने वाले चित्त वृत्तियों का निरोध शिग्र कर लेते हैं साधना की मात्रा भी प्राप्तिकाल को प्रभावित करती हैं साधना की हलकी, मध्यम और उच्च मात्रा के अनुसार तीव्रगति से चलने वाले योगियों की सिद्धि में भी भेद हो जाता है प्राप्तिकाल में कुछ अंतराल बढ़ जाता है किसी साधक के अंतराल में संसकारों का वेग अधिक है, किसी के संसकार अल्प है उसी के अनुसार लक्ष की प्राप्ति में शीगरता अथ्वा विलंब हो सकता है भगवान बुद्ध बोध गया में भजन कर रहे थे पांच भेक्षु भी उन्हीं के समीप साधना कर रहे थे एक दिन उन्होंने बुद्ध को भोजन करते देखा उन्होंने बुद्ध को शरीर में आसक्त समझ उनका साथ छोड अन्यत्र तप करने सारनाथ चले आए इधर बुद्ध को स्थिति मिल गए उन्हें आदेश मिला कि अल्प मल वालों का कल्यान करे तथागत सीधे वहीं चले आए जहां वे पांचों भेक्षु थे दूर से ही गौतम को देखकर उन्हों भेक्षु ने निश्चे किया था कि इनका अभिवादन न किया जाए स्वागत में चरण न दुलाया जाए किन्तु जिवही तथागत समीप पहुँचे सब खड़े हो गए किसी ने तौलिया लिया किसी ने जल प्रस्तुत किया किसी ने आसन लगाया किसी ने चरण प्रक्षालन कराया तथागत बैठ गए उन भिख्षुओं ने प्रश्न किया बुद्ध का उपदेश आरंभ हुआ उपदेश के दौरान ही एक को स्थित मिल गई दूसरे को चौदे दिन पश्चात कैवल्यपद प्राप्थ हो गया तीसरे भिख्ष को उन्ही उपदेशों पर चल कर दो माह पश्चात परम नईशकर्म या सिद्धी प्राप्थ होई जबकि उन सबने साधन में एक जैसा ही श्रम किया था यही कारण है कि तीव्र सम्वेग वालों में भी प्राप्थी में काल का भेद हो जाता है अब बताते हैं अभ्यास किसमे करें महर्शी ने पहले तो यह बतलाया कि वैराग्य और अभ्यास बिना उकताय चित्त से सांगो पांग निरंतर करने पर द्रण स्थिति वाला होता है इससे चित्त वृत्तियां शांत और निरुद्ध हो जाती है किन्त उन्होंने यह नहीं बताया कि अभ्यास में चित्त को कहां ठहराएं आरंभ कहां से करें इस पर कहते हैं इश्वर प्रणिधाना द्वा अत्वा इश्वर के प्रति समर्पण से समाधी की सिद्धि शीग्रो होती है किन्त इश्वर को हमने देखा नहीं इश्वर का स्वरूप क्या है इस पर कहते हैं क्लेश कर्म विपाका सैर पराम्रिष्टह पुरू सब सेश इश्वरह क्लेश कर्म विपाक और आश्य इन चारों से जो अपराम्रिष्टह सम्मंधित नहीं है पूर्णत निरलेप है परे है जो समस्त पुरुषों से उत्तम है वह पुरुष विशेश इश्वर है यही इश्वर की परिभाशा है संसार, क्लेश, कर्म, कर्मों के संग्रह है और उसके आशय से बंधा है इन सब से अत्यंत परे अर्थात जैसे कभी कोई सम्मंध था ही नहीं इतना परे विशेश पुरुष इश्वर है क्लेश, अर्थात, अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेश और अभिनिवेश जो जीव के दुख के कारण है शुब, अशुब, मिश्वित, एवं शुभाशुब रहित कर्म उनके परिणाम और उन कर्म संसकारों की वासना से जो सरवथा उपराम है, ईश्वर है देखें, उस ईश्वर की विशेश्टा वै ईश्वर सरवग्यता का कारण है वै अनंत सरवग्यता का सहज स्रोत है इसी प्रकार अन्यान्य गुणों का भी स्रोत है बिना किसी सहयोग के वह सबको जानता है, सबको देखता है और समझता है उसके लिए कुछ भी जानना शेश नहीं है वह इश्वर पूर्वे शाम अपि गुरुह काले नान वथ्षे दात वह इश्वर पूर्वे शाम पूर्व में जो प्रत्याशी होते आए है उन गुरुओं का भी गुरु है क्योंकि काले नान वच्छे दात काल से उसका अवच्छेद नहीं है वह अकाल पुरुष है स्रिष्टी में अनन्त गुरु हुए है उन में प्रवाहित गुरुत्व यही है काल से परे है भगवान श्री कृष्ण को गीता में गुरूर गरी यान गुरूओं का भी परम गुरू कहा गया है उस इश्वर को कैसे पुकारे उसका नाम क्या है उस इश्वर का वाचक नाम प्रणव ओमकार ओम है गीता सत्रवे अध्याय के तेईस्वे श्लोक में है ओम तत और सत यह तीनों उस पर ब्रह्म परमात्मा का निर्देश करते हैं स्मृति दिलाते हैं इसी ओम के द्वारा यग्य, वेद और ब्राम्भन रचे गए है ओमित्य काक्षरम ब्रह्म ओम इतना ही अक्षय ब्रह्म का परिचायक है उस ईश्वर का नाम प्रणव है क्योंकि प्राणों द्वारा ही उसका संचार है प्रणव और ओम परियायवाची शब्द है उस ओम का जब और उसके अर्थस्वरूप इश्वर का ध्यान इश्वर प्रणिधान है पहले बताया गया कि अभ्यास दीरग काल तक बिना उक्ताय चित्त से आधर पूरवक निरंतर करना चाहिए किन्तु यह नहीं बताया गया कि अभ्यास में किया क्या जाए यहां महरशी स्पष्ट करते हैं कि ओम का जब करें और उसके अर्थस्वरूप उन परमेश्वर का ध्यान करें उनके प्रति श्रद्धा स्थिर करें किन्तु इश्वर को हमने देखा नहीं तब चिंतन कैसे करें पहले ध्यान श्रद्धा से ही होता है क्रमशह इश्वर ही बोध करा देता है कि सद्गुरु कौन है ध्यान सद्गुरु का ही किया जाता है सद्गुरु अव्यक्त इश्वर स्वरूप है मानवतन के आधार वाले है गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं परम का स्पर्ष करके परम भाव में स्थित्थ हूँ किन्तो हूँ मनुष्य शरीर के आधार वाला यही सद्गुरू का स्वरूप है जब सद्गुरू का परिच्वय मिल जाएगा तब ध्यान और स्पष्ठ हो जाएगा भगवान श्री कृष्ण के शब्दों में इश्वर का निवास और इश्वर प्राप्ति का उपाए इश्वरह सर्वभूतानाम हृद देशे अरजुन तिश्ठति अरजुन वै इश्वर संपूर्ण प्राणियों के हृदय देश में निवास करता है जब इतना समीप है तो लोग उसे देखते क्यों नहीं भगवान श्री कृष्ण कहते हैं माया रूपी यंत्र में आरूण होकर लोग ब्रहमवश भटकते रहते हैं इसलिए नहीं देख पाते तो शरण किस की जाएं अगले ही श्लोक में भगवान कहते हैं तमेव शरणम गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात पराम शान्तिम स्थानम प्राप्ष्य सिशाश्वतम अर्जुन उस हृदय स्थित ईश्वर की शरण जाओ संपूर्ण भावों से जाओ थोड़ा भाव किसी अन्य देवता में है थोड़ा भूत भावानी यक्ष राक्षसादी में उलज गया तब तो आपकी शद्धा बंट गई अतह संपूर्ण भावों से हृदय स्थित ईश्वर की शरण जाओ परमपरागत मान्यताएं समाज में प्रचलित है इन्हें तोड़ना कठिन होता है मानले के हमने मान्यताएं तोड़न मात्र एक ईश्वर की शरण में चले ही गए उससे लाब तत प्रसादात पराम शांतिम उसकी क्रपा से तुम परम शांति प्राप्त कर लोगे और उस स्थान को प्राप्त कर लोगे जो शाश्वत है सनातन है सदैव तुम रहोगे तुम्हारा अस्तित्व रहेगा और निवास भी शाश्वत हो जाएगा इसी का नाम है अक्षयधाम कैवल्य पद किन्तु हृदय इस्थित ईश्वर को हमने देखा नहीं उसकी शरण में जाएं तो कैसे उसकी विदी क्या है अगले ही श्लोप में कहते हैं अर्जुन इससे भी अतिगोपनिये मेरे रहसी युक्तवचन को सुन मन्मना भवमध्भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरू मामे वैश्यसि सत्यन्ते प्रतिजाने प्रियोसिमे अर्जुन मुझमे मन को लगा मुझे नमस्कार कर मेरा अनन्य भग्तो हो मैं सत्य कहता हूँ तू मुझमे निवास करेगा सर्वधर्मान परित्यज मामे कम शरणम व्रज अहम्त्वा सर्वपापे भ्यो मोक्षै शामि माशुचह अर्जुन संपूर्ण धर्मों का परित्याक कर दो एक मात्र मेरी शरण हो जा मैं तुझे संपूर्ण पापों से मुक्त कर दूँगा तू शोक न कर भगवान ने पहले दोशलोकों में बताया कि इश्वर का निवास हृदय में है उसकी शरण जाओ अगले ही दोशलोकों में कहते हैं नहीं सारे धर्मों की चिंता छोड़ केवल मेरी शरण में आओ मन तो एक है संपूर्ण भाव हृदयस्थ ईश्वर के भीतर लगाए या दूसरा बाहर जो श्री कृष्ण खाड़े है उनकी शरण में जाए वास्तव में यदि हृदयस्थित ईश्वर को प्राप्त करना है तो वर्तमान में जो ईश्वर भाव को प्राप्त शरीर में सदगुरु है उनकी शरण में जाना होगा श्री कृष्ण एक ही योगेश्वर एवं सदगुरु थे अते संपूर्ण भावों से इन सदगुरु की शरण जाना है भगवान श्री कृष्ण ने कहा मानुशीन तनुमाश्वितम मैं परम का इस पर्षकर परमभाव में स्थित्थ हूँ किन्तु मनुश्य तन के आश्वित्थ हूँ शरीर तो एक आधार है ऐसे सद्गुरू के स्वरूप के ध्यान की विधिबत लाते हुए भगवान कहते हैं यदक्षरम वेदविदो वदन्ती विशन्ति यद्यतयो वीतराः यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यम चरंती तत्ते पदम संग्रहेन प्रवक्षी प्रत्यक्षदर्शी महापुरुष जिसे अविनाशी कहते हैं वीतराः महापुरुष परम विरक्त जिसमें प्रवेश करते हैं जिसे चाहने वाले ब्रह्मचर्य आदी कठोर व्रतों का पालन करते हैं उस परमपद को मैं संक्षेप में कहूँगा सर्वद्वाराणि सैयम्य मनोर्हिदिनिरुध्यच मूर्ध्याधायात्मन प्राणं आस्थितो योगधारणा संपूर्ण इंद्रियों के दरवाजों को सैयमित कर वासनाओं से समेट कर मन को हृदय देश में स्थिर कर अंतह करण में योगविधी धारण कर ओमित्येकाक्षरम्ब्रम्ह व्याहरन्मामनुस्मरन यह प्रयातित्यजन्देहं सयातिपरमांगतिम। ओम् जो अक्षय ब्रह्म का परिचायक है उस नाम का जब करते हुए मामनुस्मरन्म। मेरे स्वरूप का भली प्रकार ध्यान धरते हुए सतक चिंतन करते हुए जो देहा ध्यास का त्याक कर जाता है तत्षण वह परमगति को प्राप्त हो जाता है। यहां श्री कृष्ण ने हृद्यस्त उस जो तिर मैं इश्वर को प्राप्त करने के लिए इश्वर की ही शरण जाने पर बल दिया। किन्तु इश्वर को हमने देखा नहीं। शरण जाएं तो कैसे। इस पर उन्होंने कहा कि मेरी शरण में आओ। श्री कृष्ण के ही शब्दों में वो एक सद्गुरु है। अर्थात इश्वर की प्राप्ति के लिए इश्वर भाव को प्राप्त सद्गुरु की शरण जाओ। सद्गुरु एक अवस्था है। एक स्थिति है। इन सद्गुरु की शरण उनके चरणों का द्यान ही एक उपाय है। भगवान कहते हैं अर्जुन चातुर वर्णियम मया स्रिष्टम। चार वर्णों की रचना मैंने की। तो क्या चार भागों में मनुश्यों को बांट दिया। भगवान कहते हैं नहीं। गुण कर्म विभागशक। गुणों के माध्यम से कर्म को चार श्रिडियों में बांटा। गुण एक पैमाना है। तराजू है। गुण तीन है। सात्विक, राजस और तामस। तामसी होगा तो आलस से प्रमाद रहेगा। राजसी होगा तो कामनाओं का बाहुल्य रहेगा। सात्विक होगा तो धारणा ध्यान की पकण सहज हो जाएगी। इन गुणों के माध्यम से ही कर्म को चार भागों में भगवान ने बांटा। योग विधि यग्य है। उसे क्रियानवित करना कर्म है। गीता के अनुसार कर्म केवल आराधना है। चिंतन है। योग की निश्चित विधि है। इसलिए इसे नियत कर्म कहा गया। इस नियत कर्म को भगवान ने चार भागों में बांटा। अतियुत्तम, उत्तम, मध्यम और निक्रिष्ट। इसके कर्ता मुझ अव्यक्त आत्मा को तु अकर्ता ही जान। आप बोलते हैं, शरीरधारी हैं, विभाजन करते हैं, तो आप अकर्ता क्यूं। इस पर भगवान कहते हैं। नमाम कर्मानि लिम्पन्ति, नमे कर्म फले स्प्रिहां। इतिमाम योभी जानाति, कर्म भिर्न सबध्यते। अर्जुन, कर्म मुझे लिपायमान नहीं करते, क्योंकि कर्मों के फल में मेरी स्प्रिहां नहीं है। इस कर्म का फल है परमात्मा। परमतत्व परमात्मा का तर्शन, स्पर्श और स्थिति मुझसे भिन्न नहीं है। मैं वही अव्यक्त स्वरूप हूं। कर्मों का फल मुझसे विलग नहीं है एतिमाम योव भी जान आती इस स्तर से जो भी मुझे जान लेता है उसे भी कर्म नहीं बांधते श्री कृष्ण जो भी रहे हों पुर्शोत्तम, परब्रम्म वैस्तिति सब के लिए सुलब है इसी आशे को यहां महार्शी पतंजली ने भी प्रस्तुत किया कि इश्वर का वाचक प्रणव है उसका जब करे और उसके अर्थ स्वरूप इश्वर का चिंतन करे जो सरवग्य है गुर्वों का गुरु है सद गुरु है किन्तु शरीर के अंतराल में कुछ ऐसे विग्ण है जो जब और ध्यान में मन को टिकने ही नहीं देते इस पर कहते हैं अर्थात ओम के जब और ईश्वर सद्गुरु के ध्यान के अभ्यास से अंतराया भाव अंतराय अर्थात विग्णू का अंत हो जाता है तथा अंतरात्मा के स्वरूप का ज्यान हो जाता है जिन विग्णू का अभाव हो जाता है वे कौन है इस पर कहते हैं बियाधिस्तियान संसय प्रमादालस्या अभिरति भ्रांति दर्शन अलब धभूमि कत्वान अनवस्ति तत्वान चित्विक्षे पास्ते अंतराया व्याधि स्तेयान संशय प्रमाद आलस्य अविरति भ्रांति दर्शन अलब धभूमि कत्व और अनवस्ति तत्व ये नौचित्त के अंतराये हैं आंतरिक विग्ण है बाह संग दोश न होने पर भी साधक को भीतर ही भीतर उद्वैलित कर देते हैं जिससे साधन में मन नहीं लगता इन विग्णों में सर्वप्रथम व्याधी अर्थात रोग है शरीरिय किसी इंद्रिय में रोग उत्पन हो जाना चित्त का उससे प्रभावित हो जाना और चिंतन छूट जाना व्याधी है दूसरा विग्ण स्तयान, अर्थात चित्त की अकर्मन्यता है, इच्छा होने पर भी साधन में प्रवृत्त न होने का स्वभाव स्तयान है, योग साधन के फल में अथ्वा अपनी ही शक्ति में संदे हो जाना संशय है, साधनों के अनुष्ठान की अवहेलना, साधन के अतरित अन्य व्यर्थ की वारता में समय नश्ट करना प्रमात है, चित्त अत्वा शरीर के भारी होने के कारण, नाम जब या ध्यान में मन न लगना आलस्य है, अधिक भोजन कर लेने से, अत्वा पेट साफ न होने से भी आलस आलस्य निद्रा जमुहाई, तीनो काल के भाई, आलस्य से बचने के लिए महात्मा लोग स्वल्प भोजन, स्वल्प निद्रा का अनुष्ठान करते हैं, तथा सदा सचेत रहते हैं, भाजन करते करते, कभी ऐसा संयोग आ जाता है, कि वासना ही प्रिय लगने लगती है, व ब्रांती दर्शन है, साधन करने पर भी योग की भूमिकाओं में स्थिति का प्राप्त न होना अलब्द भूमिकत्व है, इससे साधक का उत्साह भग्न हो जाता है, योग साधन से किसी भूमिका में चित्त की स्थिति होने पर भी उसमें चित्त का नठहरना अन्वस्थि अंतराय है इश्वर प्रणिधान ओम के जब तथा इश्वर के सतत ध्यान चिंतन से ये अंतराय भली प्रकार शांत हो जाते हैं इन विग्णों का साथ देने वाले पांच विग्ण और है दुख दार मन स्यांग में जयत्वा स्वास प्रश्वासा विक्षेप सहभुवा दुख मन का ख्षोभ अंगों में कमपन अनियमित श्वास प्रश्वास ये पांच विग्ण विक्षेप सहभुवः व्याधि स्तियान संशय प्रमादादी उपर युक्त नौ विक्षेपों के साथ उत्पन होते हैं दुख तीन प्रकार के हैं दैहिक दैविक और भौतिक देह जन्य विकार से चिंतन में मन न लगना दैहिक दुख है जैसे वायू का प्रकोप इस नायविक व्याधियां इत्यारे शरीर में रोग अत्वा वासनाओं से चित्त की चंचलता दैहिक दुख का कारण है जल तथा वायू द्वारा भूकंप अतिवरिष्टी अनावरिष्टी अत्यधिक ग्रेश्म शीत इत्यादि दैविक दुख कहे जाते हैं जड चेतन स्थावर प्राणियों द्वारा मिलने वाला आघात भहुतिक दुख है जैसे भगवान महावीर भजन में बैठे थे ये सजण ठीक नहीं हैं हमसे द्वेश रखते हैं आप भजन करने आये हैं या लोगों की भावना संग रह करने मन में अनमनापन खिन्नता इच्छा के विरुद्ध घटित होने पर छोब इत्यादी दौर मनस्य हैं अंगों में आकस में कमपन अंग मेज यत्व हैं चिंतन में सुरत स्थिर होते ही जिस पल मन विचारों से रिक्त होता है शरीर को एक जटका सलगता है साधक उचल पड़ता है आगे पीछे दाएं बाएं कहीं गिर भी सकता है इससे सतर्क करते हुए पुझ्य महराज जी निर्देश देते थे कि साधक का आसन न अति नीचा और न अत्यंत उंचा ही होना चाहिए इस प्रकार शारीरिक कमपन अंग मेज यत्व है और कभी-कभी इन व्याधी इत्यादी अंतरायों के प्रभाव से योग का सांगो-पांग अनुष्ठान नहीं हो पाता योग के किसी अंग के अनुपालन में तुरुटी आ जाने से मन खिन हो जाता है हटात श्वास का बाहर निकल जाना भी योग का सह विक्षेप है जो कुछ भी साधक ने थोड़ा बहुत सीखा है न चाहते हुए भी उस जानकारी का व्यक्त हो जाना प्रश्वास संबंधी विक्षेप है अनधिकारी द्वारा उपदेश एक ऐसी ही चेश्टा है उसी तरह श्वास संबंधी विक्षेप क्लिष्ट संकल्प वाह संकल्पों का साधक के भीतर प्रवेश कर जाना है जिससे साधक व्यर्थ चिंतन करने लग जाता है ये विग्ण बार-बार मन को उद्वैलित करते ही रहते हैं इन्हें शांत करने के उपायों पर महर्शिप्रकाश डालते हैं उन विक्षेपों तथा उपविक्षेपों को दूर करने के लिए एक तत्व का अभ्यास करना चाहिए नाम या रूप में से किसी भी एक स्थान पर बारंबार चित्त को समेट कर स्थिर करने का यत्न करना चाहिए छण में नाम छण में रूप ऐसा नहीं जिसमें मन अधिक लगता हो उसी में अधिक देर तक अभ्यास बढ़ाएं इस प्रकार करने से विग्ण शान्त होकर चित्त वृत्ती भजन में लगने वाली हो जाती हैं साधक संसार में रहकर ही भजन करता है भाले बुरे लोग टकराते ही रहते हैं उनसे निरलेप रहने की विधी बताते हैं मैत्रे करुणाम दितो पेच्छानाम सुख दुख पुर्ण्या पुर्ण विसयानाम भावना तस्चित प्रशादनम सुखी दुखी पुन्यात्मा और पापियों के विशय में यथाक्रम मित्रता दया प्रसंदता और उपेच्छा की भावना से चित निर्मल होता जाता है राग रोश इर्शया मद मोह असुया अपकार द्वेश इत्यादी चित के मल हैं राग रोश इर्शया मद मोहू जनी सपने हू इनके बस हो हूँ वस्तु के प्रतिलगाव राग है दूसरों के गुणों में भी दोश देखना असुया है इन मलों से निवृत्ति हेतु प्रस्तुत सूत्र में महर्श कहते हैं कि सुखी व्यक्तियों के प्रति मैत्री भाव रखना चाहिए गीता में है कि बाहर संसार के विशय भोगों में अनासक्त पुरुष अंतरात्मा में जो सुख है उस सुख को प्राप्त होता है वह पुरुष परब्रम्ह परमात्मा के साथ मिलन से युक्त आत्मा वाला है इसलिए वह अक्षय सुख का अनुभव करता है जिस सुख का कभी क्षय नहीं होता इस सुख का अपभोग कौन कर सकता है जो वाहर के विशय भोगों से अनासक्त है ऐसे सुखी व्यक्तियों में प्रीती रखने से साधना में सहयोग मिलता है समस्त आप्त पुरुषों की वाणी में सुख एक ही प्रकार का है एक हरी की भगती रामचरित मानस में है शुति पुरान सब ग्रंत कहा ही रघुपती भगती बिना सुख ना ही हिमते अनल प्रगट बरू होई बिमुक राम सुख पाव न कोई अतह इन ईश्वर परायन पुरुषों में मैत्री भाव से चित्त निरोध की दशा में सहायता मिलेगी क्योंकि उनकी संगती से जो भी उपलब्धी होगी वह साधना परायन ही होगी इसी प्रकार संसार में फंसे आकंठ डूबे दुखी व्यक्तियों के प्रती दया की भावना होनी चाहिए न कि घृणा की भावना दया बिन संत कसाई दया करी तो आफत आई सीता ने रावन को भिक्षा देने में दया की जिसका परिणाम उन्हें लंका जाना पड़ा एक स्तर से पहले साधक के लिए दया का विधान नहीं है उसे सतक चिंतन में ही अनुरत रहने का विधान है दया संत का सहज स्वभाव है साधक को भी दुखियों के प्रति करुणा की भावना रखनी चाहिए किन्तु भावना रखने और दुख निवृत्ति हेतु क्रियाशील हो उठने में अंतर है जिसके लिए इश्ट के आदेशों के अनुपात में ही सल्लगन होना चाहिए पुन्यात्माओं के प्रति मन में प्रसन्नता की भावना रखनी चाहिए गीता में कर्म की नियत विधि को ही पुन्य कर्म कहा गया है इस नियत कर्म का आचरण करने वालों के प्रति प्रसन्नता की भावना होनी चाहिए कि भगवान की इन पर कितनी कृपा है यही विधी है इन ही सोपानों पर मुझे भी चलना है न कि उनकी नकल करने लगे या उनमें दोश ढूनने लगे पापात्मा अर्थात जो पतन की ओर उनमुख है ऐसे लोगों का संसर्ग होने पर उनके गुण दोशों से तटस्त रहना चाहिए उदा सीन नितरहिय गोसाई खल परिहरिय स्वान की नाई उसका त्याग नहीं असंग रहना चाहिए व्यक्ति बुरा नहीं होता उसकी परिस्थिती ही ऐसी है आप उनसे कुछ ग्रहन न करे इन भावनाओं से चित्त निर्मल होने लगता है चित्त वृत्ति को स्वच्छ करने के लिए अन्य उपाय बतलाते हैं अत्वा प्राण वायु को बारं बार बाहर निकालने और रोकने के अभ्यास से भी चित्त स्थिर होता है श्वास को बाहर निकाले जितना संभव हो उसे बाहर रोके बार-बार श्वास बाहर निकाले और रोके चार-छे बार भी ऐसा करने से दोशित वायु मंडल बाहर हो जाता है चिंतन में बैठने पर मन शीग्र एकाग्र होता है चिंतन, भजन, नाम, रूप में मन अधिक लगता है चित्त को स्थिर करने का एक अन्य उपाय महर्शी बतलाते है विसयवतिवा प्रवृत्ति रूत्पन्ना मन सह स्थिति निवन्धनी हमारा जो विशय वस्तु है, योग, चित्त वृत्ति का निरोध, अंतरायों से मुत्ति, ईश्वर प्रडिधान, नाम, रूप का सतत चिंतन इन विशयों में लव लग जाए, प्रवृत्ति जग जाए विशय के अनुरूप प्रवृत्ति मन की इस्थिति को बांधने वाली होती है, चिंतन का इस्तर उन्नत हो जाने पर इश्वरी है सहयोग मिलने लगता है, वह भी मन स्थिर करने में सहायक होता है प्रकाश मैं जोतिर मैं द्रश्टा एक मात्र परमात्मा है, उस जोति स्वरूप द्रश्टा का दर्शन होने पर भी मन की तरंगे शान्त हो जाती है भगवान की अनुकूलता का अनुभव कर साधक का उत्साह बढ़ जाता है, यह दर्शन विग्णों का शमन कर मन को स्थिर करने में सहायक होता है वीतराग अर्थात राग मुक्त महा पुरुषों की जीवन चरिया को अन्तह करन में धारण करने से चित्त स्थिर होता है ऐसे आप्त पुरुषों की स्थिति, उनकी रहनी, उनकी प्राप्ति का स्वरण, चिंतन मनन करने से उसके अनुरूप अपने को डालने से भी चित्त स्थिर होने लगता है विग्ण शान्त होने लगते है एक उपाय है स्वपन निद्राकाल में स्वपन का ग्यान अब लंबन करने वाला चित्त भी स्थिर हो जाता है पोज्य गुरू महराज का कहना था योगी कभी स्वपन नहीं देखता वह जो कुछ देखता है होनी देखता है भविश्य देखता है वह स्वपन में भी साधना की पकड़, क्लिष्ट और अक्लिष्ट वृत्ति का विकास कैसा है इसे देखता है निद्राकाल में जो द्रिश्य मिलता है भगवान से प्रसारित होता है सद्गुरू से मिलता है उसका अनुसरन करने वाला चित्व स्थिर्ता की और अग्रसर हो जाता है यथा अभिमत ध्याना द्वा जैसा अभिमत है इश्वर शर्णागती ओम के जब से अंतरायों का अंत चित्वृत्ति का शांत प्रवाहित होना समाधि की जाग्रिती चित्व का एकाग्र होना ऐसा कहीं से कुछ मिले उसे ध्यान में लेने से चित्वृत्ति स्वच्छ हो जाती है वातावरण को साधना के अनुरूप ढाल लेना आशय को बदल कर साधन के अनुकूल ढाल लेना यथा भिमत द्यान है एक बार अरजुन चिंतन रग था अकस्मात करण कोहरों में संगीत लहरी जंजना उठी उसने सिर उठा कर देखा तो उर्वशी खड़ी थी जो देव लोग की अपसरा नुरत्यांगना थी सभी उसके रूप पर मुगद हो जूम रहे थे किंतु अरजुन ने उसे इस नेहिल द्रिष्टी से मात्रिवत देखा शब्द रूप से मिलने वाले विकारों के स्थान पर अरजुन ने आशे बदल कर साधनानुकूल मात्रिवरत ध्यान किया पूच्जे महराज जी के संरक्षन में साधन रत एक महात्मा निराधार विचरण की अनुमती चाहते थे उनके बार-बार आग्रह करने पर महराज जी ने अन्मनस्क भाव से अनुमती दे दी वे महात्मा कुछ ही दूर आये होंगे छोटे बच्चे पाउं के बीच लकडी डाल कर घोडे का खेल खेल रहे थे अचानक एक लड़का एक पाउं उठा कर कूदते हुए कहने लगा लंगडा चीटा चला रिसाए नौ दिन में बीता भर जाए अस्ती कोस जमुना का तीर कै दिन में पहुचा वहवीर इतना सुनते ही उन महात्मा को अपशकुन होने लगा उन्होंने भगवान से निवेदन किया कि बच्चे तो खेल खेल में कुछ बोलते ही है इस पर हमें अपशकुन क्यों हो रहा है क्या वो मेरे लिए कह रहा है भगवान ने समाधान दिया कि हाँ तुम्हारी यही दशा है तुम्हारा वैराग्य लंगणा है योग रूपी यमुना दूर है तुम्हारी गति आसतन एक इंच प्रति दिन है अभी तुम्हारी ख्षमता नहीं है बस वे लोट आए महराज जी कहते थे हो भगवान जब कृपा करते हैं तो पेड़ से पौधे से पशु से पक्षी से मनुष्य से कहीं से भी प्रिणा कर सकते हैं बोल सकते हैं और पढ़ा देते हैं वे सर्वत्र हैं इसलिए सर्वत्र से बोल सकते हैं इस प्रकार साधना में जो सहायक हो उसी को आशय में ढाल कर ध्यान करते जाएं। ऐसा करने से चित्त स्वच्छ, निर्मल और स्थिर हो जाता है। भगवान दत ने चौबीस उदाहरणों से शिक्षद रह की। अजगर में भी उन्हें साधनों पयोगी एक गुन दृष्टिगत हो गया। उन्होंने देखा भारी भरकम अजगर के मुख के समीब कोई न कोई जीवजन्तु आही जाता जो उसका आहार बन जाता था। दत भगवान ने उससे सीखा कि साधु को उदर पोशण के लिए द्वार द्वार नहीं घूमना चाहिए। अजगर कोई गुरु नहीं था। किन्तु भगवान दत ने उससे भी सद गुरुओं की विद्या को उद्दीप्त करने वाला एक गुन आचरण में डाल लिया। इस प्रकार ध्यान करते करते योगी का मन परमाणों से लेकर परम महत्व के विशय पर एकागरता का अधिकार प्राप्त कर लेता है। उस समय अत्यंत सोक्ष्म परमाणों से लेकर बड़ी से बड़ी जिस किसी वस्तु में एक बार सुरत स्थिर हो गई चित वहां स्थिर रहेगा। यह योगी के जीते हुए चित की विशेष्टा है। अभ्यास करते करते जब साधक का चित भाली भाती इस्थित की योगिता प्राप्त कर लेता है। उस समय वह सोक्ष्मा ते शोक्ष्म पदार्थ से लेकर महांतम पदार्थ तक जहां चाहे तककाल स्थिर कर सकता है। गीता में भगवान कहते हैं। यथा दीपो निवातस्थो नेगंते सोपमास मृता वायु रहित स्थान में रखे हुए दीपक किलो जिस प्रकार सीधे उपर जाती है योगी के भली प्रकार ठैरे हुए चित्त की यही उपमा है ना उसके चित्त में भले उद्वेक पैदा होते हैं ना बुरे ना हृदे से उद्वेक पैदा हो ना वाहे वायु मंडल के संकल्प उसके भीतर प्रवेश कर पाएं यही योगी के जीते हुए इस्थिर्चित्त की परिभाशा है ऐसे चित्त में साधना का क्या स्वरूप है जिसकी क्लेष्ट अक्लेष्ट समस्त व्रित्याक्ष्ण हो गई है उसका चित्त ग्रहीता अर्थात साधत पुरुष्ट ग्रहन अर्थात अंतह करण की द्रिष्ट सुरत और ग्राह य ईश्वर एवं उसका नाम इत्यादि में उसी प्रकार तदाकार अर्थात तद्रूप हो जाता है जैसे उत्तम जाती की विशुद्ध स्वठिक मड़ी जिस वस्तु के समक्ष होती है वैसा ही रंगधारण कर लेती है ग्रहीता ग्रहन और ग्राह का बोध संप्रग्यात समाधी है जिसमें साधक को अपना एवं अपनी स्थिति का भान रहता है कि मैं कहा हूँ कैसा हूँ अब समाधी के अगले चरण पर प्रकाश डालते हैं तत्र शब्द आर्थ ग्यान विकल्पई है शंकीरण शवितर का समापत्ति है समापत्ति अर्थात सम प्रग्यात समाधियों में भी शब्द अर्थ और ग्यान इन तीनों के विकल्पों से संकीरण अर्थात मिश्रित चित्त का समाधान सवितर्क समाधी है संसार में तरह तरह के शब्द लोक सुनते ही रहते हैं उसका अर्थ लगाते हैं वस्तुओं का ज्यान भी प्राप्त करते हैं किन्तु उससे किसी की समाधी लगती दिखाई नहीं देती वस्तुत द्रश्टा और द्रिश्य के सैयोग से भगवान जो प्रेरणा देते हैं उसी का नाम शब्द है संत कबीर कहते हैं शब्दई मारा गिर पड़ा शब्द छुड़ाया राज जिन जिन शब्द विवे किया तिनके सर गयो काज जब शब्द पकड़ में आया साधग गिर पड़ा समर्पित हो गया मैं ज्यानी हूँ ध्यानी हूँ ऐसा अहंग खो गया शब्द में इतना बल है कि कोई राज्य सुख तिनके की तरह त्याग कर अलग हो गया और जिन जिन ने शब्द पर विवे किया तिनके सर गयो काज उनके कार्य की सिध्धी हो गई बेड़ा पार हो गया शब्द बिना शृति आंधरी कोई जिन्तन में मन लगाता है सुरत में स्वरूप पकड़ता है किन्तु उसके साथ निरीक्षक परीक्षक के रूप में शब्द नहीं मिलता भगवान निर्णे नहीं देते तो सुरत भी अंधी है शब्द बिना शुर्ति आंधरी कहो कहां लउं जाए द्वार न पाए शब्द का फिर फिर भट का खाए यदि शब्द का स्रोत नहीं मिला तो सुरत लगाने और योग साधने से कोई लाब नहीं जाने कहां ले जाकर पटक दे ये शब्द हैं भगवान के द्रश्टा स्वयम जो द्रिश्य प्रसारित करते हैं जिसका प्रयोजन पुरुष के लिए साधनों पयोगी भोग तथा मोक्ष प्रदान करना है वे द्रश्टा जैसा जैसा द्रिश्य प्रस्तुत करते हैं उसका नाम है शब्द चित शांत प्रवाहित है ऐसे में कैसा शब्द सुनाई दिखाई पड़ा उसका अर्थ और उसकी जानकारी इन तीनों के विकल्पों से संकीर्ण अर्थात मिली हुई चित्त की समाधी सवितर्क है यहाँ परमात्मा तो नहीं है लेकिन संप्रग्याद समाधी है किन्तु परमात्मा का विकल्प भाली प्रकार पुष्ट है कबीर कहते हैं शब्द सो प्रीती करे सो पावे इससे उन्नत समाधी की अवस्था निर्वितर्क है जिस पर प्रकाश डालते हैं शरूप शून्य वार्थो मात्र निरुभाशा निर्वितर्का जब चित्त का निज स्वरूप शून्य हो जाता है केवल लक्ष मात्र का ही आभास रह जाता है उस समय स्मृति परिशुधव। स्मृति भली प्रकार शुद्ध हो जाती है तब वे निर्वितर्क समाधी है न शब्ध है न अर्थ है न ज्ञान है चित्त का स्वरूप ही शून्य हो गया कौन शब्द सुने तथा कौन ज्ञान रखे लक्ष का आभास मात्र है उस समय स्मृति विशेश रूप से शुद्ध है यह निर्वितर्क समाधी की अवस्था है क्योंकि स्मृति और संसकार का एक ही स्वरूप होता है अब स्मृति पटल पर कोई संसकार अंकुरित नहीं होगा कैवल्यपाद के नवम सूत्र में महर्शी बताते है कि जाति अर्थात जन्म परिवर्तन देश और काल के लंबे अंतराल से भी संसकारों में परिवर्तन या विराम नहीं होता वे ठीक समय पर प्रकट होते हैं किन्तो यहां वे संसकार निर्मूल हो गए फिर भी संसकारों का बीज अभी बना हुआ है क्योंकि जित अभी जीवित है इससे उन्नत अवस्था पर प्रकाश डालते हैं एतया एव शविचारा निर्विचारा चा सोक छुम्बिसेया दे आख्याता इतया एव इसी से अर्थात पूरवोक्त सवितरक और निर्वितरक के वरनन से सविचार और निर्विचार समाधिका तथा सोक्षम विश्या 사धना की सोक्षम अवस्था का भी वरनन कर दिया गया है अब देखें इन समाधियों का परिणाम साधना के इन अतिसोक्ष्म अवस्थाओं में अलिंग पर्यवसानम प्रकृति की अतिसोक्ष्म परतों मूल प्रकृति परियंत भली प्रकार वशिकार हो जाता है अब प्रकृति भी उसे उद्वेलित नहीं कर सकती उपर्युक्त सवितर्क निर्वितर्क सविचार निर्विचार समाधिया निर्विकल्प होने पर भी निर्वीज नहीं है चित्त का बीज विद्यमान है इसलिए ये सब की सब सबीज समाधि ही है इन चार प्रकार की समाधियों में भी निर्विचार समाधि के निर्मल हो जाने पर निर्विचार वैशारदे अध्यात्म प्रशादः निर्विचार समाधि अत्यंत निर्मल होने पर योगी में अध्यात्म प्रसादः आत्मिक विभूतियां भली प्रकार प्रसारित हो जाती है सनातन पुरुष अजन्मा शाश्वत जिन विभूतियों वाला है वे सारी विभूतियां योगी को प्राप्त हो जाती है आत्मा का आधिपत्य इस्थापित हो जाता है आत्मिक विभूतियों का सारा प्रसाथ उसे प्राप्त हो जाता है अब कोई विभूति उससे अलग नहीं है उस समय योगी की बुद्धी रितम भरा होती है उस समय योगी की प्रग्या अर्थात बुद्धी रितम भरा अर्थात सत्य से संयुक्त हो जाती है अब वह परम तत्व परमात्मा को धारन करने की क्षमता वाली हो जाती है जब अद्ध्यात्म का प्रसाद मिल गया तो अब केवल परम चेतन को पाना मात्रशेष रहे गया यह बुद्धी साधार और बुद्धियों से अलग है इस पर कहते हैं शुरुतानुमानुप्रज्याभ्याम अनुविसेया विसेशार्थत्वात शुरुत अर्थात श्रमण किये हुए और अनुमान से होने वाली बुद्धि की अपेक्षा इस रितंभरा प्रग्या का विशय भिन्न है जिसका ग्यान शुत और अनुमान से नहीं होता उसकी जानकारी इस प्रग्या से होती है क्योंकि ये विशेश अर्थ वाली है विशेश पुरुष ईश्वर है उस अर्थ वाली है उसको ग्रहन करने के खुषमता वाली है इसलिए श्रवण और अनुमान से जो बुद्धी तयार होती है उसकी अपेक्षा ये बुद्धी अत्यंत परिमारजित है इस बुद्धी का विशय भिन्न है क्योंकि ये केवल प्रकृति से परे आत्मा अर्था द्रश्टा को धार्ण करने के खुषमता वाली है श्रुत केवल सुनने से कोई बुद्धी तयार नहीं होती श्रवणेंद्रिये में कोई ध्वनी टकराते ही स्पर्श, रूप, रस, इत्यादी, प्रत्येक के अभ्यास तथा अन्य जन्मों के संसकार स्मृति पटल पर उभरते ही अनुमान का सूत्रपात होने लगता है शुरत मन की द्रिष्टी है, यह भाला बुरा सब कुछ ग्रहण करती है, सुरती में इस फुरण के साथ ही अनुमान होने लगता है, किन्तु इस रितंबरा प्रग्या का इस्तर उससे उन्नत है यह पुरुष विशेश इश्वर को धारण करने की कुछमता वाली होती है, इसके महत्व पर पुना प्रकाश डालते हैं इस रितंबरा प्रग्या से उत्पन संसकार अन्य समस्त संसकारों का प्रतिबंधक होता है उन सब का निरोध कर देता है, इसके पश्चार प्रकृति बाधक नहीं रह जाती अब कोई संसकार प्राप्ति में बाधक नहीं होता रितंबरा प्रग्या से उत्पन संसकार भी जब शान्त हो जाता है उस समय सर्व निरोध के साथ निर्बीज समाधी हो जाती है रितंबरा प्रग्या के प्रभाव से जब अन्य समस्त संसकारों का अभाव हो जाता है उस से उत्पन संसकार इश्वर को धारण करनी के ख्षमता वाला हो जाता है वह इश्वर मिलकर इस संसकार को भी शान्त कर देता है इस प्रकार संसकारों के बीज का सर्वता अभाव हो जाने से इस अवस्था का नाम निर्बीज समाधी है इसी को कैवल्य पद, कैवल्य समाधी भी कहते हैं निश्कर्ष योग दर्शनकार महर्षि पतंजली ने इसके चार पादों में प्रथम पाद समाधी पाद में योग निरूपण के क्रम में बताया कि योग एक अनुशासन है अनुशासित किसे करें? उन्होंने बताया चित्त की वृत्तियों को वृत्तियों को अनुशासित कर ही लिया तो उसका क्या लाब है? महर्षि ने बताया उस समय दरश्टा की स्वरूप में स्थित हो जाती है क्या इसके पूर्व दरश्टा स्थित नहीं था? क्या द्रश्टा मलिन था महर्शी बताते हैं इसके पूर्व जैसा वृत्तियों का प्रवाहत था वही द्रश्टा का रूप था वृत्तियां अनंत है समस्त वृत्तियां दो प्रकार की होती है क्लिष्ट या अक्लिष्ट कुछ क्लेश प्रदान करती है और कुछ क्लेशों से मुक्ति दिलाती हैं। इन वृत्तियों को पाँच प्रकार से विभाजित किया गया है। प्रमाण, विपर्यय, विकल्प, निद्रा और स्मृति। प्रमाण वृत्तियों को संचालित करता है। प्रमाण के तीम भेट बताए गये। प्रत्यक्ष, आप्त पुरुषों के दर्शन तथा अनुमान। इन इंद्रियों के समक्ष कुछ भी प्रत्यक्ष हुआ। अनुमान लगा और वृत्ति गतिशील हो गई। यदि प्रमाण अविद्या जन्य मिला तो यह क्लिष्ट वृत्ति बन गई। आप्त पुरुषों का दर्शन और उनकी वाणी मिल गई तो वृत्ति अकलिष्ट हो गई। प्रमाण वृत्तियों को केवल संचालित करता है। प्रमाण पाते ही वृत्ति गतिशील हो उठती है। विपर्यय मिथ्या ग्यान है। अविद्या जन्य है। जिसमें मिथ्या ग्यान को ही जड़तावश ग्यान मान लिया जाता है। विकल्प शब्द के सहारे मिलने वाली जानकारी है। जिसमें वस्तु तो शुन्य है। किन्तु वस्तु का विकल्प पुष्ट होता जा रहा है। यह अनुभव से संचालित है। इसका नाम दैवी संपत भी है। किन्तु प्रमाण विपरीत मिल गया तो यह वित्ति क्लिष्ट हो सकती है। यदि प्रमाण इश्टोन मुखी मिल गया, तो विपर्य वित्ति भी अक्लिष्ट स्वभाव की हो जाएगी। वित्ति की चौथी अवस्था है निद्रा, जो न तो मिठ्या ग्यान की जड़ता से बंधी है, न अनुभव से ही संचालित है। अभव का आलंबन करने वाली यह वित्ति निद्रा है, जो न तो सजातिय संसकारों का अर्जन कर रही होती है, न विजातिय संसकारों का कभी इधर तो कभी उधर बहले बुरे का कुछ ग्यान ही नहीं पांचमा प्रकार है स्मृति समस्त विर्थियां स्मृति पटल पर अंकित रहती है आवसराने पर अंकुरित होती है स्मृति भी उस समय शुद्ध हो जाती है जब चित्त का निज स्वरूप शुद्ध हो जाए स्मृति परिशुद्धव स्वरूप शून्ये जब मात्र लक्ष का आभास रह जाए समाधी की उस अवस्था में वृत्तियां शान्त हो जाती है अनंत वृत्तियां इन्ही पाँच रूपों में घटती बढ़ती कार्य रूप लेती रहती है इन वृत्तियों का निरोध अभ्यास और वैराग्य द्वारा किया जा सकता है अभ्यास किसका करें? क्लेश कर्म विपाकाश यैर परा मिर्ष्टा पुरुष विशेश ईश्वर अभ्यास का आश्रय ईश्वर है उसका नाम प्रणव है ओम का जब करें और उस ईश्वर का द्यान धरें इससे अंतराय अर्थात विग्न शान्त हो जाएंगे नाम और रूप के अतिरिक्त जो हमें अभिमत है योग, चित्त वृत्तियों का निरोध जो साधन इस योग में अवरोध उत्पन न करते हों साधना में सहायक हों उनका भी अभ्यास किया जा सकता है ऐसे चार-पांच सहयोगी साधनों की चर्चा महर्षी न की मात्मा में त्यान के इंद्रित करना, आप्त पुरुषों के संसर्ग में रहना इत्यादे इस अभ्यास से चित्त स्वटिक मणी के समान निर्मल पारदर्शी हो जाता है प्रग्या रितम भरा हो जाती है विशीश पुरुष ईश्वर को धारन करने वाली हो जाती है अम्रित्पद का बोध कराकर उसकी प्राप्ति और उसमें स्थिति दिलाकर प्रग्या जन्य संसकार भी शान्त हो जाता है यही कैवल्य है अम्रित्पद है जहां मृत्यु का समावेश नहीं सदा रहने वाला सुख सदा रहने वाली शान्ति और सदा रहने वाला जीवन है इसके साथ ही प्रथमपाद समाधिपाद पूर्ण होता है हर्यों तत्सत ओम श्री परमात्मने नम विती अध्याए साधन पाद प्रथम अध्याए में योग दर्शनकार महर्षि पतंजली ने अभ्यास और वैराग्य से साधना का आरंभ बताया धैर्य पूर्वक इनके सतत अभ्यास द्वारा चित्त वृत्तियं शांत हो जाती है उन्होंने स्पष्ट किया कि अभ्यास किसका करे इश्वर का स्वरूप बताया जो क्लेश और कर्मों से अत्यंत परे है वै इश्वर गुरूं का भी गुरू है उस इश्वर में सरवग्यता का सहज बीच है उसका नाम प्रणव है उस ओम का जब करे इश्वर का चिंतन करे इससे योग मार्ग के विग्ण शांत होंगे आप समाधि की और अग्रसर होते जाएंगे उन्होंने समाधि के सहयोगी साधनों का उलेख किया स्वप्न से सहयोग आप्त पुरुषों की रहनी और उनके दर्शन से सहयोग लेने का निर्देश दिया योग का अनुष्ठान जो आपको अभिमत है उसके अनुकूल आशय बदल लेने की सम्मती दी फिर भी ध्यान जमता नहीं निरंतर अभ्यास होता नहीं नाम रूप में चित्त टिकता नहीं अते इस द्वितीय अध्याय साधन पाद में संपूर्ण साधन विधी प्रस्तुत करते हैं जिसमें योग के आठ अंगों का वरणन लोक विश्रुत है सर्वप्रथम महर्शी बतलाते हैं कि साधन आरंभ कहां से होता है तप स्वाध्याय और इश्वर्ण प्रणिधान अर्थात शरणा गति से योग की क्रिया आरंभ होती है गत अध्याय में महर्शी ने एक इश्वर का स्वरूप एक इश्वर की शरण और उसके नाम का जप बताया अब प्रस्तुत अध्याय में वे कहते हैं कि मन सहित इंद्रियों को इश्ट के अनुरूप ढालना तप है मैं लगा पाया हूँ आप्त पुरुषों की वाणी के अनुरूप मैं कितना ढ़ल पाया हूँ अभी कितनी तुरुटियां है इस प्रकार स्वयम का अध्ययन करते हुए साधना में अग्रसर होना स्वाध्याय है इश्वर प्रडिधान अर्थात एक इश्वर के प्रति मन कर्म वचन से समर्पन बस इतना करते ही योग क्रिया आरंभ हो जाती है इस क्रिया योग की आवशक्ता ही क्या है इस पर कहते हैं समाधि भाव नार्था हा ख्लेश तनू कर्डार थश्चा इन क्रियाओं से समाधि के प्रतिशद्धा भावना स्थिर हो जाती है तथा क्लेश ख्षीण होकर बलहीन हो जाती है जिन क्लेशों को ख्षीण होना है वे कौन कौन से है अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेश और अभिनिवेश ये पाँच क्लेश है ये पाँचों क्लेश ही, जीव मात्र को संसार चक्र में घुमाने वाले महा दुख दायक है यही जन्म मृत्यों के कारण है, किन्तो इनमें भी प्रधान है अविद्या अविद्या छेत्र मुत्रेशाम प्रसुप्त तनु विच्छिनो दाराणाम अविद्या परवर्ती चार क्लेशों अस्मिता, राग, द्वेश तथा अभी निवेश का उत्पादक छेत्र है ये कलेश प्रसुप्त, तनु विच्छिन और उदार इस प्रकार चार अवस्थाओं में रहते हैं अस्मितादी सभी कलेशों का कारण अविद्या है ये चारों अविद्या से ही जागृत होते हैं ये चारों मिट भी जाएं, अविद्या बनी रहीगी यही संत कबीर के प्रस्तुत भजन में भी है पाँच सखी पाँचो गुनवन्ती पाँच में सर्बस एकई जनी बलम संग सोई गई पाँचों जनी कलेश जब अपना कार्य नहीं करते वह उनकी प्रसुप्त अवस्था है इसका ये अर्थ नहीं है कि वे हैं ही नहीं वे हैं किंतु क्रियाशील नहीं है ओदीपन पाने पर वे क्रियाशील हो सकते हैं उदाहरन के लिए देवर्शी नारद हिमाले की कंदरा में तब करने लगे हरी के स्मरन मात्र से एक स्थान पर दो घड़ी से अधिक नरुक पाने वाले दक्ष के श्राप की गति कुन्ठित हो गई तपस्या से इंदर विचलित हो उठे उन्होंने मुनी को तपस्या से विरत करने के लिए अपसराओं को प्रेरित किया किन्तु काम कला कच मुनी ही नभ्यापी, देवर्शी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, काम ने उपाधी भी देडाली, कि आप जितेंद्रिय हैं, मनु निग्रही हैं, ऐसा नहीं था, कि उन्होंने काम को सदा सदा के लिए जीत लिया था, वे विकार प्रसुप्त था, शील निधिराजा की सुंदर नगरी, सुंदर नरनारी, तथा सुंदरी राजकन्या और उसकी हस्त रिखा देखते ही प्रसुप्त विकार जाग्रित हो गया, वे कहीं गया नहीं था, सुप्त था, इस प्रकार कलेश कभी प्रसुप्त रहते हैं, कभी योग साधन के फल स्वरूप उनका प्रभाव खीन अर्थात तनु हो जाता है योग साधना द्वारा शनह शनह उनकी प्रभावोत पादक्ता का खरास हो जाता है तब यहींद शक्ति वाले क्लेश अर्थात तनु कहलाते है उन क्लेशों का जितना प्रभाव विशई लोगों पर पढ़ता है उतना प्रभाव वे साधुकों पर नहीं डाल पाते क्लेशों की विच्छिन अवस्था तब होती है जब दूसरे क्लेश क्रियाशील रहते हैं जैसे कोई राग से आप प्लावित है तो उस समय उसमें द्वेश दिखाई नहीं देता वे विच्छिन नहीं वे कहीं गया नहीं है किन्त उस समय ऐसा आभास होता है मानो दूसरे क्लेश हैं ही नहीं जिस समय कोई क्लेश अपना कारे पूर्णता कर रहा हो वह उस क्लेश की उदार अवस्ता है जो भोग में आकर शान्त होने वाला है यही उसकी उदारता है इन सभी क्लेशों का मूल कारण जिस अविद्या को इस सूत्र में कहा गया उसका स्वरूप क्या है अनित्या सुच दुखा अनात्मसु नित्य सुच सुखा अत्मख्या तिरा विद्या अनित्य अपवित्र दुख तथा अनात्मा में क्रमशह नित्य पवित्र सुख और आत्मभाव की प्रतीति अविद्या है सत्य वस्तु है आत्मा मिथ्या जगत पसार सत्य अर्थात नित्य एकरस द्रश्टा पुरुष संसार में शरीर और शरीरों के संबंध अनित्य है इस अनित्य संसार को नित्य मान बैठना अविद्या है इसी प्रकार जो अपवित्र है अंततह दुखों का ही कारण है उसे पवित्र मानना उसी में सुख की अनभूती करना अविद्या है संत कबीर की साथी में है जूटे सुख को सुख कहे मानत है मनमोद जगत चबैना काल का कुछ मुख में कुछ गोद भगवान श्री कृष्ण गीता में कहा अर्जुन आत्मा ही सत्य है और समस्त भूता दिकूं के शरीर नाश्वान है इनका अस्तित्व नहीं है यह सब अनात्मा है फिर भी शरीरों को आत्मा मानना अविद्या है यही सब दुख के कारण है फिर भी उसी सांसारिक वातावरण में एश्वर्य और सुख की मान्यताएं गड़ लेना अविद्या है साराशुता जो परमात्मा नहीं है उसी को भगवान माने हुए लोग बैठे है इस प्रकार अनित्य को नित्य अपवित्र को पवित्र दुख को सुख और अनात्मा को आत्मा मानना उसमें व्यस्त रहने का नाम ही अविद्या है अब शेश क्लेशों में अस्मिता का स्वरूप बतलाते हैं द्रिक दर्शन सक्तियों रेकात्मते वास्मिता द्रिक शक्ति और दर्शन शक्ति इन दोनों का एक रूप सा हो जाना अस्मिता है द्रिक शक्ति अर्थात द्रष्टा, पुरुष तथा दर्शन शक्ति अर्थात मन, बुद्धि, चित्त और इंद्रियां जिन उपकरणों पर द्रिश्य उभरते हैं इन दोनों की एक रूप ता अस्मिता है द्रश्टा चेतन है और उपकरन जड़। द्रश्टा अपने को मन बुद्धि चित इत्यादि मान बैठता है। जड़ चेतन है ग्रंथी परी गई जदप मिर्शा छूटत कठी नई। चेतन का जड़ के साथ यही मिश्ण अस्मिता नाम क्लेश है। अब देखें राग। सुख की प्रतीति के पीछे दौड़ने वाले मन के स्वभाव को राग कहते हैं। जिस किसी वस्तु में सुख की प्रतीति होती है। तुरंत उससे लगाव हो जाता है। यह भी एक क्लेश है। अनुकूल पदार्थों में सुख की प्रतीति तथा उसे सदेव भोगने की आकांशा आ सकती है। यही राग है। यह राग नामक क्लेश सुख की प्रतीति के साथ साथ रहने वाला कहा जाता है। इसी प्रकार द्वेश का स्वरूप देखें। द्वेश नामक क्लेश है। दुख के पीछे रहने वाली प्रतीति द्वेश है। गीता में भागवान श्री क्रश्न कहते हैं। इंद्री यस्ये इंद्री यस्यार्थे राग द्वेश व्यवस्थितव तयोर्न वशमा अगच्चे तव यस्य परिपंथिनव। इंद्रीयों और इंद्रीयों के भोगों में राग और द्वेश निवास करते हैं। साधन पत के ये दुरजय शत्रु है। इनके वश्य में नहीं आना चाहिए। राग और द्वेश इंद्रीयों और भोगों के टकराव से होते हैं। भोग अनुकूल मिला तो राग तथा प्रतिकूल मिल गया तो द्वेश का भावपन अपने लगता है। साधक पो इनसे सतर्क रहना चाहिए। अब अन्तिम क्लेश अभिनिवेश का स्वरूप बताते हैं। स्वरसवाही विदसोपी तथा रूढ़ो भिनिवेश हा। पूर्व निवास के प्रतिममत्व अभिनिवेश है। जो मुणों की ही भाति विवेक शील पुरुषों में भी परमपरागत स्वभाव से विद्यमान है। जहां हम पहले निवास करते थे। उसके प्रतिक्हिंचाव आकरशन अभिनिवेश है। यह स्वर में प्रवाहित होकर जन्म जन्मांतरों तक पीछा करता है। सांसारिक निवास हमारा घर नहीं है। इसे हमने अपना मान भर रखा है। तवन घर चे किहे रे भाई तोहरा आवा गमन मिटी जाई। कह कबीर निज घर चलो जहां काल नहीं जाए। गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। अर्जुन इश्वर हसर्व भूता नाम हृद्येश ये अर्जुन तिष्ठति। इश्वर समस्त भूत प्राणियों के हृदय में निवास करता है। उस हृदय स्थित इश्वर की शरण जाओ। मान लें किसी ने पूर्वा ग्रह त्यागा और शरण चला ही गया। तो उससे लाब। भगवान कहते हैं तत प्रसादात परा शांतिम स्थानम प्राप्सियसी शाश्वतम। उसके कृपा प्रसाद से तुम परमशांती प्राप्त कर लोगे और उस निवास स्थान को पा जाओगे जो शाश्वत है। यही है आपका घर जहां आपका जीवन सदैव रहेगा, निवास रहेगा। साधक को इस अभिनिवेश से सतर्क रहना चाहिए। अगले पल प्राप्ती होनी है किन्तु एक पल पूर्व तक ये अभिनिवेश पीछा करता है। पूज्य गुर्देव को विचरण काल में मदवापुर में चातुर मास्य करने का निर्देश भगवान से मिला था। वहां महराज सायंकाल विचरण में निकलते थे। एक ग्रिय के समीख पहुँचने पर मन में आकर्शन होने लगा कि घर में घुस जाएं। मानो यह अपना ही घर हो। दो-तीन बार ऐसा ही आकर्शन होने पर आपने इश्ट से जानना चाहा कि ऐसा क्यूं होता है। भगवान ने बताया कि पिछले जन्म में दो-धाई महीने इस घर में जन्म लेकर रहने का संसकार पीछा कर रहा है। आपको जन्म देने वाली माताजी अभी जीवित है। महराज जी ने भक्तों से जानना चाहा कि उस घर में क्या किसी दो ढ़ाई महीने के बच्चे का देहान्त हुआ है गाउं में चर्चा हुई वे व्रिद्धा मा महराज जी के पास आई रो रो कर उस पुत्र के गुणों का वरणन कर रही थी किंदु महराज जी ने आनुभाव में प्राप्त संकेतों को प्रकाशित नहीं किया जीव प्रकृति में जहां जहां भी रहता आया है पूर्व निवास का आकर्शन उसे खींचता रहता है चित्त वृत्त शांत प्रवाहित होने पर निर्बीज समाधी की अवस्था में यह कलेश भी शांत हो जाता है केवल अविद्या जीवित रहती है बीज के शांत होने पर वह भी शांत हो जाता है कुछ लोग आत्मा के निवास शरीर में ममत्व और मरण भहे को अभी निवेश कहते हैं किन्तु ऐसा कुछ नहीं है जीव विभिन शरीरों की यात्रा ही तो करता चला आ रहा है किस-किस शरीर के प्रति ममत्व रखेगा भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं अर्जुन तु पंडितों जैसी बाते करता भर है किन्तु पंडित जन जिनके प्राण चले गए और जिनके प्राण नहीं गए उन सब के लिए शोक नहीं करते शरीर में जैसे बाल्य, कैशोर, युवा, प्राओध और व्रिद्धा वस्थाय आती है ऐसे ही अन्य शरीरों का परिवर्तन है इसमें धीर पुरुष कभी मोहित नहीं होते योग साधना में महापुरुषों ने यह भै छोड़ कर ही प्रवेश लिया है किन्तु जीव जहां अब तक जीवित रहा है उस पूर्व निवास के प्रतिस्वाभाविक खिंचाव अंतिम संसकार तक पीछा करता है और मूढों की भाति विवेक्षील व्यक्तियों में भी पाया जाता है क्रिया योग से सुक्ष्मा वस्था को प्राप्त वे क्लेश आत्मपत के विरोधी विकारों को ही प्रसव उत्पन्न करने वाले है इसलिए हे याह नश्ट करने योग्य है क्लेशों से विपरीत परिणाम प्राप्त करने का उपाय क्या है इस पर कहते हैं क्लेश से सैंयुक्त वृत्तियां ध्यान द्वारा नाश करने योग्य है अर्थात क्लेशों के निरसन के लिए ध्यान धरना है ध्यान की विधि तीसरे पाद के द्वतिय सूत्र में द्रश्टव्य है जहां कहा गया है कि अभ्यास में चित्त को जहां लगाया जाए वहां वृत्ति का एक रस चलना और चाटन न होना ध्यान है ध्यान द्वारा इन क्लेशों को मिटाना ही होगा क्योंकि ये शुभा शुभ संसकार दुख के ही कारण है क्लेश मूला कर्माशयों द्रश्टा द्रश्ट जन्ल वेदनी यहा क्लेश का मूल जब तक विद्यमान है तब तक कर्म संसकारों का समुदाए द्रिश्ट अर्थात वर्तमान में तथा अद्रिश्ट अर्थात भविष्य में होने वाले दोनों ही प्रकार के जन्मों में भोगा जाने वाला है उन भोगों का स्वरूप क्या होगा वे किस रूप में प्रकट होते हैं क्लेश रूपी मूल विद्यमान रहने तक तद्विपाका उस कर्म संसकार के संग्रह का परिणाम जन्म पुनर जन्म आयू और भोग होता ही रहता है परिणाम के स्वरूप को अधिक स्पष्ट करते हैं वे जन्म आयू और भोग हर और शोक रूपी फल देने वाले होते हैं क्योंकि उनके कारण दो हैं पुन्य कर्म और पाप कर्म पूरुनत्व की ओर ले जाने वाले कर्म पुन्य कर्म है तथा पतोन मुख कर्म पाप कर्म है पुन्य कर्म अकलिष्ट वृत्ति से संचालित कर्म जन्म आयू और भोगों में हर्श प्रदान करते हैं इसी तरह पाप कर्म कलिष्ट वृत्ति से संचालित कर्म जन्म आयू और भोगों के रूप में परितात प्रदान करते हैं विवेकियों के लिए सुख की त्रिष्टा भी दुख ही है परिणाम ताप संसकार दुख हैर गुण वृत्त विरोधाच दुख में व सर्वं विवेकिना परिणाम दुख ताप दुख और संसकार दुख सब में विद्यमान रहने के कारण एवं तीनों गुणों की वृत्तियों में परस पर विरोध होने के कारण विवेकियों के लिए सब कर्म फल दुख रूप ही हैं प्रत्येक कर्मफल भोग काल के उपरांत परिणाम दुख प्रदान करता है। आज हर्ष भले मान ले। कल इसमें संशलिष्ट दुख भी आएगा। उसके पास अधित भोग हैं, हमारे पास कम क्यूं। ऐसी भावना ताप दुख कही जाती है। कभी कभी नचाहता हुआ भी हटात दुख को प्राप्त हो जाता है। यह संसकार दुख है। गुण वृत्ति विरोधाच्य, सत, रज, तम, तीनों गुणों के स्वभाव में विरोध होने के कारण परसपर विरोधी परिणाम प्रदान करती है। सात्व की वृत्ति प्रकाश की और ले जाती है, जबकि तामसी वृत्ति अंधकार की और प्रवृत्त करती है। इस प्रकार, एक ही परिणाम के भोग में दूसरी गुण वृत्ति बाधक बन जाती है। इसी लिए विवे की पुरुष के लिए सभी कर्म फल भोग दुख रूप ही हैं अता इन क्लेशों को नश्ट कर देना चाहिए भगवान श्री कृष्ण गीता में कहा है विशये इंद्रिय सैयोंगाद यत्त दग्रे मृतो पमं परिणामे विशमिव तत्सुखं राजसं स्मृतं जो सुख विशय और इंद्रियों के सैयोग से होता है वह यद्यपी भोग काल में अम्रित के सद्रिश भासता है परंतु परिणाम में विश के सद्रिश है इसलिए वैसुख राजस कहा जाता है उपर युक्त वरणन से सपष्ट है के जन्म आयू और भोग रूपी सभी कर्म विपाक दुख रूप ही है इसलिए उसका मूल सहित उच्छेद करना मनुष्य का कर्तव्य है अब कल की बात बना ले रे जो बीती बीत गई दुनिया की रीती है कर्मों के दुख रूप फल का जो अंश व्यतीत हो गया वह तो बीत ही गया कुछ अंश वर्तमान में भोगने में आ रहा है किन्तु जो दुख अभी आया नहीं है अनागत है आने वाला है वह दुख हे आये नश्ट करने योग्य है प्रश्ण उठता है कि नश्ट कैसी करें उसकी विदी क्या है द्रश्ट्र द्रश्योह संयोग हे यहे तुह द्रश्टा और द्रश्य का संयोग हे यह का कार अर्थात उपाए है पहले द्रश्य का स्वरूब बताते है प्रकाश क्रिया इस्थित सेलम भूतें द्रिया आत्मकम भोगाप वर्गारुथम द्रिश्यम प्रकाश क्रिया और स्थिती जिसका स्वभाव है भूत और इंद्रिया जिसका प्रकट स्वरूब है पुरुष के लिए भोग और मोक्ष का संपादन करना ही जिसका प्रयोजन है ऐसा वहद्रिश्य है प्रकाश एक परमात्मा में है प्रकृति में अंधकार है इश्वरिय प्रकाश आत्मस्वरूब की ओर ले जाना प्रकाश का बोध कराना उसके लिए क्रियाशील करना योग साधना में लगाना प्रवृत्य करना और स्थिती दिलाना द्रिश्य का यही प्रयोजन है भूत और इंद्रियों जिसका प्रकट स्वरूप है, जो कुछ भी स्रिष्टी में दिखाई देता है, भूत है, भूत और इंद्रियों द्वारा उसको ग्रहल किया जाता है, पुरुष के लिए भोग और मुक्ति का संपादन करना ही जिसका प्रयोजन है, यह भोग सांसारिक नहीं है, इष्टान भोगान हिक्वो देवा, इष्ट संबंधी भोग देना दृष्य की विशेष्टा है, जो भोग आपको अभीष्ट है, उसके संपादन में क्या-क्या चाहिए, वह सुविधा प्रदान करना दृष्य का कार्य है, भागवान का भोजन यही है, भोगता यग्य तप साम सर्वलोक महेश्वरम, यग्य तप स्वाध्याय इत्यादी जो भी इष्टोन मुखी साधन है, उन्हें मैं खाता हूँ, यही भागवान का भोजन है, अस्तु, पुरुष्य के लिए साधनों पयोगी भोगों की व्यवस्था करना, तथा अंत में मुक्ति क भाली प्रकार संपादन करना, मुक्ति परियंत दूरी तै करा देना, जिसका प्रयोजन है, वह द्रिश्य है, यदि प्रकृती ही द्रिश्य होती, तो मुक्ष देती, प्रकृती तो संसार में फसाने वाली है, उसी से तो हमें मुक्ति पाना है, यहां, द्रिश्य, प्रकाश, क्रिया और स्थिति जिसका स्वभाव है वह द्रिश्य है। भूत और इंद्रियां जिसका प्रकट स्वरूप है वह द्रिश्य है। अनुभव में इन भूतों में से जीव जगत से कुछ भी द्रिश्य आ सकता है जिसे इंद्रियां ग्रहल करती है। यग्य तप इत्यादि साधन जुटाना और मुक्टि परियंत दूरी तए कराना जिसका प्रयोजन है वह दृष्य है। उस प्रसारण सूत्र का नाम शब्द है। द्रिश्य मुक्ति का संपादन कैसे करता है। इस पर कहते हैं। विशेशा विशेश लिंग मात्र लिंगानी गुण परवानी। विशेश, अविशेश, लिंग मात्र और अलिंग, गुण परवानी, गुण भेद से इन चार विधी उंसे द्रिश्य चलता है। विशेश परमात्मा है। पुरुष विशेश ईश्वर, विशेश का बोध कराना अविशेश अर्थात प्रकृति का आवरण घना हो रहा है। सचेत हो जाओ, अभ्यास बढ़ाओ, विशेश ईश्वरी आलोक का बोध कराना की बढ़ते रहो साधना ठीक है। लिंग मात्र, स्वरूप, प्रकट कर समझना, अलिंग, अद्रिश्य रूप से समझाना, जैसे अंग स्पंदन, आकाशवाणी या अद्रिश्य संकेत से भगवान समझाते रहते हैं, कोई द्रिश्य नहीं रहता और अनुभव मिलता रहता है। गुणों के दबाव के अनुसार ये द्रिश्य चलते हैं। प्रामचरित मानस में है, जगु पेखन तुम देख नहारे, विधि हरी संभु नचाव नहारे, तेउन जान ही मरमु तुम्हारा, और तुम्हाही को जान नहारा। जगद्रिश्य है, आप देखने वाले हैं। विधि परमात्मा की प्रशक्ति जिससे साधना जाग्रित होती है। हरी जो भरण पोशन करता है। शंभु जो शुब अशुब संगल्पों का संगहार कर स्थिति प्रदान करते हैं। इनको नचानेवाले, इनसे संचालित करनेवाले स्वयमﹹभवान है। वह संचालित तो होते हैं, किन्तु ईश्वरिय रहस से वे भी नहीं जानते। अन्य कोई क्या जानेगा अर्थात भागवान रथी होते हैं संचालन करते हैं अब द्रश्टा का स्वरूप बताते हैं द्रश्टा द्रश्मात्रह सुध्धोपि प्रत्ययानुपस्याः चेतन मात्र ज्ञान स्वरूप द्रश्टा आत्मा यद्यपि स्वभाव से सर्वता शुद्ध है निर्विकार है फिर भी बुद्धी वृत्ति के अनुरूप देखने वाला है बुद्धी में जैसी वृत्ति है वैसा ही उसका स्वरूप है द्रश्टा देखकर करता क्या है उस द्रश्य का स्वरूप द्रश्टा के लिए ही है जो द्रश्य पुरुष के लिए भोग एवं अपवर्ग की व्यवस्था करता है उस द्रश्य का उप्योग उस द्रश्टा के लिए ही है जिसका भोग और अपवर्ग रूपी कारिय पूर्ण हो गया उस पुरुष के लिए नाश को प्राप्त हुआ वह द्रश्य नष्ट नहीं होता उसके लिए अब द्रश्य की आवशक्ता न रह जाने पर भी अन्यसाधारन लोगों के लिए उसका उप्योग है यही महापुरुष सद्गुरु होते हैं उनके पास दूसरों में द्रश्टा द्रश्य संयोग प्रसारित करने की जागरती रहती है दूसरों के लिए द्रश्य का उप्योग है महापुरुष के लिए कोई प्रयोजन नहीं रहता एक बार पूछे गुर्देव भागवान को दृष्ष मिला कि एक ब्रष्ट योगी आ रहे हैं उनका मार्ग दर्शन करें दिन भर की प्रतीक्षा के पश्चात अततह वे आए यही हम लोगों के सतीर्थ अग्रज और महराज जी के प्रथम शिर्षे हुए उस दृष्षे का उन महापुरुष के लिए कोई उपियोग नहीं है किन्तु जाग्रिती की यह प्रशक्ति उनमें अन्य लोगों के कल्यान के लिए विद्यमान रहती है पूज्य महराज जी कहा करते थे भजन की जाग्रिती एक ऐसी विद्या है कि लिखने पढ़ने सुनने से नहीं आती वाणी सिवे कहने में नहीं आती वह तो किसी अनुभवी सत्गुरु के द्वारा किसी-किसी अधिकारी के घृदे में जाग्रत हो जाया करती है अता साधारन लोगों के कल्यान के लिए उस द्रिश्य का उपयोग है अब द्रिश्य और द्रश्टा के सैयोग का स्वरूब बतलाते हैं स्वस्वामि सक्त्योह स्वरूप अपलब्धि है तुह सैयोग है स्वशक्ति जो मुक्ति का संपादन करती है अर्थार द्रिश्य और स्वामि शक्ति अर्थार पुरुष इन दोनों का मिलन और कार्य करने लग जाना जो स्वरूप प्राप्ति का कारण है वह सैयोग है द्रिश्य और द्रश्टा स्वशक्ति और स्वामि शक्ति कार्य करने लगे यही है सैयोग इसी से भजन जाग्रित होता है सैयोग की आविशक्ता क्यूं पड़ी इस सैयोग का कारण अविद्या है अविद्या के मिटने के साथ ही सैयोग भी मिट जाता है मिटी तो अविद्या सैयोग क्यों मिट गया इसका कारण भी अविद्या ही है न ये होती न द्रश्टा को द्रिश्य समझाना पड़ता द्रिश्य ने अपवर्ग की व्यवस्था कर दी तो कृतार्थ महापुरुष के लिए न तो द्रिश्य की आवशक्ता है न संयोग की उपयोगिता उस अविद्या के अभव में संयोग का अभव हो जाता है यही हान पुनर जनमादी के कारण भूत वर्तमान और भविश्य में आने वाले दुखों का अत्यंत अभव है वही चेतनात्मा का कैवल्य पद है अम्रितमय अविनाशी पद है यह कैवल्य पद कैसा है दुखों का अत्यंत अभव हान कब हो जाता है विवेक ख्यातिर विपलवा हानों पाया हा। निश्चल और निर्दोश विवेक ज्ञान युक्त हान तुखों के अत्यंत अंत का उपाय है। विवेक ख्याति उस अवस्था का नाम है जब विवेक अपना परणाम देने की अवस्था पार कर परणाम दे चुका हो। विवेक ख्याति हान का उपाय हैं, उस अविद्या के अभाव से सैयोग का अभाव हो जाता है। फिर अब भगवान किसे समझाएं, किसे पढ़ाएं, अता, वह संयोग उस महापुरुष के लिए नश्ट हो जाता है, वही हान है, क्योंकि अब न उसके लिए बंधन है, न मुक्ति का संपादन शेश है, पुनरजनमादि दुखों का अभाव हान है, वही इस चेतनात्मा का क वल्य है, निश्चल, निर्दोष, विवेग ख्याति अपनी पराकाश्ठा पर है, यही हानों पाए, दुख मुक्ति का उपाए है, उस समय उस विवेग ख्याति ज्ञान के साथ अवस्थाए होती है, सातों भगवत पत की साथ भूमिकाये है, महर्षी ने तो इनका नामुलेख नहीं किया, किन्तु अन्यान्य ग्रंथों में इन्हें शुभेच्छा, सुविचारणा, तनुमानसी, सत्वापत्ति, असंसक्ति, पदार्थ भावना और तुर्यगा कहा गया है, यह विवेग ख्याति कब प्राप्त होती है, इस पर कहते हैं, योगांगा अनुष्ठानान, अशुद्धिक्छे, ग्यान देप्तिरा विवेक ख्याति है, योग के विभिन अंगों के अनुष्ठान से अशुद्धिका नाश होने पर ग्यान का प्रकाश विवेक ख्याति परियंत्व हो जाता है, ग्यान आरंभ में है, मध्य स्तर का है और उन्नत भी है, ख्याति अर्थात ग्यान भी अपने पूर्ण प्रकाश का अंतिम लक्ष द दे चुका है, वै है विवेक ख्याति, इसके पश्चात रह जाता है, कैवल्य पद्व, किन्तु इन सभी लक्षों की प्राप्ति के लिए योग के अंगों का अनुष्ठान ही एक माध्यम है, अब योग क्या है, इसके कितने अंग हैं? यम नियम आसन प्राणायाम, प्रत्याहार धार्णा ध्यान, समाधयोष्ठा वंगानी योग के आठ अंग हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धार्णा, ध्यान और समाधि इन में योग के प्रत्थम अंग यम का वरणन करते हैं अहिनसा, सत्यास्ते ब्रमचर्या, परिग्रहा यमाहा अहिनसा, सत्य, अस्ते, ब्रमचर्य और अपरिग्रह ये पांच यम हैं आत्म रमण अहिंसा है सत्य एक मात्र आत्मा की प्राप्ति का प्रयत्न सत्याचरण है इश्ट के समक्ष निश्कपट भाव अस्तेय है मन सहित इंद्रियों का ब्रम्हाचरण में प्रवाहित होना ब्रम्हचर्य है विजाती ये संस्कारों के संग्रह से बचना अपरी ग्रह है इन यमों की विशेष्टा बताते हैं जाती देश काल समयान वक्षिन्नाह सार्वभावमा महाव्रतम उपर युक्त यम जाती देश काल और समय अर्थात निमित्त की सीमा से बाधित न होने पर सार्वभावम महाव्रत हो जाते हैं चित्त की वृत्यों का एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन जाती अर्थात जन्म है मनुष्य वैसा ही है जैसा उसके चित्त वृत्य का प्रवाह है जिसमें निम्न अवस्था से उन्नत अवस्थाओं का क्रम आता रहता है। काक भुषुन्डी को अजगर का तन मिला। कव्वे का शरीर मिला। जडभारत को म्रिग का शरीर मिला। भगवान बुद्ध। पिछले सैकुणों जन्मों में विभिन्न योनियों में थे। उन सब में यमों का पालन होता रहा। इस तरहे देश में अर्थात नाम, रूप या योग के किसी अंग में जहां चाहे मन को लगा ले। काल अर्थात इतने ही समय में मन लगता है। ब्राम वेला में मन ठीक लगता है। दूसरे समय में नहीं लगता। छोटे मोटे निमित्तों अर्थात जैसे किसी अवसर विशेश पर हिंसा नहीं करेंगे या इन तेथियों में ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे इस प्रकार की शर्तें इनसे यम बाधित नहीं होते। हर समय जब चाहे जहां चाहे निरंतर इन यमों के पालन में मन लगे उस समय ये यम सार्व भाउम हो जाते हैं। सभी योनियों, अर्थात भूमियों में, सभी समय में, सभी अवस्थाओं में, सभी देशों में, सभी निमित्तों में, अबाद रूप से जब इनका आचरन होने लगता है, तब यह महाव्रत कहलाते हैं। यमों का वरणन कर अब नियमों का वरणन करते हैं। सौच संतोष तपह स्वाध्याय शर्प्रणिधानानी नियमाः शौच संतोष तप स्वाध्याय और इश्वर शर्णागति इन पांचों का नाम नियम है यम और नियमों के पालन में विरोधी संकल्प आते रहते हैं विरोधी संकल्पों का परिहार कैसे करें विरोधी भाव उठने पर उनके प्रतिरोधी अर्थात प्रतिपक्षी विचारों का बार बार चिंतन करना चाहिए प्रतिपक्षी विचारों का चिंतन कैसे करें बितर काहिन सादयह क्रतकारिता नुमोदिता लोगो क्रोध मोः पुर्वका म्रेदुमध्याधि मात्रा दुखा ग्यानानन तो फ़ला इतिप्रतिपक्षो भावनम् यम नियमों के पालन के समय उनके विरोधी भावाते हैं जैसे सत्य के स्थान पर असत्य अस्तेय के स्थान पर चोरी ब्रह्मचर्य की जगए वासना अपरी ग्रह में संग्रह शौच की जगए अशुद्धी ये विरोधी भावाते हैं इन्हें वितर्क विरोधी तर्क कहा जाता है ये तीन प्रकार के होते हैं कृत कारित और अनुमोदित अर्थात स्वयम किये हुए दूसरों से करवाए हुए तथा अनुमोदन किये हुए विरोधी विचार क्यूं आते हैं इसका कारण लोभ ग्रोध और मोह हैं इनसे प्रेरित होकर मनुष्य तपस्या में लापरवाही करने लगता है इनसे प्रेरित वितर्क की मात्रा किसी में अल्प किसी में मध्यम तथा किसी किसी को अत्यधिक प्रभावित करती है इन वितर्कों के प्रतिपक्षी विचारों की भावना करनी चाहिए कि वितर्क के भाव दुख और अज्ञान रूपी अनंत फल देने वाले हैं ये पुना नरक की और पतन की और ले जाएंगे यही सब तो अभी तक किया गया फिर वही हे मन तू तो इनसे मुक्त होने के लिए आया है किस महापुरुष के शरण में हो क्या अपने साथ गुरु महराज की विमल कीर्थी पर प्रश्ण चिन्न लगाओगे मन को इस तरह समझाना प्रतिपक्ष भावना है अब यम नियमों की पराकाष्ठा बताते है अहिंसा प्रतिष्ठायम तत सन्निधो वैर त्याग हा अहिंसा की द्रढ इस्थिती हो जाने पर उस योगी के सन्निकट सब प्राणी वैर त्याग देते है क्योंकि उनके चतुर्दिक वायुबंडल शान्त रहता है ऐसे महापुर्शों के निवास स्थल आश्रमों की व्यवस्था भी विलक्षण होती है मानस में है कि जब से भगवान श्री राम चित्रकूट में निवास करने लगे करी केहरी कपिकोल कुरंगा बिगत बैर बिच रही सबसंगा पुज्य गुरु महराज अनसुया के बीहरवन प्रांतर में निवास करते थे जहां शेर भालू लंबे लंबे सर्पों का बाहुल्य था किन्तो इन वन्य हिंसक जीवों द्वारा आश्रम परिसर में कभी कोई दुरगटना नहीं गटित होई भगवान महावीर स्वामी का निरणे है कि आत्मा को अधोगती में ले जाने वाले जितने भी विकार है वही हिंसा के कारण है इन विकारों का निरोध कर लेना ही विशुद्ध अहिंसा है वास्तव में हिंसा का अर्थ किसी जीव को मारना मात्र नहीं है बलकि आत्मपत्थ से विचलित हो जाना ही हिंसा है और आत्मपत्थ की ओर अग्रसर होना अहिंसा है अपने आत्मस्वरूप में प्रवेश जीव का परम कल्या है अता आत्मस्वरूप की सुरक्षा ही अहिंसा है भगवान्च्वी कृष्ण ने गीता में स्थान स्थान पर अहिंसा का प्रयोग किया है योग विधी यग्य के चौदह लक्षणों में संशित व्रत अहिंसा है जिसका परिणाम सनातन ब्रह्म का दर्शन और स्थिती है स्वरूप में स्थित महापुरुष च्षेत्रग्य है और च्षेत्रग्य के लक्षणों में एक है अहिंसा दैवी संपद जो परम देव परमात्मा में प्रवेश दिलाती है मोक्ष प्रदान करती है उनमें इंद्रियों का दमन, मन का शमन, अनुभावी उपलब्धी, वास्तविक जानकारी, इत्यादी, छबीस लक्षणों में एक अहिंसा है अर्जुन आत्मा ही शत्रु और आत्मा ही मित्र है जिस पुरुष के द्वारा मन सहित इंद्रियां जीती गई है उसके लिए उसी की आत्मा मित्र बनकर मित्रता में बरतती है परम कल्यान करने वाली होती है जिन पुरुषों द्वारा मन सहित इंद्रियां नहीं जीती गई उनके लिए उनहीं की आत्मा शत्रु है शत्रुता में बरतती है अधम और निम्न योनियों का कारण बनती है इसलिए पुरुष को चाहिए कि अपने द्वारा अपनी आत्मा का उद्धार करे अधो गती में न पहुँचाए अहिंसा प्राप्त महापुरुष के सन्निकट इस वैर के कारणों का त्याग हो जाता है सैयम सदता जाता है आत्मा की स्थित मिलती जाती है आत्मोधार होता जाता है ये शिक्षा महापुरुष देते है अता अहिंसा किसी विरले महापुरुष के खेत्र की वस्तु है ऐसे महापुरुष के चतुर्दिक एक प्रभाव खेत्र निर्मित हो जाता है जैसा काक भुशुंडी आश्रम का प्रभाव था कि व्यापही तहना अविद्या जोजन एक प्रजंत, वहां का वायुमंडल शुद्ध और शांत हो जाता है, उनकी परिदि में जो भी पहुँच जाता है, उसमें भी योग के संस्कारों का सूत्रपात हो जाता है। वैरत त्यागा, दुनिया में वैरी काटे जाते हैं, अहिंसा में त्यागे जाते हैं, वैरी कौन हैं? मनुष्य न चाहता हूँ अभी किसकी प्रेरणा से पाप का आचरण करता है? भगवान शुरी कृष्ण कहते हैं, अर्जुन, काम और क्रोध अग्नी के सद्रिश कभी न त्रिप्त होने वाले दुर्जय शत्रु हैं, ज्यान और विज्यान को नश्ट करने वाले ये निरंतर वैरी हैं, महापुर्षों की सन्निधि में इन वैरियों का अंत हो जाता है, परमधर्म शुति बिदित अहिंसा, सुरक्त, अर्थात, मन के द्रिश्टे, जो वायू से भी तेज चलने वाली हैं, स्थायत्व ले ले, इस निरोध के साथ जो छिपी सत्ता है, वे है कल्यान तक्व मा, उसके इस पर्ष के साथ ही जिसे धारण करना था, धर्म को वहकारी पूर्ण हुआ, यह अहिंसा की पराकाश था है, ऐसे महापुर्षों की द्रिश्टी पढ़ते ही, व्यक्ति हिंसा के मार्ग से हटकर अहिंसा की रह पर आ जाते हैं, जैसे वालमी की अंगली माल इत्य पूज्य गुर्देव भागवान के सानिंधि में अनसुयाक्षेत्र के दस्कियों की वृत्ति बदल गई, वे भजन करने लग गए, दूसरा यम है सत्य, उसकी पराकाश था कहां तक है? सत्य की द्रण स्थिति हो जाने पर क्रिया भल का आश्रय प्राप्त हो जाता है, सत्य के वल द्रश्टा आत्मा है, स्रिष्टी में अन्य जो कुछ है नश्वर है, इस सत्य एक मात्र परमात्मा में भली प्रकार स्थिति आ गई, श्रद्धा केंद्रित हो गई, समर्पन सधा, साधना गतिशील हुई, तो क्रिया फल आश्रय यत्वम, क्रिया का फल है परमात्मा, उस पर ब्रह्म परमात्मा का आश्रय मिल जाता है, अर्था भगवान कुग ख्षेम करने लगते हैं यम का तीसरा अंग अस्ते देखें अस्ते प्रतिष्ठायाम सरविरत्नु पस्थानम प्राया चोरी के अभाव को अस्तेय कहा जाता है चोरे वृत्ति का अभाव होते ही योगी के समक्ष सभी रतनों को प्रकट हो जाना चाहिए आपके शास्त्रों में समुद्र मन्थन से निस्रित चौदह रतनों का उल्लेक है श्री मनी रंभा वारुणी अमिय शंख गजराज कल्प द्रुम शश देन धन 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 वंतरी विश्बाजी मानले अचोर्य वृत्ति द्रण हो गई योगी के समक्ष रंभा या वारुणी प्रकट हो गई तो वह करेगा क्या उसके शांत एकांत भजन में ये भायंकर विग्न है रंभा विश्वा मित्र के समक्ष पहुँची तो उनका पतन हो गया अता अस्ते या रतनों का ये आशे संगत प्रतीत नहीं होता भगवान महावीर से एक राजा ने प्रश्न किया भगवन सद ग्रिहस्व आश्रम में रहते हुए हम लोगों का कल्यान कैसे हो उन्होंने बताया राजन त्री रतन धारन करें सम्यक दर्शन ज्यान चरित त्राणी तीर्थन कर अर्थात तीर्थ स्वरूप महापुरुष सद्गुरु का दर्शन करें उनमें श्वधा स्थिर करें उनसे साधन विदिग्यात करें और उसे आचरन में ढालें यही त्री रतन है पूज्य गुरुदेव कहते थे सद्गुरु के समक्ष जो हृदय में हो वही जुबान पर हो हृदय में कुछ और जुबान पर कुछ और ऐसा साधक तभी सफल नहीं होता भगवान से कुछ छिपाया भी तो नहीं जा सकता सबके उर अंतर बसहु जानहु भाव कुभाव। ईश्वर सबके हृदय में निवास करता है वह भाव कुभाव सब जानता है संकल्प बाद में उठते हैं भगवान पहले ही बता देते हैं कि कब विजाती ये संकल्प आने वाले हैं वितर्क पैदा हुआ नहीं परिस्थिति का खत्रा आया नहीं उसके पहले ही भगवान बता देते हैं साधक तुरंत सावधान हो जाता है अस्तु भगवान से कुछ छिपा नहीं है फिर भी जीव का स्वभाव है कुछ न कुछ कपट रहता ही है जब ये तुराव समाप्त हो जाता है तो नवम सरल सबसन छल ही न हो जाता है तो साधना में सहायक सभी रत्न विवीक वैराग्य शम दम इत्यादी आवशक्ता नुसार योगी के समक्ष प्रकट होते रहते हैं अब ब्रह्मचर्य का परिणाम बताते हैं ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठायाम वीर्य लाभः ब्रह्मचर्य में द्रण स्थिति हो जाने पर सामर्थय का लाभ होता है मात्र जननेंद्रिय सैयम से ही ब्रह्मचर्य नहीं है भगवान श्री कृष्ण के अनुसार हट पूर्वक इंद्रियों को रोकने किन्तु मन से विश्यों का चिंतन करने वाला दंभाचारी है अपने पूर्व जन्मों का संस्परण सुनाते हुए पूजे गुरुदेव बताया करते थे कि गत जन्म में उनकी निवृत्ती हो चली थी किन्तु मन में दो एक एच्छाएं शेश थी कि शादी ब्या क्या होता है और लोग गांजा पीकर मस्ती में भजन करते हैं इसमें कितना आनंद है उस जन्म में इच्छा रहने पर भी न तो विवाह किया और न गांजे का इस परश ही किया किन्तु मन में एक कौतूहल था इसलिए जन्म लेना पड़ा भगवान ने थोड़े ही समय में शादी विवाह कराकर दिखा सुना कर दो एक जड़कियां देकर साधू बना दिया आकाश्वानी मिली कि इस मंदिर में तुम्हारे गुरु महराज है उन तपोधन के सानिंध में स्वल्प समय में ही साधना जागदित हो गई भगवान रथी हो गए योग क्षेम करने लगे भजन के लिए जगाने उठाने बैठाने लगे भोजन पर भगवान ने नियंत्रन लगा दिया यह खाओ यह न खाओ जागरण शयन संतुलित कर दिया सब कुछ अपने हाथ में ले लिया जैसे कोई अपना गड़ा धन पा जाए योग की विभूतियां मिलने लगी रत्न प्रकट होते गए उस जन्मे पूजश्री ब्रह्मचारी ही तो थे सैयम के पक्के थे फिर भी जन्म लेना पड़ा कुतर्क शान्त होता है ब्रह्माचरण से मन सहित इंद्रियों को समेट कर ब्रह्मचिंतन में लगने से ब्रह्महा चरती सब्रह्मचारी आँखें दूसरा न देखें कान दूसरा न सुनें कानों से विश्योत तेजक बातें सुनकर आँखों से उत्तेजक दृष देखकर शरीर को बचाय रखना सर्प के मुख में उंगली डाल कर बचनी के समान है ब्रह्माचरण से सतक चिंतन से सकलेंद्रिय सैयम सद जाता है उसी से विशुद्ध ब्रह्माचर्य की अवस्था आती है ब्रह्माचर्य में स्थिति दृड़ होने पर वीर्य लाभख सामर्थ का लाभ होता है आत्मा का विलुप्त पराक्रम प्रकट होने लगता है जिस मन को हट से भजन में लगाना पड़ता था सहजी भजन में लगने की सामर्थे आ जाती है विग्णों के आने पर भी वे पीछे नहीं हटता मीरा पीछे नहीं हटी जहर का प्याला शूली की शैया भी उसे विचलित न कर सके प्रहलात को जलाने का प्रयास किया गया समुत्र में डाला गया हाथियों से कुचलवाया गया विग्ण आये और निकलते चले गये साधक में अपने द्ये पर अडिग रहने की सामर्थे आ जाती है अब उसे प्रयास पूर्वक मन को नहीं लगाना है सकलेंद्रिय सैयम में भी जननेंद्रिय सैयम ब्रमचर की अनिवारे शर्थ है पूज्य गुर्देव भगवान कहा करते थे कि ग्रिहस्थों द्वारा इस सैयम में भूल चूक होने पर भगवान क्षमा कर देते हैं किंतो साधुवेश में ऐसी भूल हो जाने पर भगवान कभी क्षमा ही नहीं करते ऐसे पतित साधक के लिए शरीर त्याग ही एक मात्र प्राइश्चित है अब देखें अपरी ग्रह अपरी ग्रह स्थेरिये जन्म कथंता संबोधा अपरी ग्रह की द्रण स्थिती हो जाने पर जन्म कथंता संबोधा पूर्व जन्म कैसे हुए थे इसका भली प्रकार ग्यान हो जाता है कुछ लोगों की मान्यता है कि आवश्यक्ता से अधिक वस्तूओं के संग्रह का अभाव या कुछ भी न रखें अपरी ग्रह है जंगल निवासी आदिवासी जनता प्राता जीविको पारजन हेतु निकलते हैं दिन भर में जो कुछ आरजित किया उससे येन केन प्रकारिण उधर पूर्ती ही कर पाते हैं उनके घर खुले हैं जमीन पर शयन संग्रह के नाम पर एलिम्यूनियम के दो एक पिछके हुए बर्तन सब के सब अपरिग्रही पूर्वजन तो दूर की बात है कल क्या भी तेगी इसका भी उन्हें ग्यान नहीं है सम्राट होते हुए भी राजर्श जनक अपरिग्रही थे अपरिग्रह वस्तु संग्रह से उतنا संबंधित नहीं है जितना चिन्तन से चिंतन इतना उन्नत हो जाए कि उसके द्वारा नवीन संसकारों का संग्रह न हो नवीन संसकारों का संग्रह तो होता नहीं फिर भी चित्त में पुराने संसकारों के कारण विकलता बनी रहती है जिससे भाले बुरे संकल्प उठने लगते हैं उस अवस्था में साधक को यह ज्यात हो जाता है कि पूर्व जन्मों के कितने संसकार शेश थे उनका निदान और कब तक उनसे निवृत्ती होगी इसका ग्यान भी हो जाता है इस प्रकार यम में इस्थिती का परिडाम बताकर महर्शी नियमों के आचरण का फल बताते हैं नियम पाँच है शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्रडिधान इनमें से प्रथम है शौच शौच के पालन से अपने अंगों में वैराग्य और दूसरों से संसर्ग न करने की इच्छा बल्वती होती है शौच का अर्थ, शरीर की सज्जा, केश विर्न्यास या प्रसाधन नहीं है इससे शरीर के अंगों के प्रती वैराग्य की भावना का उदय नहीं होता प्रत्युत, ये ममत्व का ही परिचायक है कुछ लोगों ने दिन में कई बार स्नानित्यादी को शौच की संग्यादी है किन्तु संतों ने कायिक स्वच्छता को बहुत महत्व प्रदान नहीं किया पानी लेले, साबुन लेले, मलमल काया धोई अंतर घटका दाग न छूटे निरमल कैसे होई भजन मन से होता है ये है, मुख्यता मानसिक क्रिया है शरीर को सजाने सवारने से उसका प्रयोजन नहीं है हमारे गुरू महराज, छै छै महीने एक एक वर्ष तक सनान नहीं करते थे सदा श्वास में सुरत लगा कर बेगम, अर्थात निश्चिंत रहते थे कोई पूछता, तो वे कहते, जब कोई कष्ट नहीं है नहाने धोने में अकारण समय क्यों नश्ट करें फिर भी देखने से अनुमान भी नहीं होता था कि इन्होंने इस नान नहीं किया शौज का अर्थ है मन की शुद्धी जिसके पालन में अंतख करण की पवित्रता मन, दृष्टी, श्रवन, वानी, इत्यादी, सर्वत्र, पवित्रता आ जाए शरीर का भान ही न रहे सुरत चिंतन में लगी रहे इससे स्वांगों में विरत्ती आ जाती है और परईह असंसर्गह दूसरों के संसर्ग से दूर रहने की खुशमता आ जाती है पूज्य महराजजी जब चिंतन में बैठते थे कोई आकर उनके पास बैठता पूज्य चरण बतलाते थे मन करता था कि ये कितना शीग्र उठकर चला जाता क्रमशह लोग दूर होने लगे दूसरों से असंग रहने की प्रवित्तिक जाग्रित हो जाती है अपने अंगों में वैराग्य हो जाता है स्नान किया है या नहीं भान ही नहीं रहता शौच से कुछ अन्यक शमताओं का विकास भी होता है सत्त शुद्धि सव्मनस्य इकाग्र इंद्रिय जयात्म दर्शन योग अत्वानिचा और इसके अत्रिक्त अंत्वकरन की शुद्धि मन में प्रसन्दा चित्त की एकाग्रता मन सहित इंद्रियों का वश में होना और आत्म साक्षात कार की योग्यता आ जाती है अंत्वकरन शांत और चिंतन में प्रवाहित होने की ख्षमताओं वाला हो जाता है चिंतन में अनुरक्ति देखकर मन में प्रसन्यता बढ़ती है चित्त की एक आग्रता अंत्यकरण में निर्मलता आजाती है क्योंकि अंत्यकरण की धुलाई ही शौच है अब दूसरा नियम संतोष देखें संतोष आदनुत्तम सुखला भाहा संतोष से सरवुत्तम सुख का लाब होता है जिससे उत्तम कोई सुख नहीं है ऐसा सुख मात्र परमात्मा में है संतोष की पराकाष्ठा में उन्ह प्रभु से तोच मिलने लगता है जो आनंद सिंध सुख रासी सी करतें त्रैलोग सुपासी भगवान आनंद के सिंधु हैं सुख की राशी हैं इस आनंद सिंधु की एक बून से त्रैलोग के त्रिप्त हो जाता है परिस्थितियों से समझोता संतोष नहीं है संतोश से कामनाओं का नाश हो जाता है क्योंकि जब सम उस परमात्मा का तोश मिल गया तो कामना भी किसकी करें आगे ऐसी कोई सत्ता नहीं जिसकी स्प्रिहा हो सके अब तप का सर्वो परी परिडाम बताते हैं कायेंद्रिय सिद्धिर सुधिक्षया तपसहा तब के अनुष्ठान से जब अशुधि का नाश हो जाता है तब कायेंद्रिय सिद्धि शरीर और इंद्रियों की सिद्धि हो जाती है उस समय इंद्रियों को जहां चाहें आप लगा सकते हैं सर्दी गर्मी जिस वाता वरण में रखना चाहें राग द्वेश से रहित रख सकते हैं सामान नेजीव जह तहां इंद्रियों के बहाव में खिच जाता है गीता में भगवान कहते हैं कि विश्यों में विचरती हुई जिस इंद्रिय के साथ मन रहता है, वै एक ही इंद्रिय अयुक्त पुरुष के मन का अपरहन उसी प्रकार कर ले जाती है, जैसे जंजा बात नाव का अपरहन कर उसे डुबो देता है। इसलिए पहले इंद्रियों का सैयम कर मन को साधना में लगा। मन सहित इंद्रियों को इश्ट के अनुरूप तपाना तब कहलाता है। अब देखें स्वाध्याय का स्वरूप। स्वाध्याय का अर्थ है स्वयम का अध्ययन। मुझे साधन में कितना समय देना चाहिए। कितना दे पाता हूँ। इसका निरीक्षण करते हुए, सदैव सचेत अवस्था में रहते हुए, समझते हुए, साधन रत रहने से, इश्ट देवता संप्रयोग, योग की अवस्था इश्ट देव से ओत्प्रोत हो जाती है। इश्वर प्रडिधान की पराकाष्ठा देखें। इश्वर की शरणागती, तथा मन, क्रम, वचन से, उनके प्रतिसमरपन, एवं उनके हाथ का यंत्र बन जाने से, समाधी की सिद्धी हो जाती है। इश्वर पर निर्भर करने वाले साधक का योग क्षेम भगवान स्वयम देखते हैं। अता, साधान का अनायास और शिग्र पूरण होना स्वाभाविक है। ऐसी स्थिति में समाधी, अर्थात, सम और आधी तत्व, ईश्वर के साथ समत्व प्राप्त होने में शिग्र सफलता मिल जाती है। अब आसन का स्वरूप देखे। निश्चल सुखपूरवक बैठने का नाम आसन है। आसन लगाकर बैठना तो सरल है। लेकिन सुख कहां। सुख का उतार चढ़ाव मन पर है। तन पर नहीं। यह आसन कैसे सिद्ध होता है। यह बताते हैं। प्रयतन सै थिल्यानंत समापत्ति भ्याम। उक्त आसन प्रयतन की शिधिलता से और अनंत अर्थात परमात्मा में मन लगाने से सिद्ध होता है। यदि शरीर के ही बैठने का नाम आसन होता, तो अनंत अर्थात परमात्मा में मन लगाने की क्या अवशक्ता थी। अनेक विभूतियां ऐसी रही हैं। जैसे महर्श अश्टा वक्र, गुरु महराज के गुर्देव, पूज सत्संगी महराज्जी। जिनके पाउं तेड़े मेडे थे, आसन की मुद्रा का प्रश्ण ही नहीं उठता, कभी बनी ही नहीं, किन्तु वे अपने युग के सर्वों परी महापुरुष थे। प्रयत्न शहतिलिय, अर्थात यम नियम तप स्वाद्ध्याय दि में जो प्रयत्न चलता है, उस प्रयत्न में शित्हिलता आ जाए, इनका पालन सहज स्वाभाविक होने लगे, एक बार जहां मन लगाया शांत प्रवाहित होने लगे इस प्रकार एक परमात्मा में भली प्रकार मन लग जाने से आसन सिद्ध हो जाता है अता यह आसन मन का है मन का स्थिरी करण ही आसन है भजन के लिए शरीर की एक निर्धारित मुद्रा है जिसमें शरीर, शिर, मेरुदंड और गर्दन एक सीद में होने चाहिए आखें अर्धोन मीलित नासाग्र द्रिष्टी आवश्यक है किन्त महर्षि पतंजली ने मन के शांथ स्थिर टिकने को ही आसन की संग्या दी है आसन मारे क्या भया मुईना मन की आस ज्यों कोलू के बैल को घर ही को सपचास मन में उभरने वाली आशाएं हैं जो इस्थिर बैठने नहीं देती आसन का प्रभाव क्या होता है ततो द्वंद्वा नभिगाता है आसन सिद्ध होते ही द्वंद्वों का आगहात नहीं होता राग द्वेश भाले बुरे उद्वेक द्वंद्व हैं जो मन को दुविधा में डाल देते हैं प्रकृति के विरोधी पहलू से भी उसके हृदय में कोई प्रभाव नहीं पड़ता उस समय उसकी अवस्था कैसी होती है उस आसन के सधते ही श्वास और प्रश्वास की गति का रुक जाना प्राणायाम है प्राणायाम अलग से कोई क्रिया नहीं है अभ्यास किया गया तब स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान का साधन किया जाता है अहिंसा सत्य अस्तेह ब्रह्मचर्य अपरिग्रह का इसमें सहजता ढलते ही आसन सिध्धी और आसन सधते ही प्राणायाम प्राण के व्यापार पर विराम लग गया इस प्रकार यह स्थिती परिडाम चन्मे है यह यम नियमों के परिपालन का प्रतिफलन है श्वास जो लेते हैं प्रश्वास जो त्यागते हैं जैसे प्राचीन साहित्य में कहीं कहीं इसके विपरीत और लेख भी मिलते हैं जिसमें प्राण जो त्यागा जाता है और प्रश्वास जो भीतर लेते हैं ऐसा अर्थ किया गया है किन्तु अधिकांच मनीश्टु ने श्वास या प्राण उसे कहा है जो हम ग्रहन करते हैं आत्म उतकर्ष के लिए जब त्यागना और ग्रहन करने की वृत्तियां शांत हो जाएं श्वास प्रश्वास की गति रुक जाती है इसी का नाम है प्राणायां आसन के सधते ही चित्वृत्त शांत प्रवाहित होने लगती है न भीतर से कोई संकल्प स्फुरित होता है न बाहे वायुमंडल के संकल्प भीतर प्रवेश कर पाते है यही कारण है कि ऐसी अवस्था में चित्व शांत और स्थिर हो जाता है यही श्वास प्रश्वास की गति का रुकना है यदि आंतरिक या बाहे वायुमंडल के संकल्प टकराते हैं तो इस पश्ट है कि अभी आसन नहीं सिद्ध है क्योंकि आसन सधते ही संकल्प शांत हो जाते हैं। प्राणों के व्यापार पर विराम लग जाता है। प्राण अंतह करण को कहते हैं। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार सर्वानी इंद्रिय कर्मानी प्राण कर्मानी चापरे आत्म सैयम योगाग्नव जुहवती ज्ञान दीपिते। संपूर्ण इंद्रियों के कर्मों को इंद्रिय कर्मानी इंद्रिय कर्म करते हैं। प्राण कर्मानि प्राण कर्म करते हैं। बाहर इंद्रिया कर्म करती हैं। भीतर अंतह करण में प्राण कर्म करते हैं। दोनु के कर्मों को इश्वरी निर्देशन से प्रकाशित आत्मा में सैयम रूपी योगाग्नी में हवन करना योग है। सारान्शुतह अभ्यास यम नियमों का किया जाता है। इससे आसन की सिध्धी होती है। इसका ही उन्नक स्तर प्राणायाम है। उक्तु प्राणायाम की अवस्था कैसे आएगी। इस पर कहते हैं। बाह अभ्यांतर स्तंभ वृत्ति है। देश काल संख्या भी है। परिद्रिष्टो दीर्ग सुक्छो महा। बाह वृत्ति अभ्यंतर वृत्ति और स्तंभ वृत्ति के भेद से देश काल और संख्या द्वारा भाली भांति देखने से प्राणायाम दीर्ग और सुक्ष्म होता जाता है। बाह वृत्ति प्रकृति की ओर ले जाती है, जो अविद्या से प्रभावित क्लिष्ट वृत्ति है, आब्यांतर वृत्ति योग साधना में लगाती है, परमात्मा की ओर अग्रसर करती है, तीसरी वृत्ति स्तंभ वृत्ति है, जिसमें न तो बाह जिंतन होता है न आब्यां अतह यह स्थिर वृत्ति है। मन बाहे वृत्ति में गया, तो काम, क्रोध, राग, द्वेशादी किस देश में गया। कितने काल तक वह वहां रुका, संख्या द्वारा उसे देखते रहना चाहिए। मन यदि आप भ्यांतर वृत्ति में गया, तो विवेक का विशलिशन कर रहा है या वैराग्य का, श्रद्धा या समरपण किस देश में चिंतन कर रहा है, कितनी समय तक वहां टिका, वहां से हटा कर उसे इस्तंब वृत्ति में लगाए। बाहे वृत्ति से मन को हटा कर आप भ्यांतर और स्तंब वृत्ति में स्थिर करें। आप भ्यांतर वृत्ति में भी संकल्प ही तो कर रहा है। इस प्रकार देखते रहने से, सचेत रहने से, प्राणायाम दीर्ग और सुक्ष्म होता जाता है। इस प्राणायाम में श्वास से छेड़खानी नहीं करनी है। वृत्ति को देखना है। प्राणायाम का अंतिम्स्तर देखे। बाहर और भीतर के विश्यों का रुक जाना, क्याग हो जाना चौथा प्राणायाम है। न बाहय विजातिय संकल्प उठें, न आब्यंतर के अकलिष्ट दैवी संपत के ही संकल्प उठें। सुरत सहज प्रवाहित है। यह प्राणायाम की चतुर्थ सर्वोन्नत अवस्था है। यही शुद्ध प्राणायाम है, जिसमें प्राणों के व्यापार पर विराम लग जाता है। प्राणायाम वृत्तियों का निरोध है, न कि श्वास का। श्वास तो शरीर की जीवनी शक्ति है। जैसे आख, कान, नाक, क्रियाशील है। वैसे ही श्वास शरीर को शक्ति प्रदान करता है। इसे रोकना, घहटाना, या बढ़ाना नहीं है। श्वास के साथ भाले बुरे संकल्प भी मिश्वित रहते हैं। दोनों ही प्रकार के संकल्पों को ग्रहन न करने की खुषमता प्राणायाम है। प्राणायाम में श्वास को कुछ नहीं करना होता है केवल चित को विश्यों से हटाना है श्वास तो बच्चों में बच्चों जैसी वृद्धों में वृद्ध जैसी प्राणों या युवकों में उनके आयू के अनुपात में चलती ही है इसमें छेड़ खानी करने से बीमा का शांत प्रवाहित स्थिर होकर चलना प्राणायाम है। इससे लाब ततहचीयते प्रकासावर्णम। प्राणायाम के सदनी से बाया भ्यंतर विशय शांत हो गये। प्राण का व्यापार शांत प्रवाहित हो गया। प्राणों के व्यापार में विराम लग गया, प्राण एक आयाम में स्थिर हो गया, इस प्राणायाम से जो तिर मैं परमात्मा और साधक के बीच जो आवरण बाह या आभ्यांतर वृत्यूं का था, वे आवरण खीन हो जाता है, रहता अवश्य है, किन्तु वे आवरण प्राणायाम से मन में धारण करने की योग्यता आ जाती है, आज आप ध्यान में रूप धारण करने का प्रयास करते हैं, या मन को नाम में लगाते हैं, किन्तु थोड़ी ही देर में आप पाते हैं, कि नाम या रूप मन से भाग जाते हैं, मन में धारण करने की ख्रमता का अभाव पाया जाता है, किन्तु प्राणायाम के सधते ही मन में धारण करने की योग्यता आ जाती है, जिससे नाम, रूप या योग साधना के किसी भी अ संग में मन का सईयम सहज हो जाता है इससे उन्नत स्तर है प्रत्याहार स्वाविसया संप्रयोगे चित्षरूपा नुकार इवेंद्रियाणम प्रत्याहार हा जब इंद्रियाण अपने विश्यों के संबंध से रहित होकर चित्ष के स्वरूप में तदाकार सी हो जाती है उसी का नाम प्रत्याहार है इससे लाब इस पर कहते हैं ततह पर्मा वश्यते इंद्रियाणम उस प्रत्याहार से इंद्रियों पर पूर्ण विजय मिल जाती है अता प्रत्याहार का अभ्यास तब तक करना होता है जब तक इंद्रियाण भली प्रकार वश में आ जाती है उन में भले बुरे संकल्प नहीं आते यही जितेंद्रिय पूरुष के लक्षर है इस प्रकार दूसरा पाद साधन पाद यही संपन्न होता है साधन पाद में महर्षी ने बताया कि साधना आरंभ कहां से होती है एक इश्वर के प्रतिसमर्पन मन सहित इंद्रियों को इश्ट के अनुरूप तपाना अर्थात तप और स्वाध्याय स्वयम का अध्ययन कि वृत्ति में योग विधि को कितना धारण कर पाए और कितनी तुठी रही इस प्रकार अध्ययन करते हुए अग्रसर होने से योग क्रिया आरंभ हो जाती है इस योग क्रिया के प्रभाव से क्लेश हलके हो जाते हैं, खीन हो जाते हैं, तनु बलहीन हो जाते हैं और समाधी की भावना परिपुष्ट हो जाती है जो क्लेश खीन होते हैं, उनके नाम है अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेश और अभी निवेश ये पाँच क्लेश हैं, ये पाँचों क्लेश जब कार्य नहीं करते तो प्रसुप्त, कभी तनु, बलहीन, कभी विच्छिन जैसे हैं ही नहीं और कभी उदार अवस्था मे एक क्लेश के उदार होने पर दूसरा विच्छिन सा प्रतीत होता है, जबकि वै यथावत्त है, इन सभी क्लेशों का आधार अविद्या है, अनित्य को नित्य, अपवित्र को पवित्र, दुख को सुख, अनात्मा को आत्मा मानना, अर्थात असत्य में सत्य की प्रतीती हो और दर्शन शक्ति इन दोनों का एक सा हो जाना अस्मिता है। रामचरित मानस में आता है जड़ चेतन ही ग्रंथी परी गई जदपी मिर्शा छूटत कठी नहीं। सुख की प्रतीति के पीछे रहने वाला क्लेश राग है। जहां सुख मिला राग होगा। दुख की प्रतीति के पीछे रहने वाला क्लेश द्वेश है। जिस किसी वस्तु या व्यक्ति से दुख होगा उससे द्वेश अवश्य होगा। जो स्वभाव से चला आ रहा है। जो मूडों की भाती विवेक शील पुरुषों में भी विद्यमान पाया जाता है। हमने उसे अपना मान रखा है। यह अंतिम क्लेश है। प्रकृति के अंतरगत जीवन यद्यपी हमारा नहीं है। फिर भी अनाधिकाल से उसी में रहते आने के कारण उसके प्रति लगाव अभिनिवेश है। जीव का शुद्ध निवास तो परमात्मा है। तब स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान से बलहीन और सोक्ष्म अवस्था को प्राप्त ये क्लेश नश्ट करने योग्य है। क्लेश से सैयुक्त वृत्यां ध्यान के द्वारा शांत होती है। इन क्लेशों को नश्ट करना आवश्यक है। क्योंकि इन कर्म संस्कारों का परिणाम, जन्म, पुनर्जन्म, आयू और भोग होता रहता है। यह संस्कार पुन्य और पाप से होने के कारण हर्ष और शोक रूपी फल देते हैं। जो संसकार हर्ष उत्पन करते हैं, वे भी दुख रूप ही हैं, जन्म देंगे, गुण परिवर्तन शील है, इस परिवर्तन के क्रम में, साथ्वे गुण तामसी गुण में ही जियों ही परिवर्तित होगा, यह आलहाद शोक में बदल जाएगा, इसलिए प्राया सभी फल विवेक शील पुरुष के लिए दुख रूप हैं, इनका त्याग कर देना चाहिए, जो दुख अभी आये नहीं हैं, आने वाले हैं, नश्ट करने योग्य हैं, यह नश्ट कैसे होंगे? द्रश्टा और दृष्य का संयोग ही, हे ये हे तुह, हे का साधन है, वास्तव में इश्वर प्रणिधान होने पर वह इश्वर किस प्रकार योग क्षेम करता है, कैसे दृष्य प्रसारित करता है, उसे संयोग कहते हैं, वह दृष्य नाम, रूप या योग के विभिन अं के अनुष्ठान को सही दिशा देने वाला है इसके बिना क्लेश नश्ट होते ही नहीं उस द्रिश्य और द्रष्टा का मिलन संयोग है यह मिलन ही हेय का साधन है उन्होंने द्रिश्य का स्वरूप बताया जो प्रकाश क्रिया और स्थिति स्वभाव वाला है ज्योतिर मैं प्रकाश स्वरूप परमात्मा की प्राप्ति प्राप्ति की क्रिया में आपकी अवस्था कैसी है इस स्थिति का बोध कराना पुरुष के लिए भोग और मुक्ति का संपादन करना ही जिसका प्रयोजन है यह द्रिश्य जीवित प्राणियों और इंदरियों के द्रिश्य प्रकृति के अंतर्गत नहीं है, क्योंकि यह द्रश्टा के संसर्ग से संचालित है, द्रिश्य चार रूपों में प्रसारित होता है, विशेश, अविशेश, लिंग और अलिंग, पुरुष, विशेश, ईश्वरह, द्रिश्य बताता है, के विशेश के परिवेश में आपकी पहुच कैसी है, अविशेश प्रकृति है, द्रिश्य से सूचना मिलती है, के प्रकृति का कितना दबाव आपके उपर है, कभी यह द्रिश्य मूर्थ रूप में, अर्थात लिंग रूप में प्रकट होता है, और क अभी भगवान अमूर्थ हो कर समझाते हैं, आकाश्वाणी, अंग, स्पंधन, आदी, जिसके कई रूप हैं, द्रश्टा, आत्मा, चेतन, ज्ञान स्वरूप और स्वभाव से सर्वता शुद्ध है, निर्विकार है, किन्तु बुद्धि वृत्ति के अनुरूप देखने बुद्धि में वृत्तियों का जैसा दबाव है, उसी आधार से ये द्रिश्य प्रसारित करता है, द्रिश्य का प्रयोग केवल द्रश्टा के लिए है, किन्तु जिस पुरुष का भोग और अपवर्ग रूपी कार्य पूर्ण हो चुका है, उस पुरुष के लिए इस संय संयोग का कोई उप्योग नहीं रह जाता, फिर भी ये नश्ट नहीं होता, अन्य साधारन व्यक्तियों के मार्ग दर्शन के लिए उसका उप्योग बना रहता है, उसके हित के लिए इस जानकारी का सूत्रपात उसे महापुरुष के माध्यम से होता रहता है, यह संयोग है क्या स्वस्वामि शक्तियोह स्वरूपो पलब्धी हे तुह संयोग है। स्वशक्ति अर्थात दृष्य जो मोक्ष दिलाता है और स्वामि शक्ति पुरुष इन दोनों के स्वरूप की उपलब्धी संयोग है। यह दोनों साथ साथ कारे करें, हमें उपलब्ध हों, हमारे साथ इनका संयोग हो, इनका मिलना संयोग है। इस संयोग के बिना साधन चाग्रित ही नहीं होता। संयोग का कारण अविद्या है। अविद्या के नश्ट होते ही संयोग भी नश्ट हो जाता है। यही हान है। पुनर जन्मादी दुखों का अत्यंत अभाव है। यही चेतन आत्मा का कैवल्य पद है। गुर्देव कहते थे हानी हो जिससे चौरासी अर्थात अंडज, पिंडज, स्वेदज और उद्भिज इन चार रूपों में प्रसारित अनंत स्रिष्टि का अंत हो जाना भवबंधन का छूट जाना हान है यह हान विवेक ख्याती से आता है विवेक ज्ञान के समय साधना ज्ञान की साथ भूमिकाओं से होकर गुजरती है साथों में दक्षता आजाने पर अशुद्धि का अंत होकर ज्ञान का प्रकाश हो जाता है विवेक ज्ञान की प्राप्ति योग के अनुष्ठान से होती है जिसके आठ अंग यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधी है यम पाँच है अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रम्हचर्य और अपरिग्रह सतत अभ्यास से देश, काल और जनमादी की सीमा से उपर उठते ही ये यम, सार्वभाउम और महावरत बन जाते हैं चिंतन द्वारा वृत्तियों का एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन और उतकर्ष जन्म परिवर्तन है उतकर्ष जिस स्तर तक है वैसा ही जन्म भविश्य में मिलता है जन्म परिवर्तन से यमों के पालन में व्यवधान नहीं पड़ता तब वे महावरत हो जाते हैं यम सद जाने पर नाम रूप किसी भी देश में चित लगाने से तत्छन सुरत लग जाती है गर्मी सरदी इन यमों के पालन में बाधक नहीं रह जाते यम इन अवरोधों से बाधित नहोने पर इससे उपर उठ जाने पर सार्व भहों कहलाते हैं योग का दूसरा अंग नियम, शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर शरणा गति का समुच्चे हैं वितर्क, अर्थात विजाती ये तर्क इन नियमों के पालन में बाधा डालते हैं इसके निवारण के लिए वितर्कों के विरोधी भावों की संकल्पना करनी चाहिए यम नियमों के परिपालन से भाजन में शांत, स्थिर, सुख पूर्वत बैठने की ख्षमता आती है जो योग का तृतिय अंग है आसन योगासन के नाम पर समाज में तरह तरह के शारीरिक व्यायाम सिखाए जा रहे हैं जबकि योग से उनका दूर का भी संबंध नहीं है योग सम्मत आसन यम नियमों के सहज ढ़ल जाने के कारण उनके पालन में प्रयत्म की शिथिलता आने और परमात्मा में मन लगाने से संपन्न होता है यदि बाहे शारीरिक व्यायाम ही आसन होता तो परमात्मा में मन लगाने की क्या आवशक्ता थी आसन सदते ही द्वन्वों का आगहात नहीं लगता इसके उपरांत प्रकृति में ऐसा कुछ भी नहीं है जो साधक को विचलित कर सके राग द्वेशादी द्वन्व साधक पर अब प्रभाव नहीं डाल पाते आसन की परिपक्वता में श्वास प्रश्वास की गति का रुक जाना प्राणायाम है किया गया था आसन और अवस्था प्रकट हो गई प्राणायाम की जब आसन में सुख पूर्वक सुरत स्थिर हो जाती है उस समय श्वास जो हम लेते हैं अर्थात सजातीय प्रवृत्ती अकलिष्ट वृत्ती और प्रश्वास अर्थात जो हम आप बाहर निकालते हैं क्या आगते हैं विजातीय प्रवृत्ती कलिष्ट वृत्ती इन दोनों का नियंत्रन हो जाता है श्वास एक निर्धारित आयाम में अर्थात नाम या रूप में प्रवाहित होने लगती है इसी का नाम प्राणायाम है यम नियमों के परिपालन से आसन की अवस्था आई और आसन सधते ही प्राणायाम की इस्थिती प्रकट हो गई प्राणायाम के चार क्रमोननत सोपान है वाहे वृत्ति, आब्यांतर वृत्ति, स्तंभ वृत्ति प्राणायाम देश, काल और संख्या द्वारा देखा जाता हुआ, देर्ग और सुक्ष्म होता जाता है बाहे वृत्ति प्रकृति की ओर देखती है आप भ्यांतर वृत्ति इश्वर पथ में योग साधना के अंग प्रत्यंगों का विशलेशन करती है। चिंतन बाहि वृत्ति का है, तो काम, क्रोध, लोब, इत्यादी किस देश में कितने समय तक रुका, वहां से उसे हटा कर स्तंब वृत्ति में लगाए। इसी तरह आप भ्यांतर वृत्ति में गया चित्त, विवेक, वैराग्य, शम, दम, किस देश में कितने समय तक रुका, संख्या द्वारा ग्याद करें, और वहां से हटा कर स्तंब वृत्ति में लगाए। इस प्रकार निरीक्षन करने से एक स्तर ऐसा आता है कि बाया भ्यांतर विश्या ख्षेपी चतुर्था। बाहे और आंतरिक विश्यों का सर्वता रुक जाना चौथा प्राणायाम है। प्राणायाम संपन होते ही प्रकाश स्वरूप परमात्मा और साधक के बीच बड़ा वृत्तियों का आवरण ख्षीन हो जाता है। इश्वर प्रतिभासित होने लगता है। मन में स्वरूप को धारण करने की खुशमता आ जाती है। आरंभिक अवस्था में साधक का मन नाम या रूप में टिकता नहीं। प्राणायाम के सधते ही ये विचलन समाप्त हो जाता है। नाम या रूप में कहीं भी सुरत स्थिर करना चाहे कर सकेंगे। योग का पाँचमा प्रस्तर है प्रत्याहार। विश्यों के संबंध से रहित होने पर इंद्रियों का चित्त के साथ तदाकार हो जाना प्रत्याहार है। जिन विश्यों से इंद्रियां प्रभावित थी उनका प्रभाव समाप्त हो जाता है। प्रत्याहार सदते ही इंद पुरुष की अवस्था है। इस प्रकार महर्षि पतंजली प्रणीत योगदर्शन का द्वतिय पाद साधन पाद पूर्ण होता है। जिसमें योग के आठ अंगों में से पाँच यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार का निरूपन इस पाद में हुआ। शेश तीन अंगों, धारण, ध्यान और समाधि को महर्षि ने अग्रतह, तृतिय पाद, विभूति पाद के अंतरगत किया है। क्योंकि लक्ष परमात्मा को धारण करते ही, ईश्वर द्वारा मिलने वाली विभूतियां, ध्यान और समाधि इस तर में भी प्रकट होने लगती है। जिनका उल्लेक यथास्थान किया जाएगा। हर्योम तद्सत। ओम श्री परमात्मने नमा, तृतिय अध्याय, विभूति पाद। योग के आठ अंगों में से प्रथम पाँच का वर्णन, दूसरे पाद साधन पाद में किया गया। अंतिम तीन अंग, धारण, ध्यान और समाधि का वर्णन, इस तृतिय पाद, विभूति पाद में प्रस्तुत है। प्रथम पाँच को बहिरंग साधन कहा जाता है, जो संप्रग्यात समाधि में परोक्ष रूप से सहायक है। अंतिम तीन अंग, धारण, ध्यान और समाधि को अंतरंग कहा जाता है। किन्तु निर्बीज समाधि के संदर्व में ये तीनों भी बहिरंग हैं। क्योंकि इन तीनों के अभाव में ही निर्बीज समाधि संभव है। धारण, ध्यान और समाधि। ये तीनों अभ्यास के द्वारा एक ही लक्ष पर स्थिर हो जाते हैं। तो इसे सैयम कहा जाता है। जो योग का पारिभाशिक शब्द है। इस सैयम के साथ ही विभूतियों का प्राकट यह है। इस विभूतिपाद में तीनों शब्दों के इस्थान पर अधिकांश सूत्रों में सैयम शब्द ही प्रयुक्त है। धारण, ध्यान और समाधि योग की क्रमुन्नत अवस्थाए है। इन तीनों का अभ्यास सैयम है। और सैयम से अनेक विभूतियों का प्रस्फुटन होता है। इसलिए इन तीनों का वर्णन विभूतिपाद में किया गया है। विभूति परमात्मा से मिलने वाले एश्वर्य या अलौकिक ख्षमदाई है। जो योग के इन अंगों के अभ्यास के समय महापुरुष में आ जाती है। रामचरित मानस में भगवान शिव की विभूतियों का वर्णन है। सुकृति संभुतन भिमल विभूति मंजुल मंगल मोद प्रसूति। पुन्यात्मा शंकरजी के शरीर में निर्मल विभूति पाई जाती है। ये विभूतियां गुरु महराज के चरणों की देन है। संसार में सर्व प्रथम अवतरित अपवरुशेय वाणी गीता के अध्याय दस में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं। शत्रूओं को संताप देने वाले अर्जुन मेरी दिव्य विभूतियों का अंत नहीं है। ये वरणन तो संक्षेप में कहा गया। वस्तुतह वे अनम्त है। जैसे भगवान ने कहा कि सूर्य में प्रकाश मैं हूँ। पृत्वी में क्षमता मैं हूँ। आकाश की व्यापकता मैं हूँ। व्रिष्ण वंशियों में वासुदेव, पांडवों में धनन जय, रिष्णियों में संकादी इत्यादी। इस प्रकार जो कुछ भी अध्याय दस में कहा गया। संग्छेप में है क्यूंकि अगले ही अध्याय में है कि अर्जुन इन विभूतियों को देखना चाहता है। प्रत्यक्ष दर्शन से ही विभूतियां समझ में आती है। काक भुशुंडी ने भगवान का दर्शन किया। उनके उधर में प्रविष्ट हुए तो उधर माज सुनू अंडज राया। देखेऊं बहु ब्रम्हांड निकाया। उन्होंने अनंत ब्रम्हांड देखें। ये प्रित्वी तारागण, सूर्य, चंद्र इत्यादी एक ब्रम्हांड है। उन्होंने अनंत ब्रह्म्हांड देखा, प्रति ब्रह्म्हांड राम अवतारा, प्रति एक ब्रह्म्हांड में अवतार देखा, ऐसा भी कुछ देखा, जो नहीं देखा नहीं सुना, जो मनहूं न समाई, सो सब अद्भुत देखेऊं, बरनी कवन बिधि जाई, कभी देखा नहीं, सुना नहीं, समझने में भी नहीं आ रहा था, ऐसा अलोकिक द्रिश्य दिखाई पड़ा लोक लोक प्रति भिन बिधाता, भिन बिष्ण सिव मन दिसित्राता दसरत कौसल्या सुनताता, बिबिद रूप भर तादिक भ्राता भिन भिन मैं दीख सब, अति बिचुत्र हरी जान, अगनित भुवन फिरव प्रभु, राम न देखें वान ब्रम्हा, विश्ण, महेश, कभी व्रिद्ध, कभी युवा, भिन भिन दिखाई पड़े केवल परमात्मा राम अपरिवर्तन शील मिले अर्थात, चिंतन एक परमात्मा का और उन्ही परमात्मा के चिंतन के अंतराल में ये विभूतिया फली भूत होती है संत कबीर के समक्ष यही दृष्ष आया तो उन्होंने कहा देख देख जिय अचरज होई यह पद बूझ है बिरला कोई धर्ती उलटी अका सहीं जाई चींती के मुख हस्ती समाई सूखे सर्वर उठे हिलोरा बिन जल चकवा करे किलोला बैठा पंडित पढ़े पुराना बिन देखे का करे बखाना कवीर ने अचंभा देखा आश्चर्य देखा और जो नहीं देखा नहीं सुना जो मन हूँ न समाई एक ही बात है हर महापुरुष के समक्ष ये विभूतियां आती है किन्तु अंतर चिंतन में धारणा ध्यान समादी की अवस्था के साथ ही इनका प्रस्फुटन है जिन में प्रस्तुत है धारणा किसी एक स्थल पर चित्त को बांधना धारणा है चित्त को जहां ठहराया जाए उस लक्षे को धारण किये रहना धारणा है योगपत में नाम रूप धारण करने के मुख्यत दो देश अत्वास्थल है साधना हलकी होने पर शौच, संतोश, तप, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रमचर इन्हे धारण किया जाता है अवस्था उन्नत हो जाने पर केवल नाम में श्वास में सुरत लगाया जाता है ये धारणा ही ध्यान में परिवर्थित हो जाता है तत्रो प्रत्य इकतानता ध्यानम जहां चित्त को लगाया गया उसी में वृत्ति का एकतार चलना क्रम न तूटना ध्यान कहलाता है पूज्य महराज जी कहते थे हो चिंतन तैल धारावत अविच्छिन होता रहे श्वास बास की तरह खड़ी हो जाए ओम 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 दूसरा कोई विकल्प न आए इस प्रकार चिंतन में वृत्ति का एकतार चलना ध्यान है अन्य एक भी विकल्प आ गया तो ध्यान खंडित हो गया ध्यान में ध्याता और ध्ये का द्वैत पाया जाता है ध्यान के प्रयास की चेतनता नहीं पाई जाती ध्यान सोक्ष्म होते होते जब केवल ध्ये ही प्रकाशित रहता है तब समाधी की अवस्था आ जाती है तदेवार्थ मात्र निर्भासं शरूप शून्यमिव समाधी है जब केवल धेव मात्र की प्रतीती रह जाए और चित्त का निजस्वरूप शून्यसा हो जाए तब वही ध्यान समाधी में परिवर्तित हो जाता है यही संत कबीर कहते है सुरत समानी शब्द में ताही काल ना खाए मन की दृष्टी का नाम सुरत है सुरत शब्द में समा जाए चित्त का निजस्वरूप शून्य हो जाए जिसे देखता है वह ध्ये मात्र ही रह जाए इसका नाम समाधी है सम आदिसा समाधी सम्यक धियते चित्ते यस्मिन समाधी आदितत्व परमात्मा में समत्व प्राप्त करने की अवस्था आ जाती है जिसमें लगाया गया था चित्त को चित्त उसी के तदाकार हो गया यही समाधी है धारणा, ध्यान और समाधी तीनों साधनों का सामोहिक नाम संयम है एक ध्ये में धारणा, ध्यान और समाधी का होना संयम है संयम शब्द से इन तीनों का ही अभी प्राए है पहले ध्ये को धारण करना होगा ध्यान की स्थित्य से गुजरना होगा केवल ध्ये की अनुभूती रहने पर समाधी इस प्रकार संयम सद गया इन तीनों का प्रतिफलन संयम है संयम सहज होते ही इसका प्रभाव देखे संयम सदते ही बुद्धि ज्योतिर में परमात्मा के प्रकाश से प्रकाशित हो जाती है प्रग्या लोकह प्रग्या अलोकिक पकड़वाली हो जाती है यह संयम अकस्मात नहीं हो जाता क्रम क्रम से चलने पर ही सिद्ध होता है उस संयम को क्रम से भूमियों में लगाना चाहिए धारण भूमी है ध्यान भूमी है समाधी भूमी है इस प्रकार क्रम क्रम से चलने पर संयम सद जाता है इस संयम की विशेष्टा बताते हैं पाद दो में जो पाँच साधन बताए गए हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार इनकी अपेक्षा धारणा, ध्यान और समाधी सूक्ष में हैं, गहराई में हैं, अंतरंग साधन हैं फिर भी अंतरंग होने पर भी धारणा, ध्यान और समाधी के बीज तो विद्यमान ही हैं अतरं निर्बीज समाधी की तुल्ना में ये साधन बहिरंग ही हैं बहिरंग का आशय प्रकृति की और गमन नहीं हैं, बलकि ये समाधी की उपरी परत हैं निर्बीज समाधी और गहराई में हैं, तुल्ना में बहिरंग हैं व्युत्थान निरोध संसकार यो, अभिभव प्रादुरुभाव, निरोध अक्छन चित्तांबयो, निरोध पर्णामा व्युत्थान संसकार, अर्थात मन की चंचलता के अभिभव, अर्थात तिरोहित हो जाने और निरोध के संसकारों के प्रादुर भाव, अर्थात प्रकटी करण के ख्षन में, चित्त का निरोध संसकारों से ओत प्रोत होना, चित्त का निरोध परिडाम हैं इससे लाब तस्य प्रशांत वाहिता संसकारात इस निरोध संसकार के बल से चित एकदम प्रशांत वाहिता प्रशांत प्रवाहित हो जाता है गीता में भगवान कहते हैं जितात्मन प्रशांत तस्य अर्थात जिसने अंतह करण और मन समेत इंद्रियों को जीत लिया है चित वृत्ति शांत प्रवाहित है उस योगी में परमात्मा समाहिता परमात्मा सदैव समाया हुआ रहता है यही महर्शि पतंजली भी यहां कहते हैं कि निरोध परिणाम के प्रवाव से चित वृत्ति प्रशांत वाहिता होती है बुरे संकल्प तो समाप्त ही हो जाते हैं भाले संकल्प भी नहीं उठते चित्त में कोई उद्वेग नहीं रह जा था इस समाधी का परिणाम देखें सरवार्थ तैका ग्रतयोह छयोदयोँ चित्तस्या समाधी परिणाम हा चित्त से सब प्रकार के विश्वियों का चिंतन करने वाली वृत्ति का मिट जाना और धे विशय का चिंतन करने वाली एकाग्रता अवस्था का उदै हो जाना चित्त का समाधी परिणाम है उसकी समाधी भली प्रकार है उसके पश्चात की स्थिति का वर्णन करते हैं वृत्यों के निरोध के पश्चात विश्यों का उदै होना शांत होने पर चित का धे में समाहित हो जाना समाधी है तदनंतर जब शांत होने वाली और उदै होने वाली दोनों वृत्यां एक सी हो जाती है वह चित का एकागरता परिणाम है अब चित भाली प्रकार एकागर है ना तो वृत्ति उदय होती है और ना आगे किसी को शान्त करना है अब तक तीन परिणाम बताए गए निरोध परिणाम अर्थात संसकारों का निरोध समाधी परिणाम अर्थात लक्ष मात्र का आभास इन दोनों के पश्चात, शांत और उदै होने वाली वृत्तियां एक सी हो जाने पर चित एकाग्रता में परिणत हो जाता है अब चित के सद्रिश ही भूत और इंद्रियों के परिणाम बतलाते हैं एतेन भूतें द्रियेशों धर्म लक्षण आवस्था परिणाम ब्याख्याता निरोध, समादी और एकाग्रता इन ही के परिणामों के द्वारा पंच सोक्षम भूतों शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध में होने वाले अर्थात सभी इंद्रियों के अंतराल में होने वाले धर्म परिणाम, लक्षन परिणाम और अवस्था परिणाम की व्याख्या भी हो गई योग दर्षन में महरठी ने यहाँ पहली बार धर्म का नाम लिया, जब संसकार का निरोध हो गया, समाधी की स्थिति आप्लावित है, उदय तथा अस्त होने वाले दोनों विकार शान्त हो गए, चित्त में एकागरता परिणाम आया, तब धर्म शब्द का प्रयोग हुआ, यह धर्म परिणाम है, योगी के लक्षन क्या होते हैं, लक्षन प्रकट हो गए, यह लक्षन परिणाम है, योग की अवस्था उसमें भली प्रकार आ गई है, यह अवस्था परिणाम है, निरोध परिणाम, समाधी परिणाम और एकागरता परिणाम के माध्यम से उक्त त इनों का भी वर्णन हो गया योग की अवस्था लक्षण और धर्म प्रकट है यह धर्म क्या है एक प्रश्ण है शांत और उदित होने वाली वृत्यों के लिए कोई देश नहीं अर्थार उन वृत्यों के व्याप्त होने के लिए कोई स्थान ही नहीं बचा धर्म का ये अनुपात जहां है वही धर्मी है शांत होने वाली अविद्या, अस्मितादी, पुनर्जनमादी, जन्म, आयू और भोग के कारण वाली वृत्यान तथा उदित होने वाले समाधी एकागरता परिणाम इत्यादी के अव्यप देश्य व्याप्त होने के लिए कोई स्थान नहीं है धर्म का ऐसा अनुपात, अर्थात, धर्म की इस तुलनात्मक अवस्था में पुरुष, धर्मी, अर्थात, धर्मात्मा होता है इसी अनुपात का नाम धर्म है, वह इश्वर प्राप्त है क्रमान्यत्वं परिणामन्यत्वे हे तुहाँ क्रम की भिन्नता परिणाम की भिन्नता का कारण है एक ही साथ चलने वाले साधकों में कोई शीग्र प्राप्त कर लेता है तो कोई कुछ अंतराल से निरोध, समाधि, एकागरता तथा धर्म, लक्षन, अवस्था, परिणाम सब के साथ एक जैसा प्रकट नहीं होते इसमें क्रमान्यत्वं क्रम की भिन्नता ही कारण है पाद एक में उलेक है कि एक साथ एक जैसे साधक योग साधन में प्रवित्व होते हैं किन्त उन सब के प्राप्तिकाल में भिन्नता आ जाती है क्रम की भिन्नता ही इसका कारण है सब के चित्त की अवस्था एक जैसी नहीं है वही इस अंतराल का हेतु है अनुभूति की उपलब्धि में श्रद्धा का इस्तर पूर्वा पर परिडाम का कारण बन जाता है श्रद्धा वान लभते ग्यानम तक परह सैयते इंद्रिय श्रद्धावान, सैयते इंद्रिय तथा उस्तत्व के परायन पुरुष ही कैवल्य ग्यान प्राप्त कर पाते हैं जिसे यहां निरोध, समाधी, एकाग्रता, धर्म, लक्षन, अवस्था, परिणाम द्वारा कहा गया है सैयम के सधते ही विभूतिया मिलने लगती हैं अभी तीन प्रकार के परिणामों का वर्णन किया गया, अते सर्व प्रथम इनमें सैयम करने का फल कहते हैं परिणाम त्रय सैयमत, अतीता नांगत उग्यानम तीनों परिणामों में सैयम सध जाने से, अतीत, अर्थात भूत, काल तथा अनागत, जो अभी आया नहीं, ऐसे भविष्य या होनी का ज्ञान हो जाता है हम लोगों के गुरू महराज किसी के भी भूत और भविष्य को देख लेते थे हमारे सतीर्थ अग्रजित स्वामी श्री भगवाना नंदजी महराज के चार-पांच बाल सखा भी पूझ्य महराज श्री की शर्र में आ गए महराज जी ने उन से कहा बेटा तुम लोगों में साधु होने का संसकार नहीं है अतेव घर लोट जाओ अपने व्यवसायों में लग जाओ हाँ तुम में से एक का संसकार लगता है सब तो चले गए लेकिन वो एक रुख गया महराज जी बोले बेटा नाम तो यही है गुलाब सिंग लेकिन वे व्यक्तित तुम नहीं हूँ कोई दूसरा ही है उसे भी महराज जी ने किसी प्रकार समझा वुजहा कर वापस भेज दिया इस घटना के दो वर्ष पश्चात हम अनसुया आश्रम पहुँचे मेरे आश्रम पहुँचने से पूर भी पूजह श्री को भगवान ने अनुभव में दिखाया कि एक नदी है उसमें किंचित काला जल बह रहा है भयंकर लहरे उठ रही है नदी के तट पर एक नव्युवग बैठा विकल होकर रो रहा है पूजह श्री वहां आते हैं कह रहे हैं क्यूं रोते हो जल में उतरो पार हो जाओगे मैं हूँ ना मैं देख रहा हूँ डरो मत इस तरह तैरो युवग तैरने लगा चार-पांच मीटर तैरने के पश्चाद युवग को प्रोत्साहित करते हुए महराज जी ने कहा बस बेटा ऐसे ही तैरते रहो पार हो जाओगे प्रातह गुरुदेव ने इस संकेत पर विचार किया कि नदी भावसरिता है इसकी भयंकरता इतनी है उत्ताल तरंगे इसे अगाद और अगम बना रही है कोई युवक इस भावसरिता को पार करने के लिए विकल है जिसका मार्क दर्शन करना है हम पर दृष्टी पढ़ते ही महराज जी ने मुझे पहचान लिया और बहुत प्रसंद हुए संतों में मेरी श्रद्धा थी अभी तक जितने महात्माओं को हमने देखा था महराज जी सबसे अच्छे प्रतीत हुए घोर जंगल का एका की निवास दैदीप्यमान चेहरा सौम में मूर्ती स्नेहिल व्यवहार हमने सादर प्रणाम किया बैठ गए महराज जी ने कुशलक शेम सामान ने परिचे लिया दस पांच मिनट की वारता के अनंतर उन्होंने पूछा साधू तो नहीं होना है हमने सोचा अपरिचित महात्मा हाँ कहने पर कहीं किसी रूड़ी में न उलज़ा दे अता सावधानी पूर्वक टाल मटोल वाला उत्तर दिया महराज अपने बल पर कोई कह तो नहीं सकता कि हम साधू हो जाएंगे हम महराज जी से कुछ दूर चले गए कि कहीं कुछ और न पूछ बैठे महराज जी ने समीब बैठे लोगों से कहा अब हूँ सार कवई काटत है हमें इसे रास्ता बताना है हमने सोचा अब तक जीवन में जितने महापुरुष मिले आप सबसे अच्छे हैं इनसे कुछ साधना के लाइन सीख ले फिर कहीं निकल जाएंगे क्योंकि भजन तो हमें करना है ये नहीं मालूम था कि भजन गुरु महराज कराते है न चाहते हुए भी वहाँ रहना पड़ा भजन भी जाग्रित हो गया और आज भी गुरु महराज श्वास पकड़ कर आगे पीछे साथ है ये ही है सैयम सद जाने के पश्चात महापुरुष की स्थिति भूत भविष्व का ज्ञान उनकी सहज विभूती है इसी प्रकार सब्दार्थ प्रत्ययानाम इतरे तराध्यासा संकरस्तत प्रविभाग संयमात सर्वभूत रुत ज्ञानम शब्द अर्थ और ज्ञान इन तीनों का परस पर अध्यास हो जाने के कारण मिश्ण हो रहा है उसके विभागों में सैयम करने से सर्वभूत रुत ज्ञानम संपूर्ण प्राणियों की वानी का ज्ञान हो जाता है अनसुय आश्रम में ऐसी घटनाय होती ही रहती थी महराज जिप्राया कहते थे कि ये बंदर ऐसा कह रहा है वो चड़िया ऐसा बोल रही है एक बार एक व्यक्ति मंदाकिनी गंगा में इसनान कर रहा था उसकी गठरीक हो गई उसे आश्र है था कि कोई व्यक्ति दिखाई नहीं पड़ा पोटली कौन ले गया उस पोटली में सरकारी कागजात कुछ रुपए एक घड़ी इत्यादी थे लगबग एक घंटा ढूणने के पश्चात उसने महराज जी से निवेदन किया कि सरकार उसमें सरकारी कागजात थे हमारी नौकरी चली जाएगी महराज जी द्रवित हो गए आसन से उठे एक और चल पड़े कुछ दूर चटान पर एक बंदरिया बैठी थी महराज जी ने उधर देखा तो उसने गरदन जुका लिया बोली महराज जी ने कहा देख रहे वह बता रही है वह देख वह व्यक्ति उस चटान पर गया जाडियों की ओट में पोटली पड़ी हुई थी पोटली फट गई थी किम्तु सामान सुरक्षित मिल गए एक समय गुरुदेव एक भक्त के यहां थे थोड़ी दूर पर एक कुत्ता गाड निद्रा में भी भौक रहा था और यदा कदा पाउं भी हिलाता था महराज जी ने कहा यह भी स्वप्र में किसी को भगा रहा है भक्तों ने पूछा भगवन यह किसे भगा रहा है महराज जी ने उसकी ओर द्रिष्टिपात किया और दो मिनट पश्चाद बोले लगता है कल यहां भंडारा होगा पतले भेंकी जाएंगी यहां पर पतल खाने के लिए गाए, कुत्ते, बकरी, इत्यादी एकत्र होंगे यह कुत्ता उनहीं भगा रहा है यह भविश देख रहा है उस समय वहां भंडारी की कोई उजना भी नहीं थी बात आई गई और हो भी गई रात्री को कुछ सब्रांत सेथ लोग भी महराज जी के दर्शनार्थ आए और चले गए दूसरे दिन प्राता ही कुछ लोग कारीगरों के साथ कल्ची, तवा और कडाह लेकर आ गए भंडारे का उपकरम बन गया भंडारा संपन हो गया पत्तल भी फेंके गए सब ने देखा के वही कुत्ता गायों को भगा रहा था महराज जी ने स्मरण दिलाया देखो ये भगा रहा है सचे ही भंडारा हो गया ये है भूत रुत ज्यानम प्राणियों की वाणी का ज्यान हो जाना सती ने भगवान शंकर से कहा भगवन मैंने कोई परिक्षा नहीं ली आपकी तरह मैंने भी उन्हें प्रणाम कर लिया शंकर जी को संदे हुआ ध्यानस्तो होकर बैठ गए और सती जुकीन चरित सब उजाना सती के चरित्र प्रकट हो गए भगवान शिव ने देख लिया कि सती ने सीता का रूप धारण कर परिक्षा लेने का अपराद किया है शब्द अर्थ और आशय को अलग अलग करने की ख्रमता आ जाने पर इन पर सयम करने से सभी प्राणियों का आशय व्यक्त हो जाता है उसने किसी की वानी सुनी वक्ता को देखा वानी को धारण किया कुछ ही पलों में वृत्ति एकतार चलने लगी ध्यान हो गया धे मात्र की प्रतीती रह गई समाधी की अवस्था आ गई तीनों जहां एकत्र हुए सयम सद गया उस सयम से ग्यात हो जाता है कि उस वानी का आशय क्या है यह समस्त क्रिया मिनट दो मिनट में संपन्न हो जाती है क्योंकि सैयम सद्ध चुका है अब देखें प्रकारांतर से सैयम और विभूतियां संसकार साख्छात करणात पूर्व जाती ग्यानम सैयम द्वारा संसकारों का साख्छात कार कर लेने से पूर्व जन्म का ज्यान हो जाता है प्राणी अपनी इंद्रियों द्वारा जो कुछ कर्म करता है तथा बुद्धी द्वारा जो कुछ चिंतन करता है वैसब उसके अंतर करण में संसकार रूप में संचित हो जाते हैं ये संसकार जन्म जन्मांतरों से संग्रहीत होते चले आ रहे हैं। इन संसकारों में संयम करके उनको प्रत्यक्ष कर लेने से योगी को पूर्व जन्म का ज्यान हो जाता है। जिस प्रकार अपने संसकारों के साक्षात से अपने पूर्व जन्मों का ज्यान होता है। उसी प्रकार दूसरों के संसकारों में सैयम करने से उनके भी पूर्व जन्मों का ज्ञान हो जाता है। हम लोगों के सतीर्त स्वामी शिवानंद जी पूज्य महराज जी की शरण में आएं, तो तीसरे दिन महराज जी ने उन्हें संबोधित कर कहा, देखो, कई जन्मों पूर्व हमारा तुम्हारा संबंध था, वही संसकार तुम्हें खींच कर यहां ले आया है, भजन के लक्षन तो नहीं है, फिर भी सेवा करोगे तो पार हो जाओगे। महापुरुष, सैयम का प्रयोग कहीं भी कर ले, उन्हें निर्णे मिल जाएगा कि संसकारों की स्थिति कैसी है, ऐसे महापुरुषों द्वारा सैयम के विभिन प्रयोगों की चर्चा में कहते हैं, दूसरे के चित्त का सैयम द्वारा साक्षात कर लेने से उसके चित्त का ज्ञान हो जाता है, किसी के चित्त का हाल जानने के लिए महराज जी कहा करते थे के उस व्यक्ति का स्वरूप पकड़ कर ध्यानस्त हो जाओ, उसके अंदर क्या है प्रकट हो जाएगा, यह विभूती महापुरुषों में सहज ही पाई जाती है, किन्त वह जानकारे बिना अवलंबन के होती है, क्योंकि योगी के चित्त का वह विशय नहीं है, योगी का चित्त शांथ प्रवाहित है, और उसका चित वेगवान है, चंचल है, वह जिस ख्षण किसी का चित्त पकड़ते हैं, उन क्षणों में क्या प्रवाहित होता है उतना समझ में आ जाता है वह चंचल चित अगले क्षणों में न जाने कहां पहुचा देता काय रूप सैयमात तद ग्राह सक्ति स्थम्भे चक्षू प्रकासा संप्रयोगे अंतरधानम शरीर के रूप में सैयम कर लेने से जब वृत्य की ग्राह या शक्ति रोक ली जाती है तब चक्षू का प्रकाश से संबंध नहोने के कारण योगी अंतरधान हो जाता है शरीर के अंतराल में भजन में लव लग गई ये सैयम है शरीर के अंतराल में जब सैयम सद जाता है तो तद ग्राह ये शक्ति स्तंभ है तब वह दूसरे के देखने में आने वाली शरीर की दृश्यता शक्ति को रोक लेने से दूसरों के नेत्रों की प्रकाशन शक्ति से उसका संबंध ना होने के कारण योगी अंतरधान हो जाता है ध्यान की आरंभिक अवस्था में तिल जैसी छोटी सी वस्थ को नासाग्र के समक्ष देखने का प्रयास करते हैं उसे देखते देखते सुरत को अंदर ले जाते हैं ध्यान में सुरत अंदर चली गई तो आँखें खुली रहती हैं किन्तु दिखाई कुछ भी नहीं पड़ता क्यूंकि आँखें नहीं देखती उनके पीछे विचार देखते हैं विचार हर्दय के अंदर ध्यान में चले जाते हैं ध्यान के समय जिस व्यक्ति की पलके खुली रहती हैं उसका मन ध्यान में अधिक लगता है इसलिए आँखें बंद कर भजन करने का विधान नहीं है आँखें खुली रखकर भजन करें पलक न गिरे तो मन अधिक लगता है मन चंचल है आँखें खुली रहने पर भी मन भजन से भागने लगता है किन्तु भागने का संकल्प ग्यात हो जाता है उसका निवारन भी हो जाता है इस प्रकार मन अधिक लगता है भागवान शिव की ध्यान मुद्रा देखें आखें अरधोन मीलित हैं आधी खुली हैं सादकों को भी ऐसा ही करना चाहिए सोपक्रमम निरुपक्रमम चकर्म तत्सयमाद परांत ग्यानम अरिष्टे भ्योवा कर्म दो प्रकार के है सोपक्रमम उपक्रम सहिद और निरुपक्रमम उपक्रम रहित गीता में इनही को पुन्यकर्म और पापकर्म कहा गया है उपक्रम सहिद अर्थात उपाय से होने वाले और बिना उपाय के होने वाले पुन्यकर्म जो पूरुनता प्रदान करते हैं उपाय जन्य है उपक्रम रहित बिना उपाय के होने वाले पाप कर्म अधोगति की ओर ले जाते हैं इन दोनों की स्थित में सैयम की पहुँच हो जाने पर दोनों संस्कारों की स्थिती समझ लेने पर योगी को मृत्यू का ज्यान हो जाता है ये संसकार कब तक चलेंगे, कब ये शांत होंगे, इसका ग्यान हो जाता है और अरिष्टेव्याह, अरिष्टों से भी साधक को ग्यात हो जाता है कि विपदाओं का प्रवाह कैसा है, कितना है उनके उतार चड़ाव और उनकी गती से भी ग्यात हो जाता है कि अंतिम संस्कार के विले में अभी कितना शेष है शरीर का निधन तो वस्त्र परिवर्तन मात रहे यह मृत्यू नहीं है मृत्यू वही सराहनी है जिसके पीछे जन्न न हो संत कबीर कहते हैं कि यह अवस्ता जीते जियाती है जीवत में मरना भला मरे जो जाने कोए मरने से पहले मरे अजर अमर सो होए जा मरने से जगडरे सो मेरो आनंद कब मरी हों कब पाई हों पूरन परमानंद मन मरा माया मरी हसा बेपरवाह जाका कचुन चाहिये सोई शाहंशा संसार में कहीं मित्रता नहीं होती जो प्रतीत होती है वह पारस पर एक व्यवहार है कदाचित आप किसी से मेत्री करने का प्रयास करें तो उसके विकार आप में भी आ सकते हैं या आपके विकार उसमें संक्रमित हो सकते हैं जीवों के प्रती करुणा हो सकती है किन्तो जहां तक मेत्री का प्रश्न है आदि शंकराचारे जी ने कहा था कह शत्रवे संति निजे इंद्रियान तान्येव मित्रान जितान यान संसार में शत्र कौन है अपनी इंद्रिया यही इंद्रिया यदि जीत ली जाती है तो वही मित्र बनकर मित्रता में बरतती हैं, परम कल्यान करने वाली हो जाती है। भगवान शुरी कृष्ण ने इसी इंद्रिय जय पर बल दिया। अर्जुन, आत्मा ही शत्रु तथा आत्मा ही मित्र है। कैसे जिन पुरुषों द्वारा मन सहित इंद्रिया जीत ली गई, उनके लिए उनहीं की आत्मा मित्र बनकर मित्रता में बरतती है। और जिन पुरुषों द्वारा मन सहित इंद्रिया नहीं जीती गई, उनके लिए उनहीं की आत्मा शत्रु है, शत्रता में बरतती है। इंद्री आदि सैयम में अर्थात इंद्रिय सैयम सद जाने पर बल प्राप्त होता है। सर्वोपरी बल, आत्म स्थिति, आत्म कल्यान वाला बल मिल जाता है। बाह्य द्रिष्टि से देखा जाये तो, सत्रु मित्र सुख दुख जगमाही, माया कृत परमारत नाही, सखा परम परमारत एहू, मन क्रम बचन राम पदनेहू। बलेशु हस्ति बला देन। विविद बलो में सैयम, जैसे जैसे उत्तरोत्तर सधता जाता है, हर प्रकार के सामर्थ का बल मिल जाता है। भगवान श्री कृष्ट कहते हैं। बलं बलवताम चाहं, कामराग विवर्जितं, धर्मा विरुद्धो भूतेशु, कामोस मिभरतर्शभ। काम और राग से रहित बलवानों का बल मैं हूँ। संसार में शाश्वत बल किसी के भी पास नहीं है। काम अर्थात कामना तथर राग अर्थात प्रकृति से लगाव। इंसे अतीत बल, भगवान कहते हैं कि मैं हूँ। ज्यों ज्यों सैयम सधता जाता है, त्यों त्यों हर प्रकार के क्रमोनत सामर्थ का बोध होता जाता है। अप बल तप बल बाहु बल, चौथो है बल दाम, सूर किशोर कृपाते सब बल हारे को हरी नाम। उसे हरी कृपा का बल प्राप्त हो जाता है। पूर्वकाल में हस्ती बल का मापदंड था। भीम में अस्ती हजार हाथी का, दोश्चासन में दस हजार, तथा दृतराश्ट्रो में एक लाख हाथी का बल था। आजकल होर्स पावर बल का पैमाना है। इसी प्रकार सादनाओं की हर अवस्थाओं का बल उत्तरोत्तर उपलब्ध होता जाता है। प्रबृत्या लोकन्या साथ सुक्ष्मव्यवहितवित प्रकृष्ट ग्यालम। इसी पाद के पाँचमे सूत्र में महर्शी ने बताया कि सैयम सद जाने से प्रग्या लोकह बुद्धि अलोकिक प्रकाश धारन करने वाली हो जाती है। ठीक इसी प्रकार समाधिपात के च्छतीसमे सूत्र में ज्योतिश मती प्रवृत्य की चर्चा है। यहां महर्शी कहते हैं प्रवृत्या लोकह। प्रवृत्य भी अलोकिक ज्योति से सैयुक्त हो जाती है। इस आलोक का न्यास करने से सूक्ष्म व्यवहित विप्रक्रिष्ट ग्यानम। सूक्ष्म व्यवधान युक्त और दूर देश में कहीं भी स्थित वस्तु का ग्यान हो जाता है। उदहरण के लिए 1962 एस्वी में भारत पर चीन ने आक्रमण कर दिया। पूझ्य महराज जी ने अनुसुया में भक्तों से कहा। हो चीन ने हिमाले लांग कर हमारे देश पर हमला कर दिया है। अब क्या हो रहा है कोई हमें भी बताता। एक भक्त ने महराज जी को एक रेडियो अर्पित कर दिया। महराज ने पूछा। क्यों रहे। आदमी बताता है कि लोहे का यंत्र। भक्त ने कहा। सरकार यह रेडियो है। यह समाचारों से आपको अवगत कराता रहेगा। उस ख्षेत्र में रेडियो का प्रचार प्रसार उस समय तक नहीं था। एक निश्चित समय पर रेडियो से समाचारों का प्रसारण होता था। समाचारों को सुनकर महराज जी चिंतित हो उठते थे। एक दिन शाम को महराजी खिन्न मुद्रा में बैठे थे, अकसमात वे बोल उठे, कल समाप्त हो जाएगा, कल युद्ध समाप्त हो जाएगा, भगवान ने अभी अभी दिखाया, कि मैं उस वर्फ की पहाडी पर चिलम हाथ में लिए बैठा, कुछ समयो परांत, टीले पर इस पार चीन है, इस और भारत है, दूसरे दिन प्राता समाचार प्रसारित हुआ, कि युद्ध विराम हो गया है, युद्ध विराम हो जाना सामान्य घटना है, सप्न में कुछ भी सुनाई पड़ सकता है, किन्तु वहां का वातावरण, जिसकी चर्चा एक दिन पूर्व में आता है, जथा सु अंजन अंज द्रिग, साधक सिद्ध सुजान, कौतुक देखत सैल बन, भूतल भूरी निधान, गुरु महराज के चरण रज, मृदु अंजन तुल्ले है, उस अंजन से हृदय के नेत्र खुल जाते हैं, वह एकांत शांत स्थल में रहते हुए भी, कहीं का भी कोई कृत्य देख लेता है। चौदा भूवन और अगणित भूवनों का उल्लेक है। वस्तुता, दस इंद्रियां और अंता करण चतुष्टय, अर्थात, मन, बुद्धि, चित्ध और अहंकार, जीव की वृत्तियों के टिकने के ये चौदा स्थल ही चौदा भूवन है। इनकी अगणित प्रवृत्यां अगणित भूवन है। इन चतुरदश स्थलियों में भूत प्राणियों के जब शरण स्थली रहती है, तो यही चौदा अधिभूत है। भूतों के जन्म मृत्य के कारण है। साधना के फल्स्वरूप इन चौदहों में दैवी संपत प्रवाहित हो जाती है। तो यही चौदह अधिदैव, अर्थात दैव का अधिष्ठान बन जाते है। स्तर उन्नत होने पर यही अधि आत्म, आत्मा का प्रसारन केंद्र बन जाते है। दर्शन, स्पर्ष और स्थिति मिलने के पश्चार भूवन समाप्त हो जाते हैं, प्रकृति पुरुशत्व में विलीन हो जाती है। सूर्य में सैयम करने से समस्त भूवनों का ज्यान हो जाता है। सूर्य जियोतिर में परमात्मा का प्रतीक है। भागवान शुरी कृष्ण गीता में कहते हैं, कि सूर्य के मार्ग से गय हुए लोग पुनरा वर्तन को नहीं प्राप्त होते। यही महर्षि पतंजली भी कहना चाहते हैं, कि चिंतन जब परमात्मोन मुखी हो जाता है, तो भूवन ग्यानम, भूवनों का ग्यान हो जाता है। किस भूवन में हमारा कहां लगाव है। भूत कितना, दैव कितना, आत्मा का आधिपत्य कितना है। इन सब का ग्यान हो जा चंद्रमा में सैयम करने से तारों की सन्रचना का ग्यान हो जाता है यह जगत ही एक रात्री है यानिशा सर्व भूतानाम तस्याम जागर्ति सैयमी जगत रूपी रात्री में सब सोय है इसमें सैयमी पुरुष जाग जाता है इस जगत रूपी रात्री में जब उन्हें परमात्मा का क्षीन्ड प्रकाश मिलने लगता है तो तारा व्यूह ग्यानम तारों की स्थिति का ग्यान हो जाता है के चित्वृत्ति के तार, सूत्र, इनकी गति कहां कहां है, ग्रन्थि कहां कहां पड़ी हुई है, इसके व्यूख का ग्यान हो जाता है, अब देखें, साधना में स्थिर ठहरने का परिणाम। द्रुवतारे में सैयम स्थिर करने से, तारों की गति का ग्यान होता है। स्तंभ वृत्ति की परिपक्व अवस्था में, जब सुरत अचल स्थिर ठहर गई, तग गति ग्यानम। उन तारों की गति का ग्यान हो जाता है। के चित्वृत्ति का वेग कैसा है। कभी चित्व अचल ठहरने लगता है, कभी उद्वेग आता है। कभ कैसा चिंतन उभरने वाला है, उभरने से पूर्व ही उसका ग्यान हो जाता है। इसलिए उद्वेग आने से पूर्व ही शान्त हो जाता है। यह सब चिदाकाश में ही होता है। सैयम से नावी चक्र की पकड़ा आ जाती है तो काय व्यूह ज्यानम शरीर की स्थिति का पूरा-पूरा ज्यान हो जाता है। नाभी केंद्र का प्रतीक है। वृत्ति सिमटकर जब अपने उद्गम में स्थित हो जाती है तो काय व्यूह ज्यानम पुना-पुना काया निर्माण के क्या कारण है। कितनी शरीर और पाने हैं इसका ग्यान हो जाता है। बुद्ध को पिछले कई सो जन्मों का ज्यान हो गया था। गुरु महराज को दिखाई पड़ा कि वे गत सात जन्मों से साधु थे। जड़ भरत को म्रिग योनी में भी ज्यान था। काक भुशंडी को हजारों जन्मों का ज्यान था। सैयम इस स्तर पर पहुँशते ही ज्यान हो जाता है कि शरीरों का क्रम अर्थात तारितम में कहां तक है कैसा है। कंठ कूप में सैयम करने से भूक और प्यास की निव्रित्ती हो जाती है। जब कंठ पर केवल परमात्मा का ही नाम रह जाता है। परमात्मा की स्मृति सदैव कंठ पर रहती है। तो समस्त आशा, तृष्णा और वासनाओं की भूक प्यास तिरोहित हो जाती है। श्री राम चरित मानस में प्रकरण आता है कि भगवान राम विश्वा मित्र आश्रम पहुंचे तो महर्श्री ने उन्हें अधिकारी के रूप में पहचाना और उन्हें विद्या प्रदान की। जाते लाग न छोधा पिपासा, अतुलित बल तनु तेज प्रकासा। मंत्र तो वे इतना प्रभावशाली जानते थे, किन्तु इसी मंत्र ग्रहन के अनंतर जब वे जनक पुर पहुंचे, वहां राम जी तो मुख्य अतिति ही ठेरे, वहां तो छप्पनों प्रकार के व्य चल रहे थे, रहे गुर्देव विश्वामित्र जी, वह भी करी भोजन मुनिबर विज्ञानी, लगे कहन कचु कथा पुरानी, पहले विद्वत भोजन किया, तत पश्चात पुरातन कथा कहने लगे, मंत्र का प्रभाव दिखाई नहीं देता, जहां भूख प्यास न वश्टुत यह है रामचरित मानस, राम के वेचरित्र जो मन में प्रवाहित हैं, इसमें है विज्ञान रूपी राम और विश्वास रूपी विश्वामित्र, विज्ञान बिना तार का ग्यान, अर्थात अनुभव, विश्वास जब अनुभव से संयुक्त हो जाता है, तो विद्या ब्रम्ह तत्व को विदित कराने वाली हो जाती है। अतुल निय शक्ती है परमात्मा, साधक उससे सैयुक्त हो जाता है, फिर उसे किसी प्रकार की आकांख्षा पेपासा नहीं रहती, वै सदा सदा के लिए तृप्त हो जाता है। परमात्मा में सुरत लगते ही भूख प्यास का भान समाप्थ हो जाता है। यही कारण है कि महराज जी के साधन काल में दो तीन दिनों का उपवास एक सामान्य घटना थी। साथ उपवास, चौदह उपवास करने पर भी महराज जी के चहरे पर ठतान के लक्षन नहीं होते थे। चौदह उपवास के पश्चार शरीर में गर्मी की अधिकता से लगुशंका के साथ रक्त जैसा कुछ देख कर पूज्य श्री ने भगवान को भी कुछ खरी खोटी सु चल रहा है, दो-चार दिन में शरीर भी छूट जाएगा। जब शरीर ही नहीं रहेगा, तो भजन कौन करेगा। उस दिन भगवान ने कहा, ठीक है, खाना ही चाहते हो, तो कल से खाओ। दूसरे दिन से भोजन की अयाचित व्यवस्था चल निकली। किन्तु महराज जी विचार करने लगे, कि भगवान ने रूखे शब्दों में ऐसा क्यूं कहा, कि खाना ही चाहते हो, तो कल से खाओ। भगवान चाहते क्या थे। भगवान से उत्तर मिला। यदि 21 दिनों तक अन ग्रहन न करते, तो जीवन परियंत भोजन करनी की आवश शक्ता ही न रहती। इसी प्रकार बैठे रहते, चहरे पर शिकन तक न आती। दात पर यह यह है, कि जब सैयम कंठ कूप में पहुँच जाती है, तब साधक में भूख प्यास सेहन करनी की ख्षमता आ जाती है। कूर्म नाड्याम इस्थेरियम कूर्म नाडी में सैयम सदने से स्थिर्ता आती है। आयुर्वेद शास्त्र में प्राण की समवाही का मुख्य नाडी को कूर्म नाडी संग्या से अविहित किया गया है। प्रान वायू में व्यक्ति केवल श्वास ही नहीं ग्रहल करता, अपे तु उसी के साथ वायू मंडल के संकल्प भी ग्रहल कर लेता है। श्वास के साथ आने वाले संकल्पों पर सैयम करने से योगी संकल्पों से परे हो जाता है। पुनह संकल्प उसमें विक्षोव उत्पन्द नहीं कर पाते जिससे चिंतन धारावाही होने लगता है। महर्शी ने नाम से तादात में अस्थापित करते हुए यहां कूर्म का दृष्टांत दिया है। किंचित आहट पाते ही कच्छुआ अपनी ग्रीवा, पाव, इत्यादी अंगों को सुरक्षत आवरण समेट लेता है। इसी प्रकार साधक विश्यों में विचरती हुई इंद्रियों को अंतरमुखी कर लेते हैं। गीता में भागवान श्री कृष्ण भी कूर्म का उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। कूर्मूंगानी वसर्वशह, इंद्रियाणी इंद्रियार्थे भ्यह, तस्यप्रग्या प्रतिष्ठितां। जिस प्रकार कच्छप अपने अंगों को समेट लेता है। ठीक वैसे ही यह पुरुष जब सब और से अपनी इंद्रियों को समेट लेता है। तब उसकी बुद्धी स्थिर होती है। खत्रे का भान मिठते ही कच्छप अपने अंगों को पुना फैला लेता है। क्या इसी प्रकार स्थित प्रग्य महापुरुष पुना विश्यों में अनुरक्त हो जाता है। इसका समाधान भागवान इस प्रकार करते है। प्रविनिवर्तन ते निराहा रस्य देहिनं रसवर्चम्रसोप्यस्य परम्त्रिष्ट्वा निवर्तते। इंद्रियों द्वारा विश्यों को न ग्रहण करने वाले पुरुषों के विशयतों निवृत्त हो जाते हैं। क्योंकि वे ग्रहण ही नहीं करते। किन्तु विश्यों के प्रति उनका राग निवृत्त नहीं होता। ऐसे योगी का वहराग भी परम द्रिष्टवा परम तत्व परमात्मा का साक्षात कर निवृत्त हो जाता है। कूर्मनाडी में सैयम से महर्षि पतंजली का भी यही अभी प्राय है। मूर्धा जोती में सैयम होने से सिद्ध पुरोशों के दर्शन होते हैं। फुर्द्वा मस्तिष्ग यह मस्तक को कहते हैं जहने संकल्प विकल्प जागृत होते हैं उसमें सेख्जम भली प्रकार صद जाने पर सिध्ध दृशनम् संपूर्ण सिध्धूं 카 दृशन हो जाता है कि इन सिध्धों का सिध्धत्व क्या है उन सभ में जो पर्म्तत्व का सं चार है उस परमात्मा का विदित हो जाना सद जाना ही सर्वोपरी सिद्धी है गीता में भी इस सैयम की चर्चा है सर्वद्वाराणि सैयम्य मनोर्विदि निरुध्यच मूर्ध्याधायात्मनः प्राणं आस्थितो योगधारणा मूर्थात इंद्रियों के दर्वाजों को रोक कर अर्थात इंद्रियों को वासनाओं से समेट कर मन को हृदय में स्थिर कर प्राणं अर्थात अंतह करण के व्यापार को मूर्ध्याधाय मस्तिष्क मेही निरोध कर ओम् इतना ही जो अक्षय ब्रह्म का परिचायक है उसका जब तथ मेरा इस्मरण अर्थात ध्यान करता हुआ जो त्यजन्देहं देहा ध्यास का त्याक कर जाता है वह परमगति को प्राप्त होता है महर्षि पतंजली का भी अभिप्राय यही है कि मूर्धा में इस्थित ज्योती में सैयम करने से सिद्ध पुरुषों के दर्शन हो जाते हैं प्रातिभाद्वा सरवं प्रातिभ ज्यान उत्पन होने से बिना सैयम के ही योगी को समस्त बाते ज्यात हो जाती है परमात्मा के निर्देशन से संचालित ग्यान प्रातिभ है प्रातिभ ग्यान हो जाने से बिना किसी प्रयास, सहज, बैठे-बैठे सब कुछ जानकारी हो जाती है व्यक्तियों के आने से पूर्व ही पूझ ये महराज जी उनके बारे में बता दिया करते थे कभी-कभी महराज जी स्वगत कथन करने लगते थे हम, अब चले है, ससुराल से कूडा लेकर आ रहे है इन्हें बैठने को दो, खाने को दो, हल दे, हलवा दे, खोदने को पैना दे हम लोग सोचते महराज जी किसे खरी-खोटी सुना रहे कुछी समयोपरांत, चार-छे महात्मा द्रिष्टी गोचर हुए महराज जी ने कहा लगता है घर पर जुताई बुवाई धान की रुपाई इत्यादिकारे समाप्त हो गया आब धोती का पुंचल्ला छोड़कर उसे अचला बना लिया और चल पड़े तीर्थ करने कुछ एक डाट सुनकर भाग जाते किन्तो फिर भी यदि वे दर्शन करने आ जाते तो महराज जी उनके लिए समस्त व्यवस्थाय प्रदान कर देते थे कभी कभी महराज जी को संकेत मिलता कि कोई अच्छे महात्मा आ रहे है हम सब को सचेत कर वे निर्देश देते देखना निकलने न पाएं कोई अच्छे महात्मा आ रहे है इतने में विक्षिप्त सा कोई दृष्टी गोचर होते ही पूजिश्री कहते यही हैं इन्हें ससम्मान ले आओ इनकी सेवा करो अपने समीप आसन देकर महराज जी उनका कुशल ख्रेम पूछते कि आज कल किधर विच्रण हो रहा है इस प्रकार परस्परवारतालाप में सत्संग के सूख्ष्म पहलूओं को सुनने का सौभाग्य हम सब को भी मिल जाता महराज जी को हर प्रकार की जानकारी वहां बैठे ही बैठे आहरनिश होती ही रहती थी यह है प्राते भग्यान का ही प्रभाव था प्रिदये में सैयम होने से चित के स्वरूप का ज्यान हो जाता है उस समय चित का स्वरूप कितना सूख्ष्म निर्मल या कितना विक्रित है इसकी स्पष्ट जानकारी हो जाती है ऐसे चित में न किसी प्रकार का उद्वेग आता है न साधना में कोई परिवर्तन इसलिए जो कुछ है प्रत्यक्ष है सत्व पुर्षयो रत्यंता संकीर्ण योह प्रत्यया विसेसो भोगह परार्थात स्वार्थ सैमात पुरुष ज्यानम सत्व अर्थात बुद्धि में प्रसारिक प्रकृति तथा पुरुष दोनों परस पर अत्यंत भिन्न है उसका अविशेश प्रत्यय अर्थात एकतासा होना भोग है जीव के आवागमन का कारण है परार्थ जो परमधन को उपलब्ध कराने वाली क्रमोननत योगविधी है उसके द्वारा स्वार्थ अर्थात स्वार्थ अर्थात आत्मिक संपद में सैयम करने से पुरुष का ज्यान हो जाता है परम पुरुष केवल आत्मा है उस विशुद्ध आत्म स्वरूप का दर्शन हो जाता है उसकी विशेशताओं का ज्यान हो जाता है भजन की विधी वही निर्धारित विधी है अभ्यास करना है प्रणव का ओम का जब मात्र सद्गुरु मिश्वध्धा तप स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान अश्टांग योग का विधिवत पालन सैयम स्वरूप की स्थिति परियंत जितने भी साधन है उनका नाम परार्थ विद्या है इस परार्थ साधन के द्वारा जो स्वार्थ को साध लेता है स्वार्थ में सैयम करने से पुरुष ग्यानम परम पुरुष परमात्मा का ग्यान हो जाता है अब द्रश्टा का अपने स्वरूप में स्थित होना ही शेश रहता है प्रातिव स्रावन वेदना दर्शा स्वाद वारता जायंते। उस स्वार्त सैयम के सधते ही कई एक सिध्धियां प्राप्त हो जाती है। जैसे एक प्रातिव परमात्मा के निर्देशन से संचालित ग्यान। जिससे योगी को बिना किसी प्रयास अर्थात सैयम के सहज बैठे बैठे सब कुछ जानकारी होती रहती है। दो श्रावण योगी दूरस्त ध्वनियों को भी सुन सकता है। उसकी श्रवणेंद्रिय दिव्य हो जाती है। वह दिव्य ही सुनता है। तीन वेदन योगी का इस पर्ष ग्यान भी दिव्य हो जाता है। चार आदर्ष उसे दिव्य रूप दर्शन करने की शक्त ही आ जाती है। पांच आस्वाद योगी ब्रह्म पियूश का पान करने लगता है। भौतिक रसों में उसे कोई स्वाद नहीं रह जाता। छे वार्ता वर्ति शब्द में आण। प्रत्यय लगने से वार्त शब्द बनता है। उसी का बहुवचन वार्ता है। वर्ति सुगंध युक्त होता है। ऐसे योगी में भी दिव्य गंध अनुभव करने की शक्ति का आविर्भाव हो जाता है। इन सिद्धियों के प्रादुर्भाव से योगी को उनमें अनुरक्त नहीं होना चाहिए। उसकी द्रिष्टी मात्र लक्षे पर होनी चाहिए। सिद्धियां साधना को उत्साहित करते हैं। ये मार्ग में मिलने वाली सुविधाएं हैं। इनमें उलजकर साधक को अपना गंतव्य नहीं भूलना चाहिए। इसी लिए महर्षि सतर्क करते हैं। टे समाधा भुपसरगा व्युथाने सिद्ध यहां। उक्त छै प्रकार के सिद्धियां समाधी की सिद्धि में कैवल्य प्राप्ति में विग्ण हैं। सम और आदि तत्व परमात्मा में प्रवेश के मार्ग में व्यवधान हैं। ये योगपत की विभूतियां हैं शोभा स्वरूप होती हैं। किन्तु जिस साधक की दृष्टी लक्ष पर है वह इनकी ओर देखता भी नहीं। ये विभूतियां साधक में आती ही हैं। इने प्रकट होना भी चाहिए। इससे साधक का उत्साह वर्धन होता है। किन्तु साधक इनहीं को उपलब्धि मान कर इनके भोग में उलज गया। तो यही सिद्धियां कैवल्य प्राप्ति में उसी प्रकार बाधक हैं। जितना काम, क्रोध, राग, द्वेश, इत्यादी। अतह साधक की द्रिष्टी सदैव लक्ष पर होनी चाहिए। इसके साथ ही। बंध कारण से थिल्यात, प्रचार संवेद नाच्य, चित्तस्यो पर सरीरावेश हा। बंधन के कारणों, अर्थात, कर्म और तज्जनित संसकारों की शिथिल्ता से, और प्रचार संवेद नाच्य, चित्त की शांत प्रवाहित अवस्था का ज्यान होने से, चित्त का दूसरे के शरीर में प्रवेश संभाव है। ऐसे चित्त के द्वारा किसी के स्वरूप को पकड़ ले, उसके मन में उठने वाले संकल्प विकल्पों का ज्यान हो जाता है। यह प्रयोग पूझ्य गुरु महराज प्रायक करते ही रहते थे। कोई अनसुय आश्रम में आता तो वे गुन-गुनाते काम रूप कही कारण आया। वे ध्यान द्वारत तत्काल देख लेते थे और बता भी देते थे कपटी कहीं का। उपर से बक ध्यान लगाता है पक का ढठोंगी। यह जानकारी प्राप्त करना सैयम का ही एक स्तर है। दूसरे के शरीर को चिंतन से पकड़ कर ज्यूही धारण किया। ध्यान जमा समाधि में सुरत सम गई। सैयम सधा। दूसरों का हाल-चाल पकड़ में आ जाता है। उदान जया जलपंक कंट का दिश्व संग उत्क्रामतिष्चा। उदान वायू को जीत लेने से जल, कीचल, कंट का दिश्व संग उत्क्रामतिष्चा। उसकी गति ओर्ध्व हो जाती है। उदान वायू का ख्षेत्र कंट से शिर तक है, जो उपर की ओर्गमन करती है। यह जीव को पाप पुन्य कर्मों के अनुसार भाली बुरी योनियों में फेंकती है। इस ख्षेत्र पर सैयम सद जाने पर योगी संसार समुद्र की विशयवारी से निरलिप्त रहता है। काम, क्रोधादी, शडविकारों के शूल उसे व्यथित नहीं कर पाते। उसकी गती प्रकृति की और अधों मुखी नहोकर परमात्मा की और ओर्धवरेता की हो जाती है। एक स्थान पर सत्संग का आयूजन था। जैसा कि सत्संग में प्राया होता है, शोताओं को नीन आ गई। सत्संग करने वाले महत्मा जी बोले। सत्संग में फूल बरसते हैं, खुश्बू फैलती है, मधुर गंध से निद्रा आ जाती है। नाजगाने में निद्रा नहीं आती, क्योंकि वहां काटे बरसते हैं, कभी लोभ के, कभी राग के, कभी द्वेश के, तो कभी वासना के। ते सबसूल नाम को जाना, ये शूल अनंत हैं, महा पुरुष में उनसे निरलेप रहने की खुशमता आ जाती है। लिप्यते नसपापेन, पद्म पत्र मिवाम भसा। गीता में भगवान कहते हैं, कि जिस प्रकार कमल के पत्ते के उपर लाखों लहरे दिन भर में आती और जाती हैं, किन्तु वह पत्र जल या कीचल से प्रभावित नहीं होता। इसी प्रकार महा पुरुष पर इन विकारों का प्रभाव नहीं पढ़ता। समान जयात ज्वलनुम। समान वायू को सयम द्वारा जीत लेने से योगी का शरीर दीप्तमान हो जाता है। जो तिर मैं परमात्मा है। उस परमात्मा का तेज उस योगी में प्रस्फुठित हो जाता है। समान वायू शरीर में हृदय से लेकर ना भी परियंत रहती है। चित्वृत्ति एक वायू मंडल है। जब सयम इसे सम प्रभावित करने में सध जाये। तो योगी भले बुरे उद्वेगों से विचलित नहीं होता। इश्वरी ये तेज की दीपती उभार जाती है। पूज्य गुरु महराजी कहते थे। हो। मेरा शरीर काला काला न जाने कैसा था। कि अवध ये शरीर है। जिसमें अवध्य स्थिति का सूत्रपात है। इस मानवतन में जब भगवान के प्रादुर भाव का समय आता है तो यह शरीर संपूर्ण शोभा की खान हो जाया करता है। जीव श्रेडी वाले स्वभाव तिरोहित हो जाते हैं। इश्वरिय वायु मंडल उन प्रभु की विभूतियां उतर आती है। चित-शांत, सम-प्रभावित हो जाता है। इस समता में सईयम सद जाने पर चित में उद्वेग नहीं आते। ज्वलनम, परमात्मा के ज्योतिर में स्वरूप का प्रभाव प्रकाश उसमें उभारे आता है। योगी का शरीर दीपतिमान हो उठता है। श्रोत्रा का सयोह संबन्ध सयमाद दिव्यं स्रोत्रम श्रोत्र अर्थात कान और आकाश के संबन्ध में सयम कर लेने से योगी के शोत्र दिव्य हो जाते हैं सयम इतना उन्नत हो गया कि श्रोत्र आकाश से शब्द पकडने लाइक हो गया तब शोत्र दिव्य हो जाते हैं अलोग एक वायु मंधल को ग्रहण करने लाइक हो जाते हैं शोत्र केवल श्रवणेंद्रिय का नाम नहीं है बधिरत्व दोशवाले भी परमात्मा की प्राप्ति कर सकते हैं जो प्रशक्ति कान को सुनने के लिए प्रेरित करती है समुझी पड़े जब ध्यान धरे प्रकृति की कोई ध्वनी या संगीत लहरी उस योगी को प्रभावित नहीं कर पाती उसके शोत्र दिव्यक्षमता से संयुक्त हो जाते हैं काया काशयोह शरीर और आकाश के संबंध में संयम करने से लगतूल समापत्ते है शरीर रूई के सदरिश हलका हो जाता है और आकाश में ही सदा चलने की शक्ति आ जाती है सुरत आकाश वत्त हो जाती है धारा वाहिक चलने लगती है कोई अवकास की नव बिन उपावई आकाश ऐसी वस्तु है जहां लोगों को शामती मिलती है यह चिदा काश और काया काश में सयम योगपत में मिलने वाली विभूतियां है इस ख्षमता के अनंतर देहा ध्यास मिट जाता है बाहर सुरिष्टी में जो कुछ दिखाई सुनाई पड़ता है उसमें कलपना रहित वृत्ति का प्रवाहित होना महा विदेहा वस्ता है कुछ भी सामने पड़ जाए उसके प्रति संकल्प विकल्प नहीं कि क्या है इस महा विदेहा वस्ता के आने से प्रकाश का आवरण ख्षिर्ण हो जाता है द्रश्टा और साधक के बीच का आवरण ख्षिर्ण हो जाता है आवरण था भाला बुरा ग्रहण करना अब वे ग्रहण ही नहीं करता तो आवरण कहां से आएगा बुद्धि में आत्मा का प्रकाश जितनी मात्रा में हुआ है आगे जितना शेश है उसे समझने की बाधा अब समाप्त हो गई गीता में भगवान कहते हैं बायस्पर शेश्व सक्तात्मा विंदत्यात्मनियत सुखम सब्रम्ह योग युक्तात्मा सुखमक्षय मश्नुते बाह संसार के विशय भोगों में अनासक्त पुरुष अंतरात्मा के सुख को प्राप्त होता है यहीं महर्शि पतंजली कहते हैं कि उसके प्रकाश का आवरण समाप्त हो जाता है बुद्धि में इश्वरिय प्रकाश के आने में जो रुकावट थी वह दूर हो जाती है अग्रेतर सूत्र में कहते हैं स्थूल सरूप सूक्ष्म अन्वे आर्थवत्व सैमात भूत जयहा स्थूल स्वरूप सूक्ष्म अन्वे और अर्थवत्व इन पाँच प्रकार की अवस्थाओं में सैयम करने से भूत जयह समस्त भूतों पर विजय प्राप्त हो जाती है गीता में है इश्वरह सर्व भूता नाम हृद्येशे आरजुन तिश्ठति समस्त भूतों के हृदय में इश्वर का निवास है भूत का अर्थ है जीवित प्राणी किन्तो जीवित प्राणियों का मूल कारण भूत पंच महाभूत आकाश प्रित्वी अग्नी जल और वायू इनकी पाँच तनमात्राएं शब्द स्पर्ष रूप रस और गंध यह भूतों का स्थूल स्वरूप है जहां इनका दृष्य दिखाई पड़ा तो स्वरूप प्रकट हो गया दृष्य देखा वैं स्थूल है स्वरूप स्पष्ट होते ही उसकी सूक्ष्म अवस्थाएं समझ में आगे उनका अन्वय उन्हें अलग-अलग विशलेशन करके देखना होता है अन्ति मवस्था अर्थ वत्व अर्थात उसकी गुडवत्ता प्रयोजन वत्ता है कि वस्थू सजाती है या विजाती है इसका जो स्वरूप प्रकट हुआ है कलेशों की ओर ले जाने वाला है यह कलिश्थ है जब इस अवस्था का सईयम हो जाता है पँच भूथों का विशलेशन करने की ख्शमता आ जाती है तब भूथों पर विजय प्राप्त हो जाती है यह सईयम करम करम से होता है स्थूल रूप जब दिखाई पढ़ा कानों से सुन लिया स्थोल रूप समक्ष आ गया उसका स्वरूप कैसा उसके अंतराल में गहराई कैसी सुक्ष्मता क्या विशलेशन क्या प्रयोजन क्या है उस प्रयोजन को समझा और समझ कर जो लग गया तो सदैव स्वरूप की ओर ही बढ़ेगा पंच भूतों पर विजह प्राप्त हो जाती है इन भूतों से उत्पन्न इंद्रियों की पकड़ में आने वाला कोई भी दृश्य योगी को भटका नहीं सकता इसके साथ ही एक विशेश लाब होता है ततोणि मादि प्रादुरुभावः काय संपत धर्मान भिगात अश्चा उस भूत जैसे अडि मादि आठ से धियों का प्रकट हो जाना काय संपत की प्राप्ति और उन भूतों के धर्मों से बाधाना आना यह तीन प्रकार की योग्यता आजाती है शास्त्रों में अडिमा, लगिमा, महिमा, गरिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, वशित्व और इशित्व अश्ट सुधिया कही गई है अश्टधा मूल प्रकृति में अश्ट स्विधियों का संचार हो जाता है सोक्ष्म से भी अति सोक्ष्म वस्तूओं का ज्यान अडिमा है महापुरुष का बालवत स्वभाव लगिमा है जिसके संदर्भ में किसी भी सेवा को वहतुच्छ नहीं समझते भगवान श्री कृष्ण पतल उठाने लगे भगवान बुद्ध अपने एक रुग्ण शिष्ष को इसनान कराने लगे दवा पिलाने लगे पूज्य महराज जी दर्द से छटपटाते एक शिष्ष को पाउं से दबाने लगे साधक ने संकुचित हो कहा महराज आप स्पर्ष न करें किन्तु आपने गर्दन से पाउं तक दो चार बार दबा कर कहा देखो अब ठीक हो जाएगा दर्द दूर भी हो गया इश्वर की महिमा साधक में आ जाती है उसकी महिमा प्रसारित होने लगती है सैयम सद जाने पर दत्ता तुरे की महिमा का विस्तार होने लगा भीड बढ़ने लगी भजन चिंतन में व्यवधान होने लगा तो उन्होंने भगवान से निवेदन किया कि इतनी भीड पीछे क्यों पड़ी है भगवान ने कहा आपके हुर्दय में मैं आ गया हूँ इसलिए लक्षमी जी आपकी सिवा करना चाहती है गरिमा के रूप में योगी की गौरव पूर्ण अवस्था आ जाती है बिना रुकावट इच्छे पदार्थों की आपूर्ती प्राकाम में है पूज्य गुर्देव को मुंबई विचरनकाल में एक ठेले पर नारियल देख उसे खाने की इच्छा हुई किन्तु पैसे तो थे नहीं अतह आगे बढ़ गए एक व्रिक्ष के नीचे बैठ गए इतने में एक कववा उसी ठेले से गरी का एक टुकड़ा उठाकर उसी व्रिक्ष पर आ बैठा नारियल का टुकड़ा उससे छूटकर महराज जी के समक्ष गिरा भगवान से शकुन संकेत मिला दाहिने पेट और दाहिने पैर में स्पंदन होने लगा जिसका आशे था कि लेकर खालो जो इच्छा करिया हु मनमाही हरी प्रसाद कचुद्दुर लभनाही सब भावों पर स्वामी भाव इशित्व है जैसे गीता में क्षत्रिय स्वभाव के वरणन में आता है दान मीश्वर भावश्च क्षात्रम कर्म स्वभाव जम जाता है तद्धर्मान भिगातश्च उन भूतों के विशय शांत हो गए है इसलिए अब धर्म में किसी प्रकार का व्यवधान नहीं होता काय संपत का स्वरूप सूत्रकार ने स्वयम प्रस्तुत किया है रूप लावन्य बल और वज्र के समान गठन ये शरीर की संपदाए है सैयम की इस उंचाई पर योगी में कान्ति और शारीरिक साउष्ठाव आ जाता है महापुरुषकु निवृत्ति के पश्चात रोग होते ही नहीं ऐसे योगी किसी का रोग स्वयम स्वीकार कर लें तभी वे रुग्ण होते हैं अन्यता कभी नहीं पूज्य महराज जी के जीवन की एक घटना इसी तथे को उद्गाटित करती है पूज्य गुरुदेव आसन पर बैठे थे एक दिन एक पंडित जी समीप वर्ती गाउं से आए प्रणाम किया उन पर द्रिष्टी पढ़ते ही गुरु महराज ने कहा पांडे अच्छा हुआ आ गए पूड़ी बनाओ उसने कहा महराज मैं तो मर रहा हूँ मेरा तो हाथ ही नहीं उठ रहा है पता नहीं क्या हो गया हाथ में दो दिन से नीम तक नहीं आई महराज जी ने कहा हाथ इधर ला उन्होंने उसका हाथ पकड़कर दो चार बार उसका हाथ दबा कर देखा और कहा विभूती खाल अब जाओ बनाओ पूड़ी उसने पूड़ी बनाया खाथ हिला कर चला भी गया किन्तो महराज जी के हाथ में दर्ध होने लगा नवे दिन तो ना रात चैन पड़े न दिन गर्म जल से सिकाई करने से कुछ राहत होती थी प्रतीत होता था मानो हड़ी से फोड़ा निकल रहा हो गुरुदेव ने भगवान से पूछा जब निवृत्ती हो गई पाप है ही नहीं तब ये मरडान तक पीड़ा क्यों भगवान ने बताया बारह महीने उस पांडे को कश्ट उठाना था उसका रोग आपने ले लिया है तो बारह दिन तो जेले महराज ने कहा गण ना करो कितने दिनों से फोड़ा हुआ है शिश्यों ने बताया आज नवा दिन है महराज ने कहा दस ग्यारह और बारह तीन दिन चेश है बारवे दिन फोड़ा फट गया दर्द समाप्त हो गया ऐसे कई गटनाओं के पश्टात कोई दुखी आता भी तो महराज जी उसका इस पर्ष महीं करते थे केवल उसे धूने की विभूती दिला देते थे इतने से वो ठीक भी हो जाता था ग्रहन सरूपा स्मिता अन्वय आर्थवत्व सैमाद इंद्रियाज जयह ग्रहन स्वरू अस्मिता अन्वय और अर्थवत्व इन पांचों अवस्थाओं में अलग-अलग सैयम करने से मन सहित समस्त इंद्रियों पर विजय प्राप्त हो जाती है इंद्रियों का कार्य है ग्रहन करना आँखों ने देख लिया ग्रहन कर लिया श्रमण करना कान का ग्रहन करना है रसना को स्वाद का बोध उसका ग्रहन करना है नासी का गंध ग्रहन करती है ग्रहड से उन वस्तूओं का स्वरूप स्पष्ठ होता है अस्मिता उन वस्तूओं के भले बुरे उप्योग का मिश्रण है अन्वे में वस्तू का विशलेशन तथा अर्थ वत्व में वस्तू की प्रयोजनता का विचार किया जाता है कि यह क्लिष्ट है अत्वा अक्लिष्ट। इस प्रकार विशलेशन द्वारा साक्षात कर लेने से इंद्रियों पर विजय हो जाती है। यही भाव रामचरित मानस की इन पंक्तियों में त्रश्टव्व्य है। जडचेतन गुण दोश मय विस्व कीन करतार संत हंस गुण गहां ही पय परिहरी बारी बिकार भरतु हंस रभी बंश तड़ागा जनम कीन गुण दोश विभागा। भरत जी में ये ख्षमता थी। हनुमान जी में भी ऐसी ख्षमता थी। वह समुत्र लंगन कर रहे थे। मार्ग में सिंह का नामक राक्षसी मिली। वह उनकी छाया पकड़कर अवरोध कर रही थी। हनुमान ने उसका कपट पहचान लिया। ताहि मारि मारुत सुत बीरा बारिधि पार गयव मति धीरा। उसे मार करवे आगे बढ़ गए। इस प्रकार विवेक पूर्वक सैयम करने से इंद्रियों पर विजय प्राप्त हो जाती है। साधक में जब सदा सचेत रहने की खुषमता आ जाती है, तो इंद्रियों पर विजय हो जाती है, ऐसी दशा में इंद्रियां विकार उत्पन्न कर भठका नहीं सकती, क्योंकि इंद्रियों की गतिविधी साधक पहचान चुका है, इसलिए वे भठका नहीं सकती. त्वम् विकर्ण भावः प्रधान जयश्चा उस इंद्रिय जैसे मनोज वित्वम्, मन के सद्रिश गति, विकर्ण भावः शरीर के बिनाभी विश्यों का अनुभव करने की शक्ति, और प्रधान जयः प्रकृती पर अधिकार, ये तीनों योग्यताएं आ जाती है, इंद्रियों पर विजय से मनोज वित्वम्, मन में ही साधना गतिशील हो जाती है, वह बाहर कुछ भी नहीं सोचता, जब गति मन में ही सिमट गई, तब शरीर का संबंध कट जाता है, यही बिना शरीर के विश्यवस्त को समझ लेना ह वैश्यवसंत नाभादास जी के गुरू ध्यान में बैठे थे, उनके किसी भक्त की नाव समुद्र में फांस गई, उसने गुरदेव से रक्षा की पुकार लगाई, गुरदेव परिशान थे कि कोई संकट में है, नाभाजी गुरदेव के कक्ष के बाहर इस सेवा में थे कि कोई गुरदेव के भजन में बाधा न पहुँचाए, नाभाजी बोले, महराज नाव तूफान से बाहर हो गई, अब आप चिंता छोड़े, गुरू जी कक्ष से बाहर आ गए, बोले, यह तो नाभी का हाल जान गया, हमारे अंतर मन का समाचारी से ग्यात हो गया, आज स तुम्हारा नाम नाभाजी है, अब तुम्हारा एक ही रिणशेश है, एक सो आठ दानों की माला मुझे पहनाओ, नाभाजी आध्यात्निक संत थे, उन्होंने सोचा, माला तो मन की भली, जो संत मन का निरोध कर चुके थे, ऐसे महापुर्षों का जीवन चरित्र लिख कर, उन्होंने गुरुजी को अर्पित किया, जो भक्त माल के नाम से प्रसित है, वे बिना शरीर के ही सब जान कें। सत्य से संयुक्त बुद्धी और पुरुष अर्थात चेतन आत्मा, इन दोनों की भिन्नता मात्र का जिसे ज्यान रहता है, सबीज समाधि को प्राप्त ऐसे योगी का सब भावों पर स्वामी भाव और सरवग्य भाव हो जाता है, सरवग्यता प्राप्त हो जाती है, वे इसे योगी का केवल मन सहित इंद्रियों या शरीर पर ही नहीं, बलके सम्मत प्रकृति पर नियंत्रन हो जाता है, परमतत्व से केवल मिलना ही शेश है, किसी भी ख्षन प्राप्ती हो सकती है, सरवग्यता और स्वामी भाव भी मार्ग की विभूतिया मात्र है, इन से भी वैराग्य अपेक्षित है, इस पर देखें, इन सभी सिद्धियों के प्रति वैराग्य होने से, दोशों के बीज का क्षाय होने पर कैवल्य पद की प्राप्ती हो जाती है, बुद्धि और पुरुष, अर्थात सेवक और स्वामी में लेश मात्र भिन्नता शेश है, तो कहीं न कहीं राग है, बीज दोश है, कहीं से तो ग्रस्त है, जब उसमें भी वैराग्य हो गया, तहां दोश समाप्त हो गया, दोश बीज का क्षै हो जाने पर वै कैवल्य दाप्त कर लेता है, ऐसी उन्नत अवस्था में भी लोक संसर्ग के विग्ण आते हैं, उनसे बचने के लिए सावधान करते हैं योगी जिन भूमिकाओं में है, उन भूमियों की शक्तियां उसे प्रलोबित करने का प्रयास करती है उन स्थानों के अधिकारियों द्वारा आदरिट होने पर भी उसमें लगाव या घमंड नहीं करना चाहिए क्योंकि उससे पुनह अनिष्ठ होना संभाव है जब योगी में सरवग्यतादी गुण आ जाते हैं उस समय इन शक्तियों के अधिष्ठाक्त्री देवता भोगों का सुख दिखा कर या योगी की प्रशंसा द्वारा उसे उलज्जाते हैं महराज मनु जब भजन करने लगे देवाधि देव ब्रह्मा विष्णु और शिव उनके पास आए कहा वर मागों बहु भाति लोभाई कुछ दे नहीं रहे थे बलकि काम क्रोध लोभ मोह मद मतसर जैसे शडविकारों में लोभ का ही समवर्धन कर रहे थे परंतु परम धैरिशाली मनु विचलित नहीं हुए भगवान ने आकाश्वाणी दी और मनु ने सर्वस्व प्राप्त कर लिया सादक को सावधान रहना चाहिए उनके प्रलोभन में नहीं पढ़ना चाहिए उन्हें अपने मन में बार बार ये चंतन करना चाहिए कि जन्म जन्मानतरों से कर्मों का भोग करते करते मनुष्य शरीर बड़े सौभाके से मिला है इश्वर की परमदया से योगपत में सफलताएं मिल रही हैं ये भोग छण भंगुर हैं सदैव के लिए ये भी नहीं मिलेंगे साधन मार्ग से चिवत होते ही ये भी तिरोहित हो जाएंगे उनमें दुखों का स्वरू भी देखना चाहिए समय अर्थात आत्म प्रशंसा का भाव भी नहीं होना चाहिए के अब तो राजपुरुष्ट मेरा चरणध होते हैं देवता भी सतकार करते हैं मैं ऐसी उच्च स्थिति को प्राप्थ हो गया हूँ भोगों में आसकती या अपनी स्थिति का अहंकार दोनों ही दशाओं में पुना अनिष्ट होने की संभावना है कैवल्ले के लिए विवेक ज्ञान की अवशक्ता होती है च्छन और उसके क्रम में सैयम करने से विवेक जन्य ज्ञान उत्पन होता है क्षन के पश्चात दूसरे क्षन का जो क्रम है उसके बीच में दो क्षनों के अंतराल में अन्य संकल्प न उठे श्वास आई तब ओम गई तब ओम इसका क्रम न तूटे विग्ण न आए जब क्षन और उसके क्रम में सैयम सद जाता है विवेक जनित ज्ञान प्राप्त हो जाता है देवता स्वर्गिक भोगों के प्रलोभन और शक्तियों के आहंग से बचने के लिए छण अनुक्षण का सैयम रखना चाहिए उसमें इतर संकल्पों का प्रवेश नहीं होने देना चाहिए इस विवेक ज्ञान से लाब जाती लक्षण दे सैरन्यता नवक्षे दात तुल्य योस्तत प्रतिपत्ति है जाती लक्षण और देश से भेद का निश्चय न होने से दो तुल्य वस्तूओं का निश्चय उस विवेक ज्ञान से होता है विवेक ज्ञान से उत्पन अवस्था में जाती लक्षण और देश भेद से भी परिवर्तन नहीं लाया जा सकता चित्त वृत्ति का एक प्रकार से दूसरी अवस्था में परिवर्तित हो जाना जाती परिवर्तन है ऐसे क्रमिक परिवर्तनों के माध्यम से साधक लक्ष परियंत दूरी तै करता है ऐसी कुछ अवस्थाओं के अनंतर शरीर का निधन हो गया ऐसा साधक जन्म लेता है यह भी एक जाती परिवर्तन है किन्तु विवेग ज्यान के पश्चाद जाती भेद उसके अनुरूप लक्षण और देश परिवर्तन से भी विवेग ज्यान में कमी नहीं आती। उस विवेग ज्यान की विशेष्टा कहते हैं कि वह उद्धार करने वाला होता है। तारिकं सर्व विसयं सर्व था विसयं क्रमं चेति विवेक जम ज्ञानं यह विवेकज ज्ञान संसार समुद्र से तारने वाला सब को जानने वाला सब प्रकार से जानने वाला तथा बिना किसी पूर्व परंपरा या सहियोग के जानने वाला होता है इसके पश्चात अवस्था आती है कैवल्य की सत्पुर्शयोग सुद्धिसामे कैवल्यम जब चित और पुरुष इन दोनों की समान रूप से शुद्धि हो जाती है दोनों समत्व में स्थित हो जाती है तब कैवल्य होता है इसी अध्याय के उन्चास्वे सूत्र में इसका उलेक हुआ है बुद्धि और पुरुष में किंचित अंतर था अंतर मात्र का ही भान था जब इन दोनों की ऐसी शुद्धि हो गई के दोनों समान हो गए न सत्य परायण बुद्धि अलग है न पुरुष तब वही कैवल्य है यही श्रीमत भगवत गीता में है इहै वतैर जितह सर्गो ये शाम साम्ये स्थितं मनह निर्दोशं ही समंप्रम्ह तस्मात ब्रम्हनिते स्थिता उन पुरुषों द्वारा जीवित अवस्था में ही सम्पून संसार जीत लिया गया जिनका मन समत्व में स्थित है क्योंकि वह ब्रम्ह निर्दोश और सम है इधर उनका मन भी निर्दोश और सम्थिती वाला हो गया तस्मात ब्रम्हानिते स्थिता है इसलिए वह ब्रम्ह में स्थित हो जाता है इसी का नाम अपुनरावर्ती परमगती है इंद्रियों और मन पर भली प्रकार विजय कर लेने पर भी बुद्धी और पुरुष में किंचित अंतर रहता है उस समय सरवग्यता स्वामि भाव इत्यादी उपलब्धियां रहती है बुद्धी और पुरुष इन दोनों के ही अत्यंत शुद्ध हो जाने पर साम्य आवस्था आ जाती है दोनों को भिन्न किया नहीं जा सकता बुद्धी के इस ठान पर पुरुष खड़ा है बुद्धी पुरुष में समाहित है इसी का नाम कैमल्य है इस प्रकार इस तृतिय अध्याय में क्रम से सैयम के उतकर्ष के साथ मिलने वाली विविद सिद्धियों का वरणन है जिने विभूती कहा गया इसी लिए इस अध्याय का नाम विभूती पाध है इन सब का अंतिम लक्षे कैवल्य है कैवल्य की चर्चा प्रथम अध्याय में भी है यहां कैवल्य का विस्तार से वरणन किया गया किन्तु यह भी जानना आवश्यक है कि किन पर इस्थितियों को पार करके साधक को यह स्थिति मिली है इस प्रकार यहां तीसरा पाद समाप्त होता है अस्तु अग्रेतर पाध है कैवल्य निशकर्ष अश्टांग योग साधना के तीन अंग धारणा, ध्यान और समाधी विभूति पाध के अंग है क्योंकि इनमें स्थिति के साथ ही योग की विभूतियों का प्रस्फुटन होने लगता है धारणा में धे के आते ही ध्यान के रूप में वृत्ति एकतार चलने लगती है लक्ष मात्र का आभास रह जाता है इस प्रकार समाधी की अवस्था आ जाती है त्रयमेकत्र सैयमा क्रमशा, तीनू के सदजाने का नाम सैयम है इस सईयम के सधते ही विभूतियां मिलने लगती है ये विभूतियां क्रम क्रम से छोटी बड़ी अवस्था के अनुसार मिलती जाती है यह सईयम एक बार सध गया तब सदा बना रहता है योग दर्शन के इस तृतिय पाद में धर्म का नाम पहली बार आया है जहां वृतियों का निरोध, समाधी और एकागरता परिणाम में सईयम हो जाता है उसी सईयम को धर्म, लक्षण और अवस्था परिणाम भी कहते हैं चित्वृति का निरोध योग है और यहां निरोध परिणाम सामने है तब धर्म शब्द का उच्चारण हुआ है इसी पाद के सोलवे सूत्र में है कि अतीत, वर्तमान और भविष्च में जो अनुगत है एक रसशांत प्रवाहित है वे धर्म है जो उस अनुगत को जानता है वे धर्मी है पैतालीसमे सूत्र में पुना धर्म का प्रयोग है पंच भूत, अर्थात, ख्षिति, जल, पावक, गगन और समीर इन पंच महाभूतों की पंच तनमात्राएं रूप, रस, गंध, शब्द और स्पर्ष इन पर विजह से उनके कृत्य शांत हो जाने पर धर्म में बाधा नहीं पड़ती क्योंकि यही तो अवरोधक थे, जब यही शांत हो गए तो धर्म निर्बाध होने लगता है निरोध, समाधी एकागरता के ही परियाय है धर्म, लक्षण और अवस्था परिणाम, इन में सैयम सधने से अतीत और वर्तमान का ज्यान हो जाता है किन्तु प्रातिभाद्वा सर्वम, प्रातिभु, अर्थात, परा में वृत्ति एक रस्प्रवाहित है ऐसे योगी को बिना किसी प्रयास, बिना किसी सैयम के सब कुछ जानकारी मिलती रहती है किसी आगंतु की भलाई बुराई का विवरण उसके आने से पूर्व ही गुरु महराज को ग्यात हो जाता था कभी अर्ध रात्री में महराज जी अकस्मात निद्रा से उठकर बैठ जाते थे कहते थे, देखो हो, कोई भैभीत चला आ रहा है तब तक कोई अवश्य ही आ जाया करता था शरीरस्थ वायू पाँच भागों में विभक्त है प्राण, अपान, व्यान, समान और उदान प्रस्तुत पाद में उदान और समान इन दो के नाम आए हैं जो साधनों पयोगी है उदान जैसे प्रकृति के कंटकों से मुक्ती तथा उर्द्व गती होती है और समान जैसे जोतिर मय का प्रकाश मिलने लगदा है बाहर देखी और सुनी वस्तुओं में व्रित्ति की कल्पना रहित अवस्था महा विदेह वस्था है कैसा भी द्रिश्य द्रिश्टी गोचर हो जाए कैसा भी शब्द सुनाई पड़े न भला प्रभाव पड़े न बुरा उसमें लिप्त न हो ऐसी विदेह वस्था के प्राप्त होने से प्रकाश का आवरन नश्ट हो जाता है जोतिर में प्रकाश स्वरूब द्रश्टा है उसके और साधक के बीच का परदा मिट जाता है भूत जैसे अश्ट सिध्धि काय संपत प्राप्त होती है भूत जैसे भूतों के विविद्ध कृत्य शांत हो जाते हैं इसलिए धर्म में बाधा नहीं होती बुद्धी सत्य से संयुक्त हो जाती है परम चेतन पुरुष की अलग प्रतीती मात्र शेश रहती है ऐसी सबीज समाधि में योगी का सब भावों पर स्वामी भाव और सरवग्य ज्यान हो जाता है इस स्वामी भाव और सरवग्य सिद्ध से भी वैराग्य होने से कैवल्य पद की प्राप्ती हो जाती है किन्तु उस समें बड़े विग्ना आते हैं देवताओं और लोकपालों के आमंत्रण आते हैं, यह भी योगसाधना का एक स्तरमात्र है, लक्ष नहीं, साधक को न तो उनके भोगों में राग होना चाहिए, न अपनी स्थिति का अभिमान ही होना चाहिए, इससे पुनह पतन की अशंका अधिक रहती है, इन उल्जनों से बच जाने पर, चित्त का एकतार चिंतन में प्रवाहित होने पर, खण अनुक्षण के क्रम में सैयम सद जाता है, तब विवेक से उत्पन ज्यान हो जाता है, श्वास आई तो ओम, गई तो ओम, दूसरा विकल्प बीच में न पैदा हो, यह खण और अनुक्षण के क्रम में सैयम का सधना है, अब एक भी खण चिंतन के विप्रीत व्यर्थ नहीं जाता, ऐसी अवस्थाने पर, विवेक से उत्पन ज्यान प्राप्त हो जाता है, यह विवेक जन्य ज्यान संसार समुद्र से तारने वाला है, सब को सब प्रकार से जानने वाला है, सत्व संयुक्त बुद्धी, अर्थात साधक और पुरुष भिन भिन है, ऐसा आभास जब समत्व में स्थित हो जाए, ऐसी साम्या वस्था में कैवल्य की प्राप्ति हो जाती है, यह सब योग जन्य है, साधना अत्यंत निर्मल होने पर है, योग साधना द्वारा सहस्त्रों सिद्धिया सुलब है, इन समस्त सिद्धियों में सर्वोच्छै कैवल्य, जिस पर महर्षी ने योग दर्शन के चतुर्थ पाद में सम्यक विचार किया है, हरियों तचसत्थ ओम श्री परमात्मनी नमः चतुर्थ अध्याए कैवल्य पाद महर्षी पतंजली प्रणीत योग दर्शन का प्रथम पाद समाधि पाद है, सम्यक अधियते मना यस्मिं ससमाधि है, जिसमें मन भली प्रकार समाहित हो जाए वह समाधि है, सम्य और आदि तत्व के साथ समत्व की प्राप्ति समाधि है, चित्त का स्वरूप शून्य होना द्येय मात्र की प्रतीति समाधि है, जिससे द्रश्टा स्वरूप में स्थित्थ हो जाता है, अभय पाद की प्राप्ति हो जाती है, यह समाधि का महान फल है, जब किसी वस्तु का फल बता दिया जाता है, तो उसमें रुचि उत्पन हो जाती है, तभी उसे प्राप्त करने के लिए इच्चु प्रेतन शील होता है, इसलिए समाधि पाद का वर्णन सर्व प्रत्थम है, जब समझ में आ गया कि यही सत्य है, तब उसे साधने के लिए साधन पाद, जिसमें अश्टांग योग, संपोर्न योग साधना की प्रस्तुति वि सतार से की गई है, वैसे साधना सभी अध्यायों में उल्लिखित है, नाम, रूप, अभ्यास, वैराग्य इत्यादी साधनाएं साधक के ख्रमता के अनुरूप वर्णित है, किन्तु साधन पाद में साधना का रूप स्पष्ठ हो जाता है, त्रितिय अध्याय विभूति प विभूति, अर्थात आश्वर्य, योग से मिलने वाले विविद आश्वर्य प्रकट होने लगते हैं, उदाहर अनार्थ, भगवान शंकर के तन में निर्मल विभूति, अवधर्दानी इत्यादी उल्लेक है, जैसे जैसे सैयम की अवस्था आती है, उससे अश्टधा सिद्धियां प्रकट होने लगती हैं, सिद्धियां मार्ग में मिलने वाली सुविधाएं हैं, रास्ते में ये पढ़ाव अवश्य पढ़ने चाहिए, किन्तु साधक यदि इन्ही में उलज जाता है, लक्ष से इस खलित हो सकता है, इसलिए परम सिद्धी कैवल्य परियंत सतरकता अपेक्षित है, आदि शंकराचारी जी के अनुसार, आब्रम्ह स्तंभ परियंत सर्व माया मयम जगत, सत्यम सत्यम पुनर सत्यम हरेर नामाईव केवलम, विधाता और उससे उत्पन यावन मात्र सृष्टी मरण धर्मा है, इसमें यदि कुछ सत्य है, तो वै है हरी और हरी का नाम, भगवान श्री कृष्ट ने कहा, कि आत्मा ही परमसत्य है, जो तिर मय है, वह द्रश्टा है, उसे प्राप्त करने के लिए नियत विधि, नियत कर्म का अनुपालन है, इस कर्म को चार भागों में बाटा, जो वरन कहलाते हैं, अपने स्वभाव में पाई जाने वाली क्षमता के अनुसार, कर्म में लगा हुआ पुरुष्ट परमसिद्धी को प्राप्त करता है, उसी को परम नैष्टिकीन सिद्धी कहा गया है, इसी को महर्शित पतंजली कैवल्य कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं, यत प्रवृत्तिर भूताना, येन सर्वमिदंततं, स्वकर्मनातम अभ्यर्च, सिद्धिं बिन्दति मानवाह। जिन परमातमा से यावन मात्र, जीव जगत की उतपत्ति हुई है जो तत्व रूप से सर्वत्र व्यापत है, उस एक परमातमा को स्वकर्मना तमभ्यर्च, स्वभाव से उतपन्न कर्म की ख्षमता के अनुसार अर्चन कर, मनुष्य परम सिद्धी को प्राप्त होता है जिसके पश्चात कुछ भी पाना शेश नहीं रहता यही परम सिद्धी है इसी का नाम कैवल्य पद है कैवल्य कैसा होता है? कब होता है? वे पद है क्या? इस पर देखें कैवल्य पाद सिध्धि प्राप्ति के दो माध्यम है जन्म से होने वाली सिध्धि और आउशधि मंत्र तप तथा समाधि जन्य सिध्धि इश्वर पथ में आरंभ का नाश नहीं है साधन समझ कर यदि इस जन्म में चार कदम चलते बन गया तो अगले जन्म में पाँचवा कदम ही पड़ेगा गीता में है अनेक जन्म संसिध्धस्ततो यादि पराम गतिम अनेक जन्मों के क्रम से साधक वहां पहुँच जाता है जिसका नाम परम गति है कई जन्म भजन करते करते जो प्राप्ति वाला जन्म है वो मेरा स्वरूप है वह मुझ में निवास करता है ऐसे महापुरुष जन्म ग्रहल करते ही उस शाश्वत पद को प्राप्त कर लेते हैं उनके कैवल्य पद या परम सिध्धी प्राप्त करने में किसी साधना की आवशत्ता नहीं पढ़ती उदाहरण के लिए महाभारत वन पर्व द्वादश अध्याय में भगवान श्री कृष्ण की स्तुति करते हुए अर्जुन ने कहा कि पिछले दस जन्मों से आप निरंतर महापुरुष के रूप में थे एक जन्में आप यत्र सायं ग्रिह मुनि के रूप में लगातार ब्रहमण करते रहे। जहां शाम होती वहीं रात्री निवास कर लेते थे। आयू परियंत मौन धारण कर आप साधना रत रहे। एक कल्प अर्थात एक जन्म में आप प्रभास ख्षेत्र में ख्षेत्रिय जनता को उपदेश देते हुए ब्रहमण करते रहे। एक कल्प में पुष्कर तीर्थ में बारे वर्ष तक एक पैर पर खड़े होकर आपने यग्य किया। एक जन्म अर्थात एक कल्प में आप बद्रिकाश्रम में ध्यानस्त रहे। उस समय दो रिशी साथ साथ थे। एक नर और दूसरे नारायन। आप नारायन थे। स्तर उन्नत होने पर आप ही वामन और विश्ण कहलाए। ऐसा हमने व्यास जी से सुना है। अस्तु भगवान श्रीकृष्ण का भजन उनके पूर्व जन्म में ही संपन्न हो चुका था। केवल प्राप्ति ही शेष थी। ऐसे महापुरुष जन्म ग्रहण करते ही प्राप्ति कर लेते हैं। उनके पूरणत्व में जन्म माध्यम है साधन नहीं। भगवान की साधना में तीन दिन शेष था। वे बद्रिकाश्रम गए और तीन दिन ध्यानस्त रहे। वे ब्राहे वेला में दो ढ़ाई बजे रात्री से ही परमात्मा के ध्यान में बैठते थे। वे पहले अपनी आँखों पर जल के छिंटे मारते थे तब ध्यान में बैठते थे। ध्यान में आप एकदम बेसुद हो जाया करते थे। द्रुव ने भागवान का दर्शन होने पर उनसे प्रश्न किया। भागवन, मनिजन जन्म जनमांतनों तक यत्न करते हैं तब कहीं आपके दर्शन हो पाते हैं। परंतु मुझे तो केवल छै महीनों में ही आपने दर्शन दे दिया। ऐसी अनुकंपा क्यूं। प्रभु बोले, वद्स, इधर देखो, भगवान ने एक पहाड की और उंगली से संकेत किया, वहां अस्थि पंजरों का पहाड था, ये तुम्हारे ही अस्थि पंजर हैं, तुमने इतनी बार जन्म लिया, यहीं भजन किया, यहीं शरीर छूटा, इस बार केवल छै महीने श महापुर्शों का ऐसा जन्म जन्मना सिद्ध के अंतर गताता है, वे धारणा, ध्यान और समाधी की अवस्था से गुजर चुके होते हैं, ऐसा नहीं होता कि उन्होंने कभी भजन किया ही नहीं, सिद्धी का एक माध्यम है, और शधी, प्रकृति में विधाता और उससे उ प्रम्ह भुवनाल लोकाह, पुनरा वर्तिनो अर्जुन, सृष्टि का रचैता विधाता और उससे उत्पन्य यावन मात्र जगत परिवर्तन शील है, दुखों की खानी खण भंगुर और नश्वर है, तो किसी मायिक वस्तु के प्रयोग से कैवल्यपद कैसे प्राप्त ह भगवान श्री कृष्ट कहते हैं, इस कर्म को किये बिना न पूर्व में कोई परमात्मा को प्राप्त कर सका है और न भविश्य में ही कोई प्राप्त कर सकेगा, जितने भी पूर्व महार्शी मनीशी हुए हैं, इसी नियत कर्म को करके हुए हैं, अर्जुन, कर्मों के पर ये कोई कर्तव शेष नहीं है प्राप्त करने योग्य कुछ भी अप्राप्त नहीं है अतह इस साधन का अनुष्ठान किये बिना कोई परमात्मा को प्राप्त ही नहीं कर सकता तब नश्वर वस्तु आउशदी जड़ी बूटी ये कुछ भी प्रयोग करने से वे परमात्मा क कैसे सिध्ध हो जाएगा वस्तुता बाह जगत में जिस प्रकार अनेका नेक शारीविक रोग हैं उसी प्रकार कुछ मानसिक रोग अध्यात्म जगत को प्रभावित करते हैं जो बारंबार अनंत योनियों गर्भवास की यातना तथा कीट पतंग परियंत उच्च या निम्न शरीरधारण के कारण बनते हैं इनही को भवरोग कहा जाता है राम चरित्मानस के उत्तर कांड में संत शिरोमनी गोस्वामी तुलसीदास जी ने इन रोगों का परिचय देते हुए बताया कि इसका मूल मोह या अज्ञान है मोह सकल व्याधिन कर मूला तिन ते पुनी उप जहीं बहु सूला संपूर्ण व्याधियों का मूल मोह है जिससे अनंत शूलों की स्रिष्टी होती है काम बात कफ लोभ अपारा क्रोध पित नित च्छाती जारा प्रीति करही ज़ू तीनियू भाई उपजई सन्यपात दुख दाई काम मानू वायु विकार है क्रोध पित है कफ लोभ है यदि तीनों का प्रकोप है तो सह निपात अर्थात मृत्यू की आसन्यता का दुखद रोग उत्पन हो जाता है अहंकार अति दुखद डमरुआ अहंकार अत्यंत कष्ट प्रदगाठ का रोग है त्रिष्णा अनंत वासनाएं उदर संबंधी शूल है बीस पचीस रोगों का चित्रन कर उन्होंने अंत में कहा मानस रोग कछुक मैं गाए मन के अनंत रोगों में से मैंने कुछ का ही गायन किया है हाई सब के लख बिरलेन पाए ये रोग प्रायस सभी को हैं किन्तु विरला ही कोई इन्हें देख पाता है जाने तेछी जहीं कचुपापी नासन पावही जन परितापी इन्हें जान लेने से ये कुछ कमजोर पड़ जाते हैं कुछ ख्षीन हो जाते हैं पर नश्ट नहीं होते इन रोगों की औशदियां भी बताई जाती है नेम धर्म आचार तप ग्यान जग्य जपदान भेशज पुनि कोटिन नहीं रोग जाही हरी जान नियम धर्म उत्तम आचरण तप ग्यान दान तथा अन्य भी करोणों आउशदियां हैं परंतु हे गरोण जी उन आउशदियों से भी ये रोग नहीं जाते इस भावरोग के नश्ट होने का एक ही उपाय है राम क्रिपा ना सही सब रोगा भगवान की क्रिपा से रोग समाप्थ हो जाता है जव एही भाती बने संयोगा यदि इस प्रकार का संयोग बन जाए किस प्रकार का संयोग? सदगुरु बैद बचन विश्वासा संजम यहन विशय कए आसा सदगुरु वैद्य हैं उनके वचन में विश्वास होना चाहिए विश्यों की कामना न करें यही परहेज है रगुपति भगति सजीवन मूरी अनूपान श्रद्धा मति पूरी भगवान की भगति संजीवनी जड़ी है श्रद्धा पूरिक बुद्धी ही दवा के साथ लिया जाने वाला अनूपान है एही विधि भले ही सो रोग नसाही ना ही तजतन कोट नहीं जाही इस विधि से ये रोग अवश्य नश्ठ हो जाएंगे अन्यता करोणों यतनों से भी ये जाने वाले नहीं है इनका वास्तविक उपचार इश्वर भक्ती ही है भक्ती का ऐसा प्रभाव है के राम भगती मनी उर बस जाके दुख लवलेस न सपने होता के स्वप्ण में भी उसे रंच मात्र दुख नहीं होता विभक्त का अर्थ है विभाजन और भक्ती का तात्पर ये है जोड़ना नियम धर्म आचरण ये सभी भक्ती में बहली प्रकार संपन हो जाते हैं किन्तु यदिश्वद्धा और समर्पन नहीं है तो सब कुछ व्यर्थ हो जाता है भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि यदि श्रद्धा नहीं है तो तपा हुआ तप किया हुआ कर्म जपा हुआ जप सब व्यर्थ चला जाता है मानू कुछ हुआ ही नहीं अस्तु संपूर्ण समर्पन का नाम भक्ति है यह ईश्वर प्रणिधान भवरोग की महुशदी है जिसमें साधक को इश्ट के हाथ का यंत्र बन कर चलना होता है अउशदी से महार्षि पतंजली का यही अभी प्राए है सिद्धी का एक माध्यम मंत्र है मनन करने से जो साधक की रक्षा करता है वे मंत्र है मंत्र का उलेक इन महापुरुष ने स्वयम किया है तस्यवाचकह प्रणवह तज्जपह उस ईश्वर का वाचक नाम प्रणव है उसका जब करे मन अंतर समंत्र जब करते करते एक इस तरह ऐसा आता है कि नाम मन को अपने अंतराल में स्थान दे देता है उस समय वह नाम मंत्र की संग्या प्राप्त कर लेता है क्रमशा उन्नत अवस्था में परावाणी के प्रवेशकाल में यह नाम मन को अपने अंतराल में समेट लेता है और ध्रुव सिद्धी प्रदान करने वाला हो जाता है तब सिद्धी का एक आवश्यक उपकरण है साधक इश्ट के प्रति समर्पित होता है मंत्र जबता है किन्तु शरीर और इंद्रिया साथ नहीं देती कभी मिद्रा घेर लेती है तो कभी आलस से आ जाता है अतह मन सहित इंद्रियों को इश्ट के अनरूप तपाना तप है टेक के साथ लगने वाला नाम तप है कायेंद्रिय सिद्धिर शुद्धि छयात तपसख तपस्या से शरीर और इंद्रियों के विकारों का अभाव हो जाता है कायेंद्रियां सध जाती है अंततह समाधि सिद्धि से सनलगन सोपान है जिसमें अर्थ अर्थात लक्ष मात्र का आभास चित्त का निजस्वरूप शुन्य हो जाना और कैवल्य अनामय परंपद की प्राप्ति उसमें स्थिती हो जाती है सारांशता भावरोग की आउशदी भक्ति उसके सहयोगी मंत्र और तप तथा क्रमशा समाधी द्वारा सिध्धी प्राप्त होती है यह कैवल्य प्राप्ति के उपकरण है प्रश्ण उठता है के जन्म क्या है जन्म कैसे होता है जन्म परिवर्तन का क्या कारण है इस पर प्रकाश डालते हैं जात्यंतर परिणाम प्रकित्या पूरात जात्यंतर परिणाम एक जन्म से दूसरे जन्म में बदल जाना जात्यंतर परिणाम है यह प्रकृति के पूर्ण होने से होता है प्रकृति ने चित्त को बांध रखा है जिन विकारों से बांध रखा है वे शान्त हो जाए आगे वाली उन्नत अवस्था पकड़ में आती जाए चित्त का यही परिवर्तन जन्म परिवर्तन है इस उतकर्ष के साथ यदि शरीर छूट गया तो उसी स्तर से जन्म होगा। पूर्व प्रकृति के शांत होने और अग्रेतर उन्नत प्रकृति की जाग्रिती जन्म परिवर्तन है। चित्त की एक अवस्था से दूसरी अवस्था का परिवर्तन जन्म परिवर्तन है। आरंब में चित्त वृत्ति का धरातल मलिन होता है। साधना के आरंब में साधक अलपग्य है। ऐसी अवस्था वाले साधक तक्वदर्शी महापुरुष की सेवा करें। सेवा, समरपण, सानिंध्य और साधन श्रमण के प्रभाव से भाजन जाग्रित हो जाता है। रुदय से चिंतन की विधि जाग्रित हो जाती है। वही अलपग्य शूद्र श्रिणी वाला साधक वैश्र श्रेणी का हो जाता है। एक प्रकृति पूर्ण हुई और दूसरी जाग्रित हो गई। यह एक जन्म परिवर्तन हो गया। इस विधि के अनुसार लगते ही साधक दैवी संपत्ति का अरजन करने लगता है। क्रमशह, स्वभाव में धैर्य, शौर्य, साहस, संघर्ष जेलने की कुषमता आने लगती है। तो वही साधक छत्रिय है। उस छत श्रेणी से लगा हुआ साधक विकारों को समाप्त कर ले जाता है। धारणा, दिहान, समाधी स्वभाव में ढल जाता है। ब्रह्म में विले की योग्यता सहज स्वभाव बन जाता है। उस समय खत्रिय प्रकृति पूर्ण है। एक उन्नत प्रकृति की जाग्रिती हो अन्त का एक प्रकार की जीवन चरिया से दूसरे प्रकार में परिवर्तित हो जाना, पूर्व प्रकृति का शांत हो जाना और उन्नत प्रकृति की जाग्रिती यही जात्यंतर परिणाम है। उस साधक का दूसरा जन्म हो गया। अन्त में आत्मा विदित हो आती है। आत्म स्थिति आ जाती है उस समय सभी श्रेणियां समाप्त हो जाती है प्रकृति समाप्त हो जाती है ना निक्रिष्ट प्रकृति है ना प्रकृति इस उपलब्धि से पूर्व कदाचित शरीर छूट जाता है तो पुना शरीर रूपी वस्त्र मिलेगा उसी इस्तर की साधना रहे भगवान शुरी कृष्ण कहते हैं तू तीनों गुणों से उपर उठा, कैसे उठें? भगवान बतलाते हैं, नित्य सत्व परमात्मा के प्रतिश्वधा स्थिर कर, योग ख्षेम की चिंता न कर आत्म परायन हो, ऐसा कर तू गुणों से उपर उठ जाएगा, वेदों की अधिकृत भूमी तीनों गुणों से आगे बढ़ जाएगा, आगे बढ़ने से पाएगा क्या? वेदों से उपर उठकर किसने क्या पाया? इस पर भगवान कहते हैं, यावानर्थ उदपाने, सर्वत संप्लुतो दके, तावान सर्वेशु वेदेशु, ब्राम्हनस्य विजान ताहा? सब ओर से परिपूर्ण स्वच्छ जलाशय के प्राप्त हो जाने पर गड़े जैसे खुद्र जलाशय से मनुष्य का जितना प्रयोजन रह जाता है, अच्छी प्रकार ब्रम्म को जानने वाले ब्राम्हन का वेदों से उतना ही प्रयोजन रह जाता है。 उदाहरण के लिए राजस्थान में टंकियों में एकत्र वर्षा जल से आवशक्ता की पूर्थी होती है। वहीं गंगा के स्वच्च धारा प्रवाहित हो जाए तो कोई उन कुंडों का कितना प्रयोग करेगा। किन्तु वे जलाशयर रहेंगे अवश्य। वेद पीछे वालों के मार्ग दर्शन के लिए ही तो रहते हैं। जो वेदों से उपर उठता है ब्रम्ह को जानता है। जो ब्रम्ह को जानता है वह ब्राम्हण होता है। अर्जुन तु वेदों की परिदी से उपर उठ ब्रम्ह को जान ब्राम्हण बन यही है जात्यंतर परिराम। अर्जुन था तो क्षत्री है। उसे ब्राम्हण बनने का निर्देश हुआ। यह क्रमोनत श्रलिया है। इस प्रकार की प्रकृति ज्यों ज्यों दबती है दूसरी प्रकृति का उदय होने लगता है। चित्त पर तामसी प्रकृति का दबाव हटना और दूसरी सात्वित प्रकृति का उत्तरोत्तर उत्कर्ष होना यह जन्म परिवर्तन है। क्या उपर्युक्त पांचों साधन अर्थात जन्म औशधी मंत्र तप और समाधी प्रकृति को घटा बढ़ा देते हैं इस पर वाहर्शि पतंजली कहते हैं नहीं निमित्तम प्रयोजकम प्रक्तिना वर्ण भेदस्तु ततह छेत्रिक वत्त निमित्त में आउशधी मंत्र तप समाधी इत्यादी प्रकृतियूं के नियामक या संचालक नहीं हैं ये निमित्त ऐसे ही हैं जैसे ख्षेत्रपाल किसान वर्ण भेदा आवरण का भेदन कर देता है किसान ख्येद की सिंचाई करता है नाली में कहीं रुकावट है वह उस अवरोध को दूर करदेता है पानी तो स्वत चला आता है इसी प्रकार जितनी मात्रा में साधक का सैयम सधता है उतनी प्रकृति हटती जाती है प्रकृति का आवरण जीना होने लगता है ज्योतिर में परमात्मा का सहज प्रकाश होता जाता है साधक प्रकृति में परिवर्तन नहीं करता बल्कि विजातिय अवरोधकों को फसल में बाधक विजातिय वनस्पतियों की भाती निर्मूल उच्छेद कर देता है क्रिशिली निरावही चतुर किसाना जीमि बुधत जही मोहमद माना निर्मान चित्तान अस्मिता मात्रात चित्त का एक प्रकार से दूसरे प्रकार में नियुक्त होना निर्मित चित्त है निर्मित चित्त अस्मिता मात्रात अस्मिता तक ही है आत्मा और वृत्तियों का मिश्रण अस्मिता है जब तक अस्मिता है चित एक अवस्था से दूसरे में परिवर्तित या निर्मित होता रहेगा जब यह मिश्रण समाप्त हो जाता है तो चित निर्मान नहीं होता चित ही समाप्त हो जाता है चित्त में अनेक प्रवृत्तियों का बहाव है वैं इस्थर कैसे हो प्रवित्ति भेदे प्रयोज कम चित्त में कम अनेके शाव चित्त वृत्तियां अनंत है क्लिष्ट वृत्तियां लक्ष से भठकाती है अक्लिष्ट वृत्तियां इश्ट से जोडती है उन्हें स्थिर करने वाला एक चित्त होता है एक लक्ष के प्रती समर्पित चित्त होता है निर्मित चित्तों के कारे अनेक प्रकार के होते हैं फिर भी एक मूल चित्त ही उन सब का नियंत्रक है प्रेरक है, संचालक है साधना में शने शने उतकर्ष करने वाले चित्त नश्ट हो सकते हैं किन्तु द्यान में समाहित चित्त नश्ट नहीं होता इस पर प्रकाश डालते हैं एक चित जो सभी प्रवृत्यों को भेद कर इष्ट से जोडता उसमें न्यूक्त करता है उसमें भी ध्यान जनित चित अनाशयम वासना और संसकारों से रहित होता है वह कभी नश्ट नहीं होता पूज्य गुर्देव माहराज जी कहते थे हम नश्ट होना भी चाहें तो भगवान हमें नश्ट होने ही नहीं देंगे संपूर्ण साधन सिमट कर ध्यान में परिवर्तित हो जाने पर अनाशय हो जाता है प्रकृति में ऐसा कुछ भी नहीं जो उसे नश्ट कर दे माया में ऐसा कोई उपद्रव नहीं जो उसे मिटा दे ऐसे खत्रे गुरु महराज जी के समक्ष बार बार आए किन्तु भगवान ने समाल लिया अर्थाद इस अवस्था वाला योगी कर्म संस्कारों से निर्विग्ण होता है अब ध्यान के पश्चात की योग स्थिति पर प्रकाश डालते हैं करमा शुकला क्रिश्णम योगिनस्त्रि विधमितरे शाम ध्यान के पश्चात जो प्राप्ति वाला योगी है उसके लक्षन बताते हुए महरश कहते हैं कि योगी के कर्म अशुकल और अक्रिश्ण होते हैं अन्य सब के कर्म तीन प्रकार के होते हैं योगी के कर्म करने के न शुब परिणाम निकलते हैं न अशुब संसकार बनते हैं भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं जो आत्म त्रिप्त है आत्म स्थित है जिसका योग पूर्ण है उस पुरुष को कर्म करने से न कोई लाब है और न कर्म छोड़ देने से कोई ख्षती क्योंकि अब उसे कोई प्राप्त होने योग्य वस्तु अप्राप्त नहीं है तो पुकारेगा किसको नहीं उसके पीछे कोई विकार है तो काटेगा किसे गीता में ही भगवान श्री कृष्ण कहते हैं चातुर वर्ण्यम मया स्रिष्टम चार वर्णों की रचना मैंने की तस्य करतारम अपिमाम विद्धय करतारम व्ययम उसके करता मुझ अव्यय आत्मा को अकरता ही जान कर्म मुझे लिपाए मान नहीं करते क्योंके कर्म के फ़ल में मेरी स्प्रिहा नहीं है इस नियत कर्म का फ़ल परमात्मा है और वेह मुझे से विलग नहीं है आगे कुछ नहीं तो इच्छा किस की होगी यही महरशिपतंजली भी कहते हैं कि योगी के कर्म अशुक्ल और अक्रश्ण होते हैं उनके कर्म का न शुभ परिणाम होता है न अशुभ योग पत्थ वृत्तियों के सैयम का है कोई भी साधक जो भगवान के निर्देशन में है वह इस पत्थ को प्राप्त कर सकता है कबीर पढ़े लिखे नहीं थे किन्तु जब उन्हें स्थिती प्राप्त हुई तो बोले आँख न मूंदू कान न रूंधू काया कष्ट न धारों उगरे नैना साहब देखूं सुन्दर रूप निहारों संतों सहज समाधि भल अन्य लोगों के कर्म तीन प्रकार के हुई गीता में भी है अनिष्टमिष्टम मिश्रंच त्रिविधं कर्मण प्रलं भवत्यत्यागिनाम प्रेत्य सकामी पुरुषों के कर्मों का अच्छा बुरा और मिला हुआ ऐसा तीन प्रकार का फ्ल मरने के पश्चात भी होता है जन्म जन्मांतरों तक मिलता है किंतु सन्यासी नाम सर्वस्व का न्यास करने वाले पूर्ण त्यागी पुरुषों के लिए कर्मों का फल किसी भी काल में नहीं होता अर्थाद योगी के कर्म अशुक्ल और अक्रिश्ण होते हैं पुना उसी सामान्य जनु के कर्म पर विस्तार से प्रकाश डालते हैं ततस्तद्विपाकानों गुणानाम एवाभिव्यक्तिर वाशनानाम ओक्त तीन प्रकार के कर्मों से फल भोक के समय अनुकूल वासनाओं की ही अभिव्यक्ति होती है अर्थार वासनाएं उपयुक्त वातावरण और खेत्र पाने पर ही प्रकट होती हैं जिस समय जिन वासनाओं के प्रकट होने का अवसराता है उस समय केवल वे ही प्रकट होंगी शेश सबसंचित रहेंगी जो योगी नहीं है अभी बाह इस्तर पर है उनके कर्मों का फल तीन प्रकार का होता है सात्विक राजस और तामस यही है शुक्ल कृष्ण और मिश्वित फल वे भोग अवश्य मिलते हैं उन में कोई बाधा ही नहीं है क्योंकि जाति देस कालव्य वहितानाम अप्यानंतर्यम इस्मृति संसकार योह एक रूपत्वात जाति अर्थात जन्म देश अर्थात किसी भी स्थान और काल अर्थात समय इन तीनों का व्यवधान रहने पर भी कर्म संसकारों में आनंतर्यम व्यवधान नहीं पड़ता क्युंकि समृति और संसकार दोनों का एक ही स्वरूप है वही उभरता है जो संसकारों में होता है उस समय स्मृति भली प्रकार शुध हो जाती है जब इन संसकारों का उभरना शान्त हो जाए स्मृति परिशुद्धव स्वरूप शून्य वार्थ मात्र निर्भासा निर्वितर का स्मृति उस समय पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाती है जब चित्त का स्वरूप शून्य हो जाता है धे ये लक्ष मात्र का आभास रह जाता है यह निर्व तर्क समाधी की अवस्था है बीज विद्यमान है जब भीतर कुछ संसकार शेश ही नहीं है तो अब स्मृत में उभडे भी क्या संसकारों की गति अबाद है यह जन्म जन्मांतरों में यत्र तत्र सर्वत्र करता का अनुगमन करती है काक भुशुंडी जी को अनेक जन्म मिले अनेक देशों में गए काल चक्र से गुज़रे किन्तु कोई व्यवधान नहीं पड़ा कवनेउ जन्म मिटी ही नहीं ग्याना सुने ही सूद्र मम बचन प्रवाना किसी जन्म में ग्यान नहीं मिटा यह अवश्यम भावी है तासाम अनादित्वम चासिसो नित्यत्वात तासाम उन स्मृतियों और संस्कारों की एकता अर्थात कर्म संस्कारों में व्यवधान न पड़ना अनादित्वम अनादि से है क्योंकि स्मृति और संस्कार दोनों का एक ही स्वरूप है वासनाओं का स्मृति पर उभरना अनादि है आरंभ से ही है इसी के कारण प्राणियों में नित्यत्वात शाश्वत स्वरूप पानी की इच्छा नित्य बल्वती होती रहती है गीता में है प्रकृतिम् पुरुषम् चैव विध्यनादी उभावपी विकारान्ष गुणान्षैव विध्धि प्रकृति संभवावान् प्रकृति और पुरुष दोनों को ही अनादी जान संपूर्ण विकारों को भी त्रिवुण मैं प्रकृति से उत्पन्न हुआ जान जिजी विशा सुख संसाधनों की तुरुष्ण के अंत का उपाए हेतु फला स्रया लंब नई है संग्रहे तत्वाद एसामभावे तदभाव है हेतु फल आश्रय और आलंबन इन चारों से संसकारों का संग्रह होता है जिससे वासना गतिशील होती है इन चारों का अभाव होने से संसकारों का भी अभाव हो जाता है वासना और तज्जनित संस्कारों का कारण अविद्याद इकलेश उनसे होने वाले कर्म और साधना जनित कर्म भी हैं ये सब मिलकर भले अत्वा बुरे संस्कार ही तो देते हैं इनका फल पुनरजन्म आयू और भोग है ये चित्त के माध्यम से चलते हैं इसलिए इनका आश्रय चित्त है और जिसके द्वारा चलते हैं जिसे धारण करने वाले हैं वे शब्दादी विश्य आलम्बन हैं आलम्बन उद्धीपन अनुभाव विभाव और संचारी भावों से रसों का उद्रेक होता है जिससे चित्त द्रवी भूत होकर संसकारों से संचलिष्ठ हो जाता ओपर युक्त चारों माध्यमों के अभभाव से इन वासनाओं और संसकारों का सर्वता अभाव हो जाता है इनके अभाव के साथ ही धर्म का उदए होता है यहां माहर्षु ने धर्म शब्द का पुना प्रयोग किया है अतीता नागतम सरूपतो स्तेद्व बेदा धर्माणाम धर्माणाम धर्मों में अद्व भेदा काल का प्हेद होता है इस कारण जो अतीत हो गए है वासना इत्यादी और जो अनागतम आने वाले हैं अभी प्रकट नहीं हुए है स्वरूप की उपलब्धी उनमें भी स्वरूप से धर्म विद्ध्यमान रहता है धर्म में काल का भेद होता है इस कारण से अविद्या वासना चित्त वृत्यादी जो अतीत हो गए हैं भाजन के द्वारा जो संसकार कट चुके हैं और अनागत जो प्रकट नहीं हुए हैं आने वाले हैं स्थिती जो मिलनी है उनमें भी धर्म स्वरूप से विद्यमान रहता है परम चेतन परमात्मा धर्म है धर्मुन दूसर सत्य समाना सर्वधर्मान परियज्य अर्जुन समस्त धर्मों की चिंता छोड एक मात्र मेरी शरण हो जा एक इश्वर की शरण ही धर्म है किन्तु वे धर्म वे धर्म व्यक्त स्थित में और सूक्ष्म स्थित में गुण स्वरूप ही है गुणों का जैसा सात्विक राजस तामस उन्नत मध्यम मलिन प्रभाव रहता है वैसा ही इनका रूप है जैसा कि प्रथम पात के चौथे सूत्र में है व्रित्ति सारूप्य मितरत्र जैसा व्रित्ति का रूप है वही आप है किन्तु जब तीनों गुणों का प्रभाव सम हो गया तब इस पर कहते हैं किन्तु परिणाम एकत्वाद परिणाम की एकता से विन्न सात्विक न राजस और न तामस ही है इनका कारिय शांत हो गया तब वस्तु तत्वम जो विशय वस्तु है योग योगा भ्यास तत्व रूप में प्रकट हो जाता है अर्थात सत्य वस्तु द्रश्टा आत्मा परमात्मा को विदित कराने दर्शाने वाला हो जाता है भगवान श्री कृष्ण ने इसी पर बल दिया अर्जुन इस कर्म अर्थात नियत कर्म को किये बिना ना कोई स्रिष्टी में प्राप्त कर सका है ना ही भविष्टी में कोई प्राप्त कर सकेगा जनकादि रिष्ट इसी कर्म को करके नैश्कर में स्थित को प्राप्त हुए थे किम्तु अभ्यास इतना उन्नत हो गया कि कर्मों के परिणाम में आत्मा विदित है आत्म त्रिप्थ है आत्म स्थित है उस पुरुष के लिए किंचित भी करतवे शेश नहीं रहता प्राप्थ होने योग्य वस्तु अप्राप्य नहीं रहती यही है वस्तु परम तत्व गुणों का कार्य समाप्थ हो जाने पर वै वस्तु तत्व प्रकट हो जाता है वस्तु साम्मे चित्व भेदात तयोर विभक्तह पंथा वस्तु यहां परमात्मा है वस्तु साम्मे वस्तु की समस्थिति में चित्व भेदात चित्व का भेद प्रत्यक्ष है इसलिए तयोर पंथा विभक्तह चित्व और उसके द्वारा देखी जाने वाली वस्तु इन दोनों का मार्ग अलग-अलग है वस्तु पूर्ण है चित्व उसमें विलीन हो जाता है प्रकृति उस वस्तु में परिवर्तित हो जाती है तयोर पन्थाह विभाक्ता इन दोनों का पत अलग-अलग है चित तीनों गुणों तक प्रकृति तक ही कर्म करते हैं वह द्रश्टा व्यापक है पुना उसी चित पर प्रकाश डालते हैं नचैक चित तंत्रम बस्तु तद प्रमान कम तदा किंश्यात इसके अत्रिक्त वस्तु अर्थात वह परमात्मा किसी एक चित के अधीन नहीं है क्योंकि जब वह चित का विशय नहीं रहेगी उस समय किंश्यार चित का क्या उप्योग रह जाता है वह शांत प्रवाहित रहता है अत्र वस्तु जब प्रमारित हो जाती है तब चित का अलग से क्या काम चित चेतन का ही प्रसारण केंद्र बन जाता है तद उपरागा पेक्षित्वा चित्तस्य बस्तु ग्याता ग्यातम चित्त उपरागा पेक्षि है अपने में वस्तु का प्रतिविंब पढ़ने की अपेक्षा वाला है इसलिए उसके द्वारा वस्तु कभी ज्यात तो कभी अज्यात होती रहती है अर्थात कभी ध्यान पकड में आता है, कभी नहीं आता जितना भगवान का प्रतिविंब आया, उतना देखता है नहीं आया, तो नहीं देखता किन्तु भगवान सब जानते हैं भगवान जितना बताते हैं, चित उतना ही जानता है उस चित्त का स्वामी पुरुष परिडामी नहीं है अर्थात उसका कोई परिडाम नहीं निकलता इसलिए चित्त की वृत्तिया सदा उसे यात रहती है तत्प्रभोह उस चित्त का स्वामी एक रस है इसलिए चित्त की वृत्तियों को वह सदैव जानता है कि कब कौन कहां पर है और उन्हें संचालित करता रहता है चित जो जानता है वह द्रिश्य के द्वारा है वह चित स्वप्रकाश प्रकाश स्वरूप नहीं है क्योंकि वह द्रिश्यत्वाद द्रिश्य से है चित में जो प्रकाश दिखाई पड़ता है वह पुरुष के द्वारा प्रसारि द्रिश्य के द्वारा ही है चित में स्वयम का कोई प्रकाश नहीं है स्वाभास नहीं है चित जो कुछ देख लेता है चित में जो प्रकाश देखने में आता है वह दृष्य के द्वारा ही है यह दृष्य दृष्टा दृष्य सैयोग ही है जो हे यहे तु है दृष्य वैसा है जो प्रकाश क्रिया और स्थित दिलाता है जो इस आत्मा के लिए भोग अपवर्ग प चित्त में जो प्रकाश है वे इस द्रश्य के द्वारा है, अन्यता मनुष्य अंधा है, वृत्ती तो वृत्ती है, गोगोचर जहन लगी मन जाई, सो सब माया जाने हुँ भाई, इसलिए अपने से कोई कल्पना करता है, तो माया है, अंधकार है, उसमें प्रकाश कुछ भी नहीं है, जो कुछ है, वे द्रिश्यत्वा, द्रिश्य का कार्य है, पुरुष के लिए भोग प्रदान करना, क्या ऐसे भोग मोक्ष में सायक है, श्री कृष्ण गीता में कहते है, भोगतारं यग्य तप साम, सर्वलोक महेश्वरं, उन पुरुष का भोग है यग्य, तप और संञ्यम, वे द्रिश्य मुप्ति का पूर्ण संपादन करने वाला है, अस्तु चित्त में जो प्रकाश है, द्रिश्य के द्वारा है, एक समये चोभय आनवधारणम, उभय आनवधारणम, एक ही समय में चित्त और द्रिश्य, इन दोनु के स्वरूप का ज्ञान भी नहीं हो सकता, क्योंके चित्त तो चित्त ही है, द्रिश्य जब भी आता है, स्वतंत्र धंक से आता है, कब क्या प्रसारित होने वाला है, उसे एक साथ ही नहीं जाना जा सकता, वे तो अनुभाव में उभरने पर ही समझ में आता है, चित्तांतर द्रिश्य चित्त का एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन द्रिश्य के माध्यम से आता है, और बुद्धि बुद्धे रति प्रसंग, बुद्धि में बौधिक विकास का जो अंतरंग प्रसंग है, वे भी द्रिश्य के द्वारा ही प्रकट होता है, और स्मृति संकरश्च स्मृति में इसका मिश्रण होता जाता है स्मृति तभी पूर्ण होगी जब भजन पूरा हो जाएगा इसलिए पूर्व विचारों में साधनात्मक द्रिश्य का मिश्रण होता जाता है चितेर प्रति संक्रमायास तदाकारा पत्तव सबुद्धि संबेदिनम यद्यपी चेतन शक्ति पुरुष क्रिया से रहित और असंग है फिर भी तदाकारा पत्तव तदाकार स्थिति एकागरता आजाने पर उसे अपने चित्त का ज्यान होता है स्वबुद्धि संबेदनम तदाकार हो जाने पर स्वरूप की स्थिति वाली बुद्धि हो जाती है स्वस्व रूप का बुद्धि में सम्वेदन चलने लगता है द्रश्ट द्रश्यो परत्तम चित्तम सर्वार्थम द्रश्टा और द्रश्य इन दोनों से रंगा हुआ चित्त सर्वार्थम संपूर्ण अर्थ दैवी संपद की प्राप्ति करा देने वाला होता है क्योंकि द्रश्टा द्रश्य का संयोग आत्मा पुरुष के लिए मुक्ति का संपादन करने वाला है इसलिए द्रश्टा द्रिश्य का संयोग सर्वार्थ संपूर्ण अर्थ वाला कैवल्यपद की उपलब्धी कराने वाला होता है इसमें अंतवंत इमे देहा नित्यस योकता शरीर रणः अनाशिनु अप्रमेयस्य तस्मा द्युद्यस्व भारत अविनाशी अप्रमेय नित्यस्वरूप आत्मा के ये सभी शरीर नाश्वान कहे गए है इसलिए भरतवन्शी अर्जुन तू युद्ध कर आत्मा ही अम्रित है आत्मा ही अविनाशी है जिसका के तीनों कालों में नाश नहीं होता आत्मा ही सत्य है द्रश्ट्र द्रिश्यों परक्तम चित्तम सर्वार्थम द्रश्टा जो चैतन्य है निर्मल है और द्रिश्य पुरुष के लिए भोग अपवर्ग अर्थात मुक्ति का साधन जुटाना जिसका प्रयोजन है क्रिया स्थिति प्रदान करना ही जिसका प्रयोजन है इन दोनों से संचालित होकर चलने वाला चित्त सब अर्थ वाला होता है संपूर्ण अर्थ नैश्ठी कीम सिध्धि प्रदान करने वाला होता है आगे कहते हैं तद संखे अवासना भिस चित्रमपि परार्थं संघत का रिप्त्वात वह चित असंख्य वासनाओं से चित्रित होने पर भी परार्थ अर्थात परम अर्थ को सिद्ध करने वाला होता है क्योंकि वह समस्त वासनाओं को काटने वाला है जिसका चित्र द्रश्टा और द्रिश्य के सैयोग से रंगा है ऐसा योगी असंख्य वासनाओं से संसर्ग होने पर भी अपने लक्ष पर होता है वासनाओं से वो लिपाएमान नहीं होता, पद्म पत्र मिवाम भसा, कीचर और जल से निरंतर धुलता हुआ, कमल का पत्र उससे भीगता नहीं, स्वच्छ रहता है, उसी प्रकार ये महापुरुष भी निर्मल और अमल रहते हैं, उनके संसर्ग में जो आ जाता है, उसका भी कल्यान हो जाता है, पूज्य गुर्देव का निवास बरबर दस यूओं एवं जंगली कोल भीलों के मध्य था, किन्तु महराज जी के साहचरे से, उन सब का हुर्दय परिवर्तन हो गया, उनकी बरबरता समाप्त हो गई, और वे भी भजन चिंतन में प्रव्रित्त हो गए विशेश दर्शिन, आत्म भाव भावना, विनि बृत्ते हैं विशेश दर्शिन, उस विशेश पुरुष का दर्शन करने वाले योगी के चित्त में आत्म भाव नहीं रह जाता कि मैं योगी हूँ, समर्थ हूँ, आत्मवान हूँ, क्योंकि वे जानता है कि करता धरता तो वे विशेश पुरुष ईश्वर है, देहा-ध्या समाप्त ह हो जाता है, इस अवस्था वाले योगी के चित्त की स्थिती कैसी रहती है। कैवल्य पद की ओर उन्मुख हो जाता है। विशेश दर्शन के साथ आत्मश लागा की निव्रित्ती तो हो जाती है, किन्तु अभी दर्शन ही तो हुआ है, स्वरूप की स्थिती तो नहीं मिली, उस समय चित्त गंभीर रूप से विवेकवान होता है, कैवल्य की ओर गमन कर जाता है। ऐसे चित्त से कोई शुभा-शुभ निर्मान नहीं होता। किन्तु उस चित्त में जो उद्वेग उठते हैं, वी क्या हैं? इस पर कहते हैं। तच्छि द्रेशु प्रत्ययांतराणी संसकारे भ्याह। उस समाधिस्त चित्त के अंतराल में विपरीत वस्तूओं का इस फुरण पूर्व संसकारों से होता है। विवेक में जुका हुआ चित्त है अर्थात सबीज समाधी की अवस्था है। तच्छि द्रेशु उसके अंतराल में जो विजाती च्छिद्र हैं दूसरे पदार्थों का ज्यान है वह पूर्व संसकारों से होता है। निरोध के संसकार है लेकिन जीवित है उसमें जो विरोधी भाव अंतराल में उभरते हैं संसकार से होते हैं नया कर्म संग्रह तो होता नहीं पूर्व संसकार से ही होते हैं नया कुछ नहीं बनता इन संसकारों का क्लेशों की भाती ही विनाश करने को कहा गया है जितना हानिकारक क्लेश त्यादी है उतना ही ये भी है इनका विनाश क्लेशों की ही भाती करना आवश्यक है अभ्यास में प्रमाद नहीं होना चाहिए इन संस्कारों के उच्छेद के साथ ही धर्म मेग समादी है प्रशांख्याने प्यकुशी दश्य सर्वता विवेक ख्यातिर धर्म मेग समादे जिस योगी का विवेक ज्यान की महिमा में भी वैराक्य हो जाता है उसका विवेक ज्यान सर्वता प्रकाशमान रहने के कारण उसको धर्म मेग समादी प्राप्त हो जाती है जहां धर्म ही धर्म है, चिदाकाश में सर्वत्र धर्म ही छाया हुआ है। धर्म शाश्वत है, सनातन है, परम सत्य है, वो है कलेश कर्मों से अतीत ईश्वर। सर्वत्र उसे उस द्रश्टा का संचार ही दिखाई देता है। इशा वास्य मिदम सर्वम यक्किंच जगत्याम जगत्य ततह क्लेश कर्म निवृत्य है इस धर्म मेग समाधि की प्राप्ति के साथ ही कलेश अविद्या अस्मिता राग द्वेश अभी निवेश और इनसे उत्पन कर्म संस्कारों का सर्वता नाश हो जाता है उस समय जिसके सभी आवरण और मल हट चुके होते हैं ऐसा ज्ञान अनन्त सीमा रहित हो जाता है इस कारण गेयम अल्पम गेय पदार्थ परमात्मा और साधक के बीच अत्यंत अल्प दूरी रह जाती है ततह कृतार्था नाम परिणामो क्रम समाप्तिर गुणानाम द्रश्टा की अनुभूती तदनंतर गेय की अनुभूती अल्प दूरी जो शेश थी वह भी पूर्ण हो गई इस प्रकार साधक जब कृतार्थ हो गया अपना कारे पूर्ण कर चुका ऐसे पुरुष के समक्ष गुणों का प्रभाव परिणाम क्रम समाप्त हो जाता है सत रज तम तीन गुण हैं ये उत्तम मध्यम और निक्रिष्ट तीन प्रकार का प्रभाव डालते हैं इनका क्रम चलता रहता है इस अवस्था में यह क्रम सदा के लिए समाप्त हो जाता है अर्थात वहयोगी गुणों से अतीत हो जाता है उस समय साधना का क्रम कैसा रहता है जो क्षणों का प्रतियोगी है और परिणामा परांत निर्ग्राहया जिसका स्वरू परिणाम के अंत में समझ में आता है वह क्रम है आरंभिक साधक भजन में घंटों बैठता है किन्तु कुछ ही मिनट भजन हो पाता है कभी उन्नत अवस्था में घंटों के मध्ये कुछ मिनट ही व्यर्थ जाते हैं और सैयम परिपक्व हो जाने पर श्वास आई तो ओम गई तो ओम बीच में कोई भी श्वास आपकी जानकारी के बिना व्यर्थ नहीं जाने पाती तो आप खणों के प्रतियोगी हैं अब हर खण पर आपका नियंत्रन है साधनाई सवस्था में पहुँच जाती है कि एक भी श्वास व्यर्थ नहीं जाती उस समय परिणाम क्रम अंतिम परिणाम परियंत निर्ग्राय हो जाता है उसका कोई उपियोग ही नहीं रह जाता अब शण क्रम कुछ भी ग्रहन नहीं करते इस परिणाम के साथ पुर्शार्थ पूर्ण हो जाता है पुर्शार्थ सुन्यानम गुणानम प्रतिप्रशवः कैवल्यम शरोप प्रतिष्ठाबा चिति सकते रिते जिनका पुरुष के लिए कोई करतव विशेश नहीं रहा अब साधना पूर्ण है गुणों का अपने कारण में विलीन होने के साथ द्रश्टा का अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाना कैवल्य है गुणों का अपने कारण में विलीन हो जाना चिती शक्तेह स्वरूप प्रतिष्ठा द्रश्टा का अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाना कैवल्यम कैवल्यपद है गुण और कुछ भी नया प्रसव नहीं करते अपने कारण में लीन हो गए यहां द्रश्टा अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है यही कैवल्यपद है साधना संपन्न हो गई इस शास्त्र के आरंभ में योगश्चित्वृत्ति निरोधा की जो प्रस्थावना थी तदा द्रश्टोह स्वरूप अवस्थानम की जो प्रस्थापना थी उसी का यहां समापन है कि द्रश्टा अपने स्वरूप में स्थित हो गया यही कैवल्य स्थिती है इसी के साथ ही योगी शाश्वत जीवन शाश्वत शान्ती और शाश्वत स्थिति प्राप्त कर लेता है इस प्रकार यह कैवल्यपाद पूर्ण हुआ निशकर्ष शिद्धियां अनंत है संसार से अलग कुछ विलक्षनता प्राप्त कर लेना सिद्धी कहलाती है इन सिध्धियों में अश्ट सिध्धियों तथा अन्यान्य सिध्धियों का उलेक इस योग दर्शन के तृतिय पाद में है किन्तु परम सिध्धी है परम तत्व परमात्मा का विदित हो जाना सद जाना यह सिध्धि अनेक जन्म से साधन कर रहे साधक को साधना की परिपक्व अवस्था आने पर जन्म के साथ ही अर्थात भगवान श्री कृष्ण की तरह प्राप्त हो जाती है साधन में अवस्था भेद के अनुसार शेश साधकों को अउशदी अर्थात भगती रगुपती भगती सजीवन मूरी मंत्र तप और समाधी के द्वारा सफलता मिलती है पूर्व प्रकृती के पूर्ण हो जाने तथा अग्रेतर उन्नत प्रकृती के जागरित होने से जन्म परिवर्तन हो जाता है जिस प्रकृति ने चित्त को बांध रखा है, वह प्रकृति शांत हो गई, उन्नत प्रकृति का प्रादुर भाव हो गया, यही जन्म परिवर्तन है, ऐसी अवस्था में यदि शरीर छूट गया, तो उसी इस तर से जन्म होता है, जन्म, ओशधी, अर्थात, भक्ति, मंत्र, तप और समाधी, यह निमित्त है, इनके द्वारा प्रकृति का संचालन नहीं होता, प्रत्युत अवरोध दूर कर दिया जाता है, जिससे उन्नत प्रकृति स्वता प्रसारित हो जाती है, इस प्रकार, चित्त का एक प्रकार से दूसरे प्रकार में परिवर्तन, जात्यंतर परिणाम है, जाती परिवर्तन है, जन्म परिवर्तन है, एक रचना है, यह निर्मान चित्व जब तक अस्मिता है, तभी तक होता है, आत्मा और वृत्यों का मिश्रण अस्मिता है, चित्व की अनेक प्रवृत्यों को इस्थिर करना, एक ईश्वर में समर्पित करना, एक ई किश्वर में नियुक्त करना चितत का कारिय है। इन में से क्रम्षः ध्यान की स्थिती मिल गई तो ध्यान जनित चित्त का अनाशयम। कभी विनाश नहीं होता। क्योंकि ऐसे योगी के कर्म अशुक्ल और अक्रिष्ण होते हैं। अन्य लोगों के कर्म तीन प्रकार के होते हैं, वे सभी कर्म वासनाओं को ही जन्म देते हैं, अनंत जन्म परिवर्तन और काल का अंतराल होने पर भी वे कर्म नियत समय पर प्रकट हो जाते हैं, क्योंकि स्मृति और संसकार का एक ही स्वरूप है, स्मृति में वही उभरता है जो संसकार की परत में होता है इनकी एकता अनादिकाल से है इसलिए सदा, नित्यत्वाद, नित्यस्वरूप पाजाओं यह भावना इसमें बनी रहती है हेतु, फल, आश्रे और आलंबन इनहीं के द्वारा इन संसकारों का वासनाओं का स्रिजन होता है इन चारों के अभाव के साथ ही वासनाएं यह संसकार सदा के लिए मिट जाते है संसकारों का हेतु, अविद्या, इत्यादिक, क्लेश है फल, पुनरजन्म, आयू और भोग है चित इनका आधार और विशय आलंबन है इनके अभाव के साथ ही यह संसकार सदा के लिए मिट जाते है इनके मिटते ही धर्म का नाम आया है जो काल का भेद होने पर भी हेतु, फल, आश्वय और आलंबन जो अतीत हो गया अनागत जो अभी प्रकट नहीं हुआ है जैसे स्वरूप की प्राप्ति, स्थिति, इत्यादी इन सब में धर्म, स्वरूपतो, वस्ति सदा स्वरूप से विद्यमान और प्रसारित रहता है गुणों के अनुसार ये धर्म, उत्तम, मध्यम और मलिन अवस्था में दिखाई देते हैं किन्तु हैं स्थिर और प्रत्यक्ष, परिणाम की एक्ता में वस्तु तक्त्वम जो योग साधना कर रहे थे, उससे उपलब्ध वस्तु चेतन द्रश्टा का तत्व रूप में विदित हो जाना संभाव है वस्तु साम्ये चित्तम वस्तु की साम्ये अवस्था में चित्त का भेद स्पष्ठ हो जाता है कि चित्त का रास्ता अलग है और वस्तु इससे भिंग सकता है वस्तु है परमात्मा यह चित्त इस वस्तु के प्रतिबिंब की अपेक्षा वाला है वस्तु का जितना प्रतिबिंब पढ़ता है उतना ही चित्त जानता है अन्यता नहीं जानता, किन्तु वे वस्तु द्रष्टा है, अर्थात परमात्मा है, उसे चित्त वृत्तियां सदई व्यात रहती है, चित्त में जो प्रकाश द्रिष्टी गोचर होता है, वे द्रष्टा द्रिष्य के द्वारा है, जितना चित्त में द्रिष्य प्रसारित हो Renekar हो जाने पर स्वभुध्धि समWe hoş Vamos love सम्वेदन कैसे प्राप्त करता है किसके द्वारा प्राप्त करता है इसके लिए महारश्य कहते हैं द्रश्टा और द्रिश्यं से रणा हुआ चित सर्वार्तम संपूर्ण रथ को प्राप्त कराने वाला होता है यही है अनुभव द्रश्टा और दृष्ट से रंगा होने पर ही चित परार्थम परमार्थिक अर्थ को संभव करने वाला होता है क्योंकि ये समस्त वासनाओं को काटने वाला है विशेश दर्शिनः कलेश कर्म से परे विशेश पुरुष ईश्वर के दर्शन वाला हो जाता है ऐसा चित उसे प्रत्यक्ष कर लेता है उस समय उसका आत्म भाव अहंग कि मैं योगी हूँ ये भाव सदा के लिए धुल जाता है उस समय चित विवेक में जुका हुआ और कैवल्य स्वरूप की ओर उन्मुख रहता है ऐसे चित में कभी-कभी यत किंचित स्फुरण आते हैं सूक्ष्म संसार प्रस्फुटित होते हैं ये संसकार भी क्लेशों की ही तरह भयंकर है साधक को असावधानिय प्रमाद नहीं करना चाहिए इन अत्यंत सूक्ष्म संसकारों का भी विनाश कलेशों की ही बहांती अनिवार्य है साधक को इनके भी उन मूलन परियंत साधना में लगे रहना चाहिए इन सूक्ष्म संसकारों के उच्छेद होने पर योगी विवेक ज्ञान की महिमा में भी वैराग्य परम वैराग्य की स्थिति को प्राप्थ हो जाता है उसका विवेक ज्यान सर्वता प्रकाश मान रहने के कारण धर्म मेग समाधी आकाश्वत रहनी प्राप्त हो जाती है इस अवस्था के प्राप्त होते ही समस्त क्लेश और समपूर्ण शुभाशुभ कर्मों का अंत हो जाता है उस समय जिसके सभी आवरन और मल समाप्त हो चुके हैं ऐसा ग्यान अनंत सीमा रहित हो जाता है गेय अल्पम गेय जोतिर मैं द्रश्टा अल्पमात्रा में ही अन्जाना रहता है सब कुछ जानने में आ चुका है जरा सा भेद है और जब वहभी जानने में आ गया तब योगी कृतार्थ हो जाता है उसके कर्तव्य पूर्ण हो जाते हैं ततह कृतार्था आनाम परिणाम क्रम समाप्तिर गुणा आनाम इसके पश्चात अपना कार्य पूर्ण कर गुणों के परिणाम क्रम की समाप्ति हो जाती है अब गुण कोई परिणाम नहीं दे सकेंगे उस समय योगी का हर श्वास हर ख्षण पर नियंत्रन हो जाता है पहले साधक घंटों का प्रतियोगी था साधन पकड में आने पर ख्षणों का प्रतियोगी हो जाता है एक भी श्वास व्यर्थ नहीं जाती इस परिणाम के उपरांत निरग्राह क्रमह कुछ निर्मान या ग्रहन नहीं करते न भला न बुरा यही उनका परिणाम है यहां पुरुशार्थ पूर्ण हुआ साधना पूर्ण हुई पुरुशार्थ शून्यानाम गुणानाम प्रतिप्रसवह कैवल्यम स्वरूप प्रत्रिष्ठावा चितिशक्ते रिति जिनका स्वरूप के लिए पुरुशार्थ योग साधन का क्रम परिश्रम पून हुआ समाप्त हो गया उस समय गुणों का अपने कारण में विलीन हो जाना अत्वा द्रश्टा का अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाना ही कैवल्यपद है यहां जन नहीं, मृत्यु नहीं, सुख नहीं, दुख नहीं, अभयपद, अम्रित्मयपद, सदा रहने वाली शांती है तत प्रसादात पराम, शांतिम, स्थानम, प्राप्सियसी, शाश्वतम भगवान शुरी कृष्ण कहते हैं, अर्जुन, हिरदे में इस्थित इश्वर की शरण में जा उसकी कृपा से तु परम शांती को प्राप्त होगा उस स्थान को पा जाएगा जो शाश्वत है सनातन है हर्यों तत्सत